नोट करते हुए चलना, ये जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं, यहाँ पर जो आपको चीजें देखने को मिलेंगी आपकी परफेक्ट रिवीजन बुक के अंदर है, इसीलिए जो चीजें हाथ से लिखी हैं उन्हें भले नोट कर लेना, ठीक है। Study material perfect revision book के अंदर ऑलरेडी ये मटेरियल सारा है, ठीक है। कोशिश करूंगा कि आने वाली क्लासेस के अंदर आप साथ साथ नोट्स बनाते हुए चले ताकि आपको वीडियो दोबारा से देखने की जरूरत ना हो, ठीक है। तो देखिए हमारे हिंदुस्तान के अंदर भारतवर्ष में दो तरीके के टैक्स हैं आपके, एक डायरेक्ट टैक्स, एक इनडायरेक्ट टैक्स। अब आप पीजीबीपी पढ़ते आ रहे हैं कुछ बच्चे, देखो बताया अभी मेरे को, और आप टैक्स को जानते हैं तो इसका मतलब आपको ये भी पता होगा कि दो तरीके के टैक्स हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। अब दोनों में एक बेसिक डिफरेंस क्या है कि भाई जब डायरेक्ट टैक्स उस व्यक्ति, ध्यान से समझिएगा, बेसिक डिफरेंस की मैं बात कर रहा हूं, डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर क्या होता है भाई, जिसकी इनकम है उसी पे टैक्स लगाया गया, उसी से टैक्स लिया गया, ये है डायरेक्ट टैक्स। मैंने पैसा कमाया, मैंने सरकार को टैक्स पे करा, ठीक है जी, डायरेक्ट टैक्स। पैसा कोई और कमा रहा है, कंप्लायंस का बर्डन किसी और पर है, टैक्स का बर्डन किसी और पर है, ये है indirect tax. The person paying the tax to the government directly bears the incidence of the tax. जो व्यक्ति सरकार को टैक्स पे कर रहा है वही उस टैक्स का वजन, उस टैक्स का भार अपने ऊपर ले रहा है, ये है डायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स में ऐसा नहीं होता, बदल जाता है। देखिए, the person paying the tax to the government collect the same from the ultimate consumer. जो आपका अंतिम उपभोक्ता है उसकी जेब पर भार आता है इनडायरेक्ट टैक्स का, ठीक है जी। यहां पर जो टैक्स का बर्डन है वो शिफ्ट होता रहता है पर्सन से एक पर्सन के ऊपर। किस तरीके से होता है अभी थोड़ी देर में समझने वाले हैं, ठीक है जी। Incidence of the tax is shifting to the other person. Direct tax progressive nature का है, इनडायरेक्ट टैक्स रिग्रेसिव नेचर का है। ये मैं क्यों बता रहा हूं ऐसी बातें, क्योंकि एमसीक्यू क्वेश्चन में कई बार वो आपसे सब चीजें पूछ लिया करता है, ठीक है। और एमसीक्यू के क्यू के लिए जितनी भी आपकी डेप्थ में नॉलेज होगी उतना आप अच्छे से कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि जितने एमसीक्यू प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा है, जितना डीप में पढ़ोगे उतने अच्छे से एमसीक्यू कर पाओगे। और एमसीक्यू की वेटेज आपके एग्जाम में कितनी रहती है जी? हंड्रेड नंबर का पेपर है पूरा आपका, जिसमें से सेवेंटी का आपका डिस्क्रिप्टिव है, तीस नंबर का एमसीक्यू है। तो अगर किसी बच्चे ने इन तीस नंबरों को अच्छे से पकड़ लिया तो मान के चलो अगर वो बीस नंबर भी यहाँ पे ले लेता है तो पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए? सिर्फ बीस नंबर। बताओ जी, आठ नंबर का पहला क्वेश्चन आता है डिस्क्रिप्टिव जीएसटी के अंदर और चौदह नंबर का इनकम टैक्स के अंदर, चौदह और आठ हो गए जो पास हो गए जी। तो पास होना कितना आसान है आप जानते हो। यहाँ पर थोड़ी सी प्लानिंग कर लो, थोड़ी सी पढ़ाई कर लो, पास तो बड़े आसानी से हो जाओगे। चालीस नंबर लाना बड़ा खेल नहीं है यहाँ पर, ठीक है जी। तो प्रोग्रेसिव नेचर का मैंने क्यों कहा डायरेक्ट टैक्स को, क्योंकि देखो आप लोगों ने टैक्स पढ़ा है, आपको पता है जो व्यक्ति जितना ज्यादा इनकम अर्न करता है उस पर उतना ज्यादा टैक्स लगता है। सरचार्ज के रेट्स में तब्दीली आती है कि नहीं आती? स्लैब रेट गवर्नमेंट ने बनाया है कि नहीं बनाया? कंपनीज के लिए अलग है, कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए अलग है, एचयूएफ के लिए टैक्स अलग से लगता है, सीनियर सिटीजन है पर्सन, सुपर सीनियर सिटीजन है अलग है। हाँ, नए स्लैब के अंदर उन सबको एक कर दिया गया है, लेकिन इनडायरेक्ट टैक्स में ऐसी कोई बाइफर्केशन नहीं है।
आप एक सामान खरीदने जा रहे हो, जितना टैक्स उस पर बनता है, आप रेस्टोरेंट में खाना खाने गए, जो चार्जेस वहां लग रहे हैं आपको ऊपर भी वही लगेंगे। कोई दूसरा व्यक्ति आता है, वो चाहे अरबों का मालिक है, वो खाना खाने आ रहा है, वो भी उतना ही टैक्स देगा, ठीक है। यानी कि रिग्रेसिव क्यों कह रहे हैं कि यहाँ पर इनकम के बेसिस पर आप ये नहीं कह सकते कि यार एक व्यक्ति कम कमा रहा है तो इससे कम टैक्स लिया जाए, एक व्यक्ति ज्यादा कमा रहा है उससे ज्यादा लिया जाए, जैसा कि डायरेक्ट टैक्स में होता है। यहाँ पर सब बराबर हैं, ठीक है जी। जी हाँ, पचास लाख के बाद दस परसेंट लगता है, ठीक है। तो इनकम टैक्स में वो चीज आप पढ़ेंगे। तो रिग्रेसिव का मतलब क्या है कि यहाँ पर देखिए सबको एक बराबर कर दिया है ना। अब रीड कर लेते हैं। Regressive in nature, all the consumers equally bear the burden irrespective of their ability to pay. आप आईफोन खरीदने गए, आप जाओ या कोई बिजनेसमैन जाए, वो थोड़ी बख्शेगा, जितना टैक्स लगता है उतना ही लगेगा, है ना। लेकिन इनकम पे टैक्स की बात आएगी तो गवर्नमेंट ने कहा नहीं, हम यहाँ पर फिर आपको अलग अलग रेट से टैक्सेबल करेंगे, ठीक है। तो ये एक बेसिक सा डिफरेंस है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स का, ठीक है जी। इतनी बात समझ में आती है? हाँ जी। इनडायरेक्ट टैक्स में लेवी और बर्डन अलग अलग पर्सन पर होता है, ठीक है जी। गुड्स एंड सर्विस टैक्स, वैसे तो अगर मैं बात करूं इनडायरेक्ट टैक्सेशन के अंदर तो आपका देखिए यहाँ पर कस्टम भी आता है, फाइनल में आप आओगे तो उसको ही पढ़ोगे, बहुत मजा आने वाला है उसको ही पढ़ने में। यहाँ पर हमें गुड्स एंड सर्विस टैक्स पढ़ना है और इनकम टैक्स आप पढ़ ही रहे हो, ठीक है। एक तरीके का इनडायरेक्ट टैक्स, लेवी और इंसिडेंस टू पे टैक्स यहाँ पर डिफरेंट पर्सन पर होता है। तो ध्यान से देखिएगा, हमने कहा कि सर लेवी और इंसिडेंस अलग अलग पर्सन के ऊपर है, इसका मतलब क्या है? लेवी का मतलब है कि जो टैक्स लग रहा है, चार्ज किया जा रहा है, वो किस पे चार्ज होता है गुड्स एंड सर्विस टैक्स में? तो नाम से ही पता लग रहा है सर, या तो गुड्स पे चार्ज होगा या सर्विसेज पे चार्ज होगा, है ना। तो देखिए गुड्स पर या सर्विसेज पर। इंसिडेंस का मतलब क्या है? बर्डन। तो बर्डन किस पे जाएगा? बर्डन जाता है सर उपभोक्ता के ऊपर, जो अल्टीमेट कंज्यूमर है। सप्लायर यहां पर टैक्स कलेक्ट करके सिर्फ सरकार को जमा करता है, ठीक है जी। भोक्ता कौन है इसको, इसकी जिम्मेदारी किसके ऊपर आ रही है? जो अल्टीमेट हमारा कंज्यूमर है। देखिए supplier will collect the tax from the consumer and deposit the same to the government, ठीक है जी। तो बेसिक समझ में आ गया मतलब सबको। चलो अब एक एग्जांपल लेता हूं मैं कि किस तरीके से <clears throat> टैक्स का बर्डन शिफ्ट हो रहा है, ध्यान से देखिएगा, बहुत सिंपल सा एक बेसिक एग्जांपल। मिस्टर ए हमारे एक सप्लायर है। अब देखिए जीएसटी में किसी पर्सन को सप्लायर कब कहा जाता है? जब वो व्यक्ति कोई सप्लाइजेस प्रोवाइड करता है, सप्लाइजेस प्रोवाइड करता है। सप्लाइजेस किसी भी चीज की हो सकती है, गुड्स की भी हो सकती है और सर्विसेज की भी हो सकती है। गुड्स सर्विसेज आपको पता है, ठीक है ना। गुड्स जैसे कि मोबाइल फोन हो गया, कोई रॉ मटेरियल सप्लाई कर रहा है। सर्विसेज मतलब जैसे हम आपको सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। तो देखिए मैं एक छोटा सा बेसिक एग्जांपल ले रहा हूं। <clears throat> मिस्टर ए एक सप्लायर है और मिस्टर बी रिसिपिएंट है।
रिसिपिएंट मतलब जो सामान ले रहा है, ठीक है। अब यहां से इन्होंने सप्लाईज प्रोवाइड करी। सपोज मैं कहता हूं कि जो वैल्यू ऑफ सप्लाईज हैं वो एक लाख रुपए की हैं, ये गुड्स भी हो सकती हैं सर, सर्विसेज भी हो सकती हैं, और इसके ऊपर जो जीएसटी लगेगा वो अठारह परसेंट से लगता है। तो जो टोटल वैल्यू बनेगी, इनवॉइस वैल्यू, वो कितने की बनेगी? एक लाख अठारह हजार रुपए की। यही बात है जी। अब मिस्टर बी क्या करेंगे? कुछ नहीं करेंगे सर, वो पेमेंट करेंगे। मिस्टर बी सर पेमेंट करेंगे, ठीक जी। कितनी पेमेंट करेंगे? एक लाख अठारह हजार रुपए की। मिस्टर ए क्या करेंगे अब? मिस्टर ए देखिए इसमें से ये जो एक लाख अठारह हजार मिलेगा, एक लाख रुपया अपने पास रख लेंगे, ठीक जी। और बचा हुआ ये जो अट्ठारह हजार रुपए है, अट्ठारह हजार रुपए है, ये पे कर देंगे गवर्नमेंट को। किसको पे करेंगे? गवर्नमेंट को। अब यहां पर जरा एक चीज ध्यान से समझिएगा, मिस्टर ए ने जब, मतलब मिस्टर ए कौन है? सप्लायर है। सप्लायर जीएसटी में कब बनता है एक व्यक्ति? जब वो सप्लाईज प्रोवाइड करता है, ठीक है जी। आप रजिस्ट्रेशन चैप्टर मेरे साथ पढ़ोगे तो मैं इस चीज को थोड़ा सा और डिटेल में लेके जाऊंगा। अभी सिर्फ इतना समझिए, जो व्यक्ति सामान या सर्विसेज सप्लाई कर रहा है वो सप्लायर है। अभी सिर्फ बेसिक मीनिंग पे रहेंगे, जब रजिस्ट्रेशन चैप्टर पढ़ेंगे तो थोड़ा सा डिटेल में मैं इसको लेके जाऊंगा और, ठीक है। सप्लायर होने के लिए भी कुछ कंडीशंस बताई गई है वहां पर, तो तब हम वो पढ़ेंगे। अगर आप में से किसी ने पढ़ रखा है तो घबराइएगा मत कि वो क्यों नहीं बताया, ठीक है। रजिस्ट्रेशन चैप्टर में देखेंगे। तो मिस्टर ए अट्ठारह हजार रुपए गवर्नमेंट को पे कर देंगे, ठीक जी। समझ में आती है बात? अब एक छोटी सी चीज मैं एक कॉन्सेप्ट और आपको याद दिलाना चाहता हूं, बताना चाहता हूं यहाँ पर। जब भी जो व्यक्ति सप्लाईजेस कर रहा है वही व्यक्ति सरकार को टैक्स पे करता है, जब सरकार को वही व्यक्ति पे कर रहा है, यहां पर ध्यान दीजिएगा कि टैक्स का बर्डन किसके ऊपर आया है? टैक्स का बर्डन मिस्टर बी के ऊपर आया है। अट्ठारह हजार रुपए अपनी जेब से किसने पे करे हैं? मिस्टर बी ने। तो ऐसे समय जब सप्लायर ही सरकार को आगे टैक्स पे करता है तो हम इसे कहते हैं फॉरवर्ड चार्ज। क्या कहते हैं सर? फॉरवर्ड चार्ज, ठीक जी, इतना समझिए। अब सपोज अगर मैं आपसे कहूं कि मिस्टर बी भी जीएसटी के अंदर, मिस्टर बी ने मिस्टर ए से जो सामान खरीदा है ये रॉ मटेरियल है। क्या है ये? Raw material. और इस रॉ मटेरियल को यूज करके मिस्टर बी आगे अपनी फाइनल सप्लाईजेस अलग अलग उपभोक्ताओं को देने वाले हैं, फाइनल कंज्यूमर्स तक पहुंचाने वाले हैं।
ठीक जी, तो इस सिचुएशन में क्या होगा, इस सिचुएशन में मिस्टर बी ने जितना भी टैक्स पे किया मिस्टर ए को, ये इनका क्या कहलाएगा, कितना टैक्स पे किया इन्होंने, अठारह हजार रुपए, ये इनका इनपुट टैक्स क्रेडिट कहलाएगा। ठीक है, आईटीसी आप कभी भी एग्जाम में इस तरीके से नहीं लिखेंगे, आप हमेशा इस तरीके से लिखेंगे, मैं भी आपसे नहीं ऐसे नहीं लिखूंगा, इनपुट टैक्स क्रेडिट। तो सर इनपुट टैक्स क्रेडिट का क्या मतलब होता है, जो टैक्स एक पर्सन ने पे करा, ठीक है, लेकिन क्या हर टैक्स पे किया, क्या यहां पर फाइनल कंज्यूमर्स जो हैं, ध्यान से समझिएगा, फाइनल कंज्यूमर्स यहां पर, ठीक है, मिस्टर बी ने तो आगे पे कर दिया अठारह हजार रुपए, तो क्या मिस्टर बी इस अठारह हजार रुपए को अपनी कॉस्ट का पार्ट बनाएंगे और फिर जो ये फाइनल प्रोडक्ट बना रहे हैं उसमें ऐड करके फाइनल कंज्यूमर्स को देंगे? ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता। मिस्टर बी सपोज इस एक लाख रुपए के मटेरियल को यूज करके जो आइटम बना रहे हैं वो इन्होंने डेढ़ लाख रुपए की बनाई, वो इन्होंने डेढ़ लाख रुपए की बनाई सर। ठीक जी, जरा ध्यान से समझिएगा, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और मैं आपको बता रहा हूं। मिस्टर बी ने जो सामान खरीदा था ए से, उसे यूज करके डेढ़ लाख रुपए का सामान बनाया, तो यहां पर इन्होंने पचास हजार रुपए का वैल्यू एडिशन किया। ठीक जी, अब मिस्टर बी क्या करेंगे, अपने इन कंज्यूमर से टैक्स कलेक्ट करेंगे। ठीक है जी, और सपोज मैं कहता हूं कि यहां पर इन्होंने टैक्स कलेक्ट किया बीस हजार रुपए का, तो मिस्टर बी आगे क्या कहेंगे सरकार को कि सर बीस हजार का मैंने टैक्स कलेक्ट किया है, जिसमें से अट्ठारह हजार का मैं पीछे पे करके आ रहा हूं, अट्ठारह हजार का मेरा इनपुट टैक्स क्रेडिट बन जाता है, क्योंकि वो मैंने अपनी इनवर्ड सप्लाईज पर लिया है। अब यहां पर एक नया वर्ड और आ गया, इनवर्ड सप्लाईज। इनवर्ड सप्लाईज का क्या मतलब है, जो मैंने सप्लाईज रिसीव करी हैं। ठीक, तो मिस्टर बी देखिए इसमें से अट्ठारह हजार रुपए हटाकर सरकार को सिर्फ और सिर्फ दो हजार रुपए पे करेंगे। ठीक है जी, ये है आपकी बात यहां पर, बहुत बेसिक सी चीज जो मैंने आपको बताई किस तरीके से एक बेसिक स्ट्रक्चर चलता है जीएसटी के अंदर। ठीक है, हाँ ठीक है जी, तो आपने देखा किस तरीके से, ये मैंने एग्जांपल क्यों लिया, यहां पर मैंने बताया कि टैक्स का बर्डन कैसे शिफ्ट हुआ। पहले देखिए मिस्टर ए ने सेल करी, ठीक, मिस्टर ए ने अपनी सेल पर अठारह हजार रुपए का टैक्स लिया, इन्होंने ये सरकार को पे कर दिया। इन्होंने किससे लिया, मिस्टर बी से लिया। मिस्टर बी ने आगे ये जो अठारह हजार का टैक्स है अपनी जेब से नहीं भरा, इन्होंने किससे लिया, इन्होंने अपने फाइनल कंज्यूमर से ले लिया। तो आपने देखा कि जीएसटी के अंदर देखिए जो अल्टीमेट टैक्स का बर्डन आ रहा है वो किसके ऊपर आ रहा है, फाइनल कंज्यूमर पर आ रहा है। तो कभी भी जीएसटी के रेट बढ़ते हैं तो लोग क्यों धरना प्रदर्शन करने लगते हैं कि सर जीएसटी के रेट कम कर दो, क्योंकि महंगाई बढ़ेगी, चीजों की कीमतें बढ़ जाती हैं फिर उससे, है ना। तो इसीलिए देखो ये चीज समझाने के लिए कि टैक्स का बर्डन किस तरीके से शिफ्ट हो रहा है, ए ने बी पर शिफ्ट किया, बी ने आगे शिफ्ट कर दिया।
सपोज अगर बी ने भी किसी ऐसे पर्सन को सप्लाईज की होती जो बी के द्वारा खरीदे गए सामान को यूज करके कुछ नया सामान बना देता, तो वो भी फिर फाइनल कंज्यूमर से टैक्स कलेक्ट करता। तो टैक्स का बर्डन किस तरीके से शिफ्ट होता चला जा रहा है और अंत में जो उपभोक्ता होगा, जो फाइनल कंज्यूमर होगा, उसके ऊपर बर्डन आ जाता है। समझ में आ गया कि फाइनल बर्डन किस तरीके से आता है पर्सन के ऊपर। फिर हम आगे चलते हैं। बहुत बेसिक सा मीनिंग, इसके अंदर बहुत डिटेल में जाएंगे हम अभी, सिर्फ मैं आपको ये समझा रहा था कि टैक्स का बर्डन किस तरीके से शिफ्ट होता है, इनपुट टैक्स क्रेडिट क्या होता है, कैसे होता है, चैप्टर 6 देखेंगे, ठीक है, कब मिलता है कब नहीं मिलता, इन सब बातों को अभी मत देखिएगा, ठीक है ना। 20,000 दिया, 18,000 लिया, ये सब सिर्फ मत समझाने का यहाँ पर मतलब ये है कि टैक्स का बर्डन कैसे शिफ्ट होता है। डिटेल में पढ़ेंगे, पूरा 8 नंबर का क्वेश्चन आता है, बहुत मजा आएगा उसे करने में, ठीक है, बहुत मेन टॉपिक है आपका वो सिलेबस के अंदर, ठीक जी। चलो अब आते हैं सप्लाईजेस पर। कितने तरीके की सप्लाईजेस जीएसटी के अंदर होती हैं? सप्लाईजेस तो दो होती हैं सर, या तो गुड्स की होगी या सर्विसेज की होगी, अभी भी मैंने आपको बताया। लेकिन सप्लाईजेस को गुड्स और सर्विसेज के साथ साथ गवर्नमेंट ने यहाँ पर दो कैटेगरी और बनाई है। एक है आपकी इंटर स्टेट Supply, एक है आपकी intra state supply. International matches होते हैं। इंटरनेशनल मैच का क्या मतलब होता है? एक देश दूसरे देश के साथ मैच कर रहा है। India Pakistan, India Australia, India New Zealand, India Sri Lanka, है ना। ये क्या है? इंटरनेशनल, मतलब एक देश से निकलकर दूसरे देश में। जब मैं कहता हूं इंटर स्टेट सप्लाईजेस, क्या मतलब है इंटर स्टेट सप्लाईजेस का? यानी कि एक स्टेट से निकलकर दूसरे स्टेट में सप्लाईजेस की जा रही है। आप दिल्ली में बैठे हो, उत्तर प्रदेश में सप्लाईजेस कर रहे हो। आप राजस्थान में बैठे हो, आप कहां सप्लाईजेस कर रहे हो? आप मध्य प्रदेश में कर रहे हो, आप बिहार में कर रहे हो, आप झारखंड में कर रहे हो, उड़ीसा में कर रहे हो, छत्तीसगढ़ में कर रहे हो, गुजरात में कर रहे हो, मुंबई में कर रहे हो, महाराष्ट्र में कर रहे हो, कहीं भी कर रहे हो। जब जो व्यक्ति सप्लाईजेस कर रहा है और जो व्यक्ति सप्लाईजेस रिसीव कर रहा है, ये दोनों अलग अलग स्टेट्स में है, तो इस सिचुएशन में हम क्या कहेंगे? ये एक इंटर स्टेट Supply है। इसे Supply क्यों, क्यों कहा गया है, सेल या परचेज क्यों नहीं कहा गया? एक बहुत अच्छा सवाल, बताइए जी, Supply क्यों कहा गया, सेल या परचेज क्यों नहीं कहा गया? गवर्नमेंट यूनिफॉर्म करना चाहती है। गवर्नमेंट ने Supply शब्द को भी बताया कि Supply का क्या मतलब है। सेल और परचेज अगर हम शब्द यूज करेंगे, ठीक है ना, सेल और परचेज, तो वहां पर टैक्सेबिलिटी अराइज होने में दिक्कत होती है कि भाई किसी की सेल किसी की परचेज। Supply, गवर्नमेंट ने Supply, आप अभी सेक्शन 7 पढ़ने वाले हो मेरे साथ, पहला चैप्टर है हमारा Supply, सेकंड चैप्टर, Supply का क्या मतलब है, तो वहां पर हम इसको और डिटेल में समझेंगे कि गवर्नमेंट ने Supply शब्द ही यहाँ पर क्यों यूज किया।
ठीक है, सेल और परचेज एक थोड़ा सा आप कह सकते हो कि नैरो वर्ड हो जाते हैं, Supply एक वाइडर टर्म है। ठीक है, तो जब अभी हम आएंगे सेक्शन सेवन में, वहां पे देखेंगे कि Supply का क्या मतलब है। ठीक है ना, चलो यहां पर आओ पहले। तो सप्लाईज दो तरीके की हैं। पहली <clears throat> इंटर स्टेट सप्लाईज, जब सप्लायर और रिसिपिएंट अलग अलग स्टेट के अंदर है। Second intra state supplier, intra state supplies, sorry intra state supplies का क्या मतलब है कि मैं उत्तर प्रदेश में हूं और जो व्यक्ति सामान खरीद रहा है वो भी उत्तर प्रदेश में। जैसे कि मैं दिल्ली से आपको पढ़ा रहा हूं, आप भी दिल्ली में हो, तो मेरे लिए सप्लाईज कैसी हो जाएंगी, इंट्रा स्टेट, विद इन स्टेट। ठीक जी, इतना समझ में आता है। प्लेस ऑफ सप्लाईज जब आपका सेम स्टेट में या यूनियन टेरिटरी में है, in that case it will be called as intra state supply. If place of supply, या मैं कहूं बायर, सप्लायर और रिसिपिएंट डिफरेंट स्टेट्स में, in that case it will be called as inter state supplies. बहुत सिंपल, कुछ भी टेक्निकल है ही नहीं इसके अंदर, आसान सी बात है, हमें भी समझ में आ गई, दो तरीके की सप्लाईज हैं। ठीक जी, हाँ चलो अब बात करते हैं जीएसटी में लगने वाले टैक्स के ऊपर, किस तरीके से कितने प्रकार का देखिए गवर्नमेंट ने यहां पर टैक्स बता रखा है। तो मेनली देखिए तीन तरीके का टैक्स यहां पर जो है वो आपका आता है, जो मेन है। पहला आपका central goods and service tax, state goods and service tax, या फिर यूनियन टेरिटरी में हो तो union territory goods and service tax, और एक आपका integrated goods and service tax. अब ये क्या होते हैं सर, इसका जरा मतलब बताइए, तो ध्यान से समझिएगा। मैंने आपको दो तरीके की सप्लाईज के बारे में अभी बताया। पहली सप्लाईज थी इंट्रास्टेट और दूसरी इंटरस्टेट। तो देखिए जितनी भी आपकी इंटरस्टेट सप्लाईजेज होती हैं, ठीक है जी, इंटरस्टेट मतलब एक स्टेट से निकलकर दूसरे स्टेट में, तो ऐसी सप्लाईजेज पर जो टैक्स गवर्नमेंट चार्ज करती है उसे हम बोलते हैं IGST, integrated goods and service tax. और ये जो टैक्स है ये लगाया जाता है केंद्र सरकार के द्वारा, और जब केंद्र सरकार लगाएगी तो इसका मतलब है कि टैक्स का अमाउंट भी केंद्र सरकार के पास जाएगा। ठीक जी, जब भी जो टैक्स है वो इंट्रास्टेट सप्लाईजेस पर लगता है, मतलब आपकी जो सप्लाईजेस हो रही हैं वो एक ही स्टेट में या एक ही यूनियन टेरिटरी में है, तो जो आपका टैक्स लगता है वो है सीजीएसटी और एसजीएसटी, और अगर यूनियन टेरिटरी है तो यूटीजीएसटी और सीजीएसटी। केंद्र सरकार के पास टैक्स जो है वो हमेशा ज्यादा जाता है, राज्य सरकार के पास कम जाता है। अगर आप पिछले साल का भी देखो तो I think 10.81 lakh crore rupees की कलेक्शन है, जिसमें से 50 परसेंट, 52 परसेंट से ज्यादा मेरे ख्याल से आईजीएसटी के अंदर की जो है वो कलेक्शन है। ठीक है, तो इंटरस्टेट सप्लाईजेस पर आईजीएसटी लगता है, ध्यान रखिएगा। और जो इंट्रा स्टेट सप्लाईजेस होती है, मतलब सेम स्टेट के अंदर, वहां पर सीजीएसटी और एसजीएसटी लगता है। सीजीएसटी आपका सेंट्रल गवर्नमेंट इंपोज करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता है। एसजीएसटी या यूटीजीएसटी जिस भी राज्य सरकार के अंदर से ये सप्लाईजेस हो रही है वहां पर, या फिर केंद्र सरकार है जहां केंद्र शासित प्रदेश है तो वहां पर। ठीक है जी, इतनी चीज समझ में आती है सभी को?
बताइए। <clears throat> इतनी चीज सभी लोगों को क्लियर है? आगे चले, या आप नोट कर लीजिए, चार्ट बना लीजिए कि type of GST, CGST, SGST, UTGST, IGST imposed by central government, ये इंपोज्ड बाय स्टेट गवर्नमेंट या यूनियन टेरिटरी, यहाँ पर इंपोज्ड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट। ठीक है जी, अभी मैं इसको थोड़ा सा और इलेबोरेट करने वाला हूँ। ठीक है, इंटरस्टेट सप्लाईज में सप्लायर और रिसिपिएंट अलग अलग स्टेट में होता है। हाँ, अरे बहुत, मैं बता रहा हूँ आपको, आपको कोई भी ऐसी चीज देखने को नहीं मिलेगी जो बहुत ज्यादा टेक्निकल हो। यहाँ पर सारी चीजें बहुत आसान है, आप इस बात को नोट कर लीजिए, आज लिख कर रख लो जहां टेबल पे पढ़ते हो। ठीक है, हाँ जीएसटी वैसे भी बहुत आसान है। ठीक है, अरे भाई ये क्या लिख दिया आपने इतना लंबा चौड़ा, पढ़ने दीजिए जरा हमें। आ, सर प्रैक्टिकली कैसे होता है, like will central government collect GST? अभी मैं आ रहा हूँ, इस पॉइंट पे आ रहा हूँ रामचंद्र, अभी आ रहा हूँ, अभी मैं इस पॉइंट पर आने वाला हूँ कि किस तरीके से आ, किसको कितना कितना टैक्स जाता है, इसके ऊपर मैं एक एग्जांपल लूंगा, अभी मैं आ रहा हूँ उस पॉइंट पर भी। ठीक है ना। हम्म, तो देखो यूनियन टेरिटरी बताया मैंने आपको, यूटीजीएसटी लगता है, मतलब जो यूनियन टेरिटरी जैसे कि दिल्ली हो गया हमारा, है ना, तो ये कुछ यूनियन टेरिटरीज हैं, इनको जो है वो यूटीजीएसटी एक्ट के तहत गवर्न किया जाता है। आपका हम जो पढ़ रहे हैं सीजीएसटी एक्ट 2017 पढ़ते हैं, हर स्टेट का अपना जीएसटी एक्ट होता है, वो हम नहीं पढ़ेंगे, हम सेंट्रल का पढ़ रहे हैं सीजीएसटी एक्ट 2017। ठीक है, तो ये देखो ये कुछ यूनियन टेरिटरीज के नाम है जो यूटीजीएसटी एक्ट के तहत गवर्न की जाती हैं। जम्मू एंड कश्मीर, पुडुचेरी और दिल्ली, ये भी यूनियन टेरिटरी हैं, लेकिन इनका अपना सीजीएसटी एक्ट है, तो ये एसजीएसटी एक्ट के अंदर, एसजीएसटी एक्ट के अंदर गवर्न की जाती है। जैसे दिल्ली हो गया, दिल्ली का अपना एक्ट है, उन्होंने बना रखा है। ठीक है, तो इसके अंदर देखो लद्दाख और अदर टेरिटरी गवर्नमेंट ने ये रिसेंट ऐड किया था आपका, यहाँ दो अटेम्प्ट पहले। ठीक है, और अदर टेरिटरी का मतलब है ऐसे इलाके हमारे देश के अंदर जो किसी भी यूनियन टेरिटरी में नहीं आते। ठीक है ना, जैसे कि कुछ एरियाज पे मिलिट्री जो है वो कंट्रोल करती है, तो उन एरियाज की बात की जा रही है। ठीक है जी, तो ये आपका, चलो आगे बात करते हैं। हाँ जी, यहां तक क्लियर है सभी को? अब मैं बताने वाला हूं कि किस तरीके से जो टैक्स है वो कलेक्ट होके जाता है, किस तरीके से आता है। जो हमने पीछे एग्जांपल लिया था, मैं उसी एग्जांपल को यहाँ पर कंटिन्यू करूंगा सेम वैल्यूज को लेकर। ठीक है, तो मैंने आपको बताया देखिए कि यूनियन टेरिटरीज में आपका यूटीजीएसटी और सीजीएसटी लगता है। ठीक है, और अगर स्टेट में है तो सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा। और ये किस तरीके की सप्लाईज हैं सर? ये है हमारी इंट्रा स्टेट सप्लाईजेस। ठीक, अब टैक्स कैसे लगता है, ठीक है ना, कि टैक्स वाली बात बताओ सर कि टैक्स लगेगा कैसे। जैसे मैंने एक एग्जांपल लिया पीछे, जरा ध्यान से समझिएगा, मिस्टर ए मिस्टर बी, ठीक है, ऐसे ही था कुछ, यहां से यहां सप्लाईज गई, यहां से यहां से कीमत गई थी, और एक लाख अठारह हजार रुपए की यहाँ पर जो है जीएसटी था, वैल्यू सप्लाईज थी, जिसके अंदर देखो इसके अंदर दो चीजें होती हैं, पहला आपका वैल्यू ऑफ सप्लाई ये हमारा कितना था, एक लाख रुपए, और टैक्स का पोर्शन था अठारह हजार रुपए, ठीक। अब ध्यान से समझिएगा, अगर मैं आपसे कहता हूं कि मिस्टर ए है पंजाब में और मिस्टर बी है सपोज हरियाणा में, अब ये अलग अलग स्टेट के अंदर है, तो यहां पर जो टैक्स चार्ज किया जाएगा वो किस तरीके का टैक्स होगा, आईजीएसटी चार्ज किया जाएगा, ठीक, आईजीएसटी चार्ज किया जाएगा। लेकिन अगर फॉर एग्जांपल मैं कहूं नहीं जी मिस्टर बी भी पंजाब में ही है, <clears throat> मिस्टर बी भी पंजाब में है, तो उस केस में क्या होगा फिर सर सीजीएसटी और एसजीएसटी होगा, है ना, और अगर कोई यूनिट टेरिटरी होगी तो यूटीजीएसटी आ जाएगा। तो इस केस में देखिए होगा क्या, मिस्टर ए मिस्टर बी से टैक्स कलेक्ट करेंगे और ये अठारह हजार रुपए इनका आईजीएसटी का होगा जो कि ये सरकार को पे करेंगे। कौन सी सरकार को? केंद्र सरकार को, क्योंकि आईजीएसटी जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट इंपोज करती है, ठीक। अगर सपोज मैं कह रहा हूं कि ये हमारी इंट्रा स्टेट सप्लाईज है, मतलब ये वाला केस है सीजीएसटी और एसजी, तो ध्यान रखिएगा इंट्रा स्टेट सप्लाईज में जो भी जीएसटी का रेट होता है, जीएसटी के रेट याद करने की जरूरत नहीं है, एक जगह आएगा जहां पर आपको रेट कुछ याद करने होंगे, कौन सी जगह है मैं बता दूंगा, बहुत सिंपल से रेट है वहां पर। <clears throat> हाँ, आईजीएसटी में स्टेट को कुछ भी शेयर नहीं होता। अब मैं इस पॉइंट पे इसलिए नहीं आ रहा हूं क्योंकि यहां पर अगर मैं इस चीज को छेड़ूंगा तो उसमें आईटीसी वाला कॉन्सेप्ट आ जाता है, तो जब आईटीसी पढ़ाऊंगा ना तो वहां पे बताऊंगा कि कैसे स्टेट गवर्नमेंट भी आईजीएसटी में से अपना शेयर ले सकती है, कैसे ले सकती है वो मैं बताऊंगा, अभी बताऊंगा, हो सकता है थोड़ा सा ब्रीफ दे दूंगा उसके बारे में, ठीक है, किस तरीके से होता है। SGST and CGST both recipient and supplier are both in same state in Punjab. हाँ जी, बोथ इन सेम स्टेट, तो क्या होगा, जैसे कि यहाँ पर मैंने कहा था कि जो टैक्स लग रहा है, जो जीएसटी का रेट है इस सप्लाईज के ऊपर वो अठारह परसेंट से है, तो अगर सपोज ये इंट्रा स्टेट सप्लाईज हैं तो गवर्नमेंट कहती है कि यहाँ पर रेट हाफ हाफ कर दिया जाएगा, <clears throat> फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, यानी कि जितना भी टैक्स कलेक्ट होगा उसका आधा केंद्र सरकार के पास और आधा राज्य सरकार के पास चला जाएगा। समझ में आती है इतनी बात? जल्दी बताओ, समझ में आती है इतनी बात? जल्दी बताओ। यानी कि सर अगर ये अठारह हजार रुपए होता तो इसमें से नौ हजार रुपए मोदी जी के पास चले जाते, और पंजाब में आजकल आम आदमी पार्टी की सरकार है तो नौ हजार रुपए जो भी उनके मंत्री हैं वो उनके पास उस आ, सरकार के राजस्व में चले जाते। क्लियर हो गई जी बात इतनी? हाँ चलो, किस वैसे चलो मैं बाद में बताऊंगा वो चीज, अभी हम आ, इस पे रहते हैं, ये चीज मैं खत्म कर लेता हूँ, फिर आपको बताऊंगा किस तरीके से रेवेन्यू शेयरिंग होती है स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में, या आ, यही बता दूं आप कहो तो चलो यहाँ बता दूंगा, कंजम्पशन बेस्ड टैक्स जब मैं करूंगा तब बता दूंगा। रिवेन्यू शेयरिंग के बारे में बताऊंगा <clears throat> कि किस तरीके से आईजीएसटी में से भी स्टेट गवर्नमेंट का हिस्सा निकल कर आता है, अभी बता दूंगा, ये सवाल एक मन में बनाए रखिएगा, ठीक है। अब हमने समझ लिया कि सर जीएसटी जो है वो लग रहा है चीजों पर और इंटरस्टेट सप्लाईज हैं, इंट्रास्टेट सप्लाईज हैं।
इसके बाद देखिए जो एक बेसिक बातें आती हैं वो ये है कि गवर्नमेंट ने कुछ गवर्नमेंट ने कुछ गुड्स को जीएसटी के दायरे से बाहर रखा है, मतलब उन पे जीएसटी नहीं लगता। Goods which are not leviable under GST, जो जीएसटी में टैक्सेबल नहीं है। आप लोगों ने सुना होगा बार बार ये न्यूज चैनलों पे ये डिमांड उठती है डिबेट की फॉर्म में, जहां पर आपस में आके बातचीत करते रहते हैं कि जीएसटी के दायरे में पेट्रोल को ले आओ, पेट्रोल को ले आओ। क्यों बोलते हैं? ताकि पेट्रोल की कीमतें कम हो सके, है ना। तो कुछ ऐसे आइटम है जिन पर जीएसटी नहीं लगता। अब वो कौन से ऐसे आइटम है जिन पर जीएसटी नहीं लगता, उन्हीं की हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में देखो, मोस्ट ऑफ द गुड्स जो है वो जीएसटी के दायरे में कवर है, कुछ जो नहीं है हम उन पे बात कर रहे हैं। GST is levied on all supplies of goods and services, तकरीबन सभी पे लगता है, ठीक है। लेकिन ऐसे कौन से आइटम है? सबसे पहली चीज alcoholic liquor for human consumption, इस पर जीएसटी नहीं लगता, गवर्नमेंट ने इस पर जीएसटी नहीं लगाया, ठीक है, वेरी वेरी सिंपल। सेकंड, जैसे कि आपका पेट्रोलियम क्रूड ऑयल होता है जिसके अंदर से कई चीजें निकलती हैं, जैसे कि डीजल हो गया, पेट्रोल बन गया, एविएशन टरबाइन फ्यूल जो आपका एरोप्लेन्स होते हैं उनके अंदर जो ऑयल डलता है जिससे वो चलता है, ठीक है ना, वो आपका, और आपकी नेचुरल गैस, इन पर जीएसटी नहीं लगता। इन पर आज भी सीएसटी, एक्साइज ड्यूटी और वैट लग रहा है, ठीक है। तो धीरे धीरे हो सकता है कि इन फ्यूचर गवर्नमेंट इन पर भी जीएसटी लगाए। इसके साथ साथ अगर आप रियल स्टेट सेक्टर में कोई प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हो, कोई है ना इमूवेबल प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हो, तो उस पर भी जीएसटी नहीं लगता। जैसे कि आपने घर परचेज किया, बिल्डिंग परचेज करी, ऑफिस परचेज किया, सर इस पे क्यों नहीं लग रहा जीएसटी? क्योंकि गवर्नमेंट ने <laughs> what is alcoholic liquor, alcoholic liquor for human consumption, जो भाई जो वाइन शॉप्स होती हैं, जो लोग पीते हैं, जिनको पीने के बाद लोगों का दिमाग थोड़ा सा आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है, उसी की बात की गई यहाँ पर। मैंने जान के इमेज नहीं लगाई, मैं प्रमोट नहीं करना चाहता इन सब चीजों को, तो इसलिए, ठीक है ना। देखो क्लियरली लिखा हुआ है alcoholic liquor for human consumption, ठीक है ना, समझ में आ गई बात। तो देखो अगर आप इमूवेबल प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हो तो गवर्नमेंट ने कहा उस पर जीएसटी नहीं लगेगा। तो सर इस पे क्या लगेगा, इस पर क्या लगेगा? हमने एक चैप्टर पढ़ा है, हमने एक चैप्टर पढ़ा है, कौन सा चैप्टर? इनकम टैक्स में पढ़ा है सर, कैपिटल गेन, कैप गेन्स पढ़ा है कि नहीं पढ़ा? अब जो जीएसटी है ना सर, ध्यान से समझिएगा, ये एमसीक्यू में आता है, ये क्वेश्चन जो है ना एमसीक्यू में आता है और बच्चे इसमें अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं। एमसीक्यू क्वेश्चन है ये। जितनी बातें मैंने अभी आपको बताई ना बेसिक, ये सिर्फ एमसीक्यू बताना चाहता हूं मैं आपको कि बेसिक एमसीक्यू, क्योंकि बाकी जो चैप्टर्स हैं उसमें एमसीक्यू आप मेन कॉन्सेप्ट के साथ ही पढ़ते चलेंगे, ठीक है।
चलिए, अब जो जीएसटी है ना, ये कंजम्पशन बेस्ड टैक्स है। अब कंजम्पशन बेस्ड टैक्स है, इसका क्या मतलब है, जरा ध्यान से समझिएगा। जिस स्टेट में गुड्स की, सर्विसेज की कंजम्पशन हो रही है, उस स्टेट का रेवेन्यू माना जाता है। एक एग्जांपल लो सर, तब समझ में आएगा, ऐसे समझ में नहीं आ रहा कुछ कहानी। ठीक है जी, एक एग्जांपल, वही हमारे दो व्यक्ति हमेशा की तरह, मिस्टर ए और मिस्टर बी। मिस्टर बी इस बार पंजाब में है, मिस्टर ए उत्तर प्रदेश में है। ठीक है जी, यहां से सप्लाईज यहां जा रही हैं, यहां से पेमेंट आ रही है। अब ध्यान से देखिएगा, मिस्टर ए ने क्या करी, सेल करी, जिसे हम जीएसटी की भाषा में Supply बोलते हैं, और ये हमारे रिसिपिएंट है। तो ध्यान से समझिए, अब ये किस तरीके की सप्लाईज हैं, इंटरस्टेट सप्लाईज हैं। ठीक है जी, तो हमने क्या कहा, हमने क्या कहा sir, GST consumption based tax है। कंजम्पशन बेस्ड टैक्स है मतलब सर जिस जगह पर वस्तुओं और सेवाओं का उपभोग हो रहा है उस स्टेट के अंदर हम मानते हैं कि ये रेवेन्यू जनरेट हो रहा है और वहीं की सरकार को ये मिलेगा। अब क्योंकि ये इंटरस्टेट सप्लाईज है तो ये चला जाएगा केंद्र सरकार के पास, क्योंकि इस पर आईजीएसटी लेवेबल हो जाता है। ठीक है, इस पर आईजीएसटी लेवेबल हो जाता है। जिस स्टेट ने सर्विसेज प्रोवाइड की हैं वहां पर टैक्स नहीं जा रहा। जिस स्टेट ने सर्विसेज कंज्यूम करी है या गुड्स कंज्यूम करे हैं उसका ये रेवेन्यू होता है। ठीक, समझ में आती है बात इतनी? सर अगर ये इंट्रास्टेट होती, मतलब सर ये भी यूपी में, ये भी यूपी में, तो क्या होता? बहुत आसान है। हमने क्या कहा, कंजम्पशन, तो फिर उस केस में सीजीएसटी और एसजीएसटी चार्ज होता। तो अगर मैं कह रहा हूं कि यहां पर 18% से जीएसटी लगता सपोज, तो 9% केंद्र सरकार के पास, 9% राज्य सरकार के पास। हाँ, उपभोग मीन कंजम्पशन, कंज्यूम करना। ठीक है, ठीक है, हाँ, 50-50% फिर हो जाता है। ठीक है ऋषभ, तो revenue of SGST accrues to the consuming state. SGST का जो रेवेन्यू है जिस स्टेट में कंजम्पशन हो रही है वहां होगा। आईजीएसटी का रेवेन्यू एक्सपोर्टिंग स्टेट में होता, एक्सपोर्टिंग स्टेट का नहीं होता, जो स्टेट रिसीव कर रहा है उसका होता है। और देखा जाए तो आईजीएसटी के केस में तो सारा का सारा कहां चला जाता है, केंद्र सरकार के पास, मोदी जी के पास चला जाएगा तो सब। ठीक है, अब अभी तक मन में वो सवाल होगा कि सर किस तरीके से यहां पर राज्य सरकार को कुछ मिलेगा, मन में सवाल है कि नहीं है, जरा एक बार ही बताओ मेरे को। कितने लोग ऐसे हैं जिनके मन में ये सवाल आ रहा है कि सर राज्य सरकार के साथ तो बड़ी यहाँ पर दिक्कत वाली बात हो गई, उन्हें तो कुछ मिल ही नहीं रहा। भाई उत्तर प्रदेश ने सामान बेचा, पंजाब ने बेचा, उत्तर प्रदेश ने कंज्यूम किया।
गवर्नमेंट ने कहा कि आईजीएसटी लग जाएगा, सारा का सारा केंद्र सरकार के पास चला गया, राज्य सरकारें बैठी है वहां, वो क्या करें भाई यहाँ पर, वो क्या करें यहाँ पर? थोड़ा सा कुछ लग रहा है कि नहीं लग रहा कि गड़बड़ है मामला, कुछ इसमें होना चाहिए कि जो ठीक करे इस बात को भी। राज्य अब इंटरेस्ट रेट है तो आईजीएसटी लग रहा है, एसजीएसटी तो लग नहीं रहा, तो फिर क्या किया जाए वहां पर भाई? राज्य सरकारें तो हाथ पकड़ फैलाए बैठी रहेंगी कि हमें तो पैसा मिल ही नहीं रहा, हमारे यहाँ से सप्लाईज गई दूसरे स्टेट में गई, ठीक है ना, तो सारा का सारा केंद्र सरकार लेके चली गई, राज्य सरकार को क्या मिला? What if supplier is Karnataka and consumer is in Punjab but the receives goods in Jammu and Kashmir? अच्छा, ये एक अच्छा क्वेश्चन है। आ, चलो इस क्वेश्चन का पहले मैं आंसर करता हूँ, फिर मैं अपनी बात पर वापस आता हूँ। इन्होंने कहा सर कर्नाटका में सप्लायर है और कंज्यूमर जो है पंजाब में है, लेकिन गुड्स रिसीव करी गई जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। तो Supply चैप्टर में भी आएगा ये वाला पॉइंट। इसमें आप ये देखोगे कि रिसिपिएंट कौन है। रिसिपिएंट अगर पंजाब वाला है, रिसिपिएंट अगर पंजाब वाला है तो फिर पंजाब आईजीएसटी लगेगा, पहली चीज तो इंटरस्टेट सप्लाईज है, ठीक है, आईजीएसटी लगेगा, इंटरस्टेट सप्लाईज है, और यहाँ पर सारा का सारा केंद्र सरकार के पास चला जाएगा, ठीक। समझ में आती है बात, क्लियर है? इसमें ना सवाल पता है क्या उठना चाहिए, सवाल यहाँ पर यह आना चाहिए कि सर सप्लायर यहाँ पर रिसिपिएंट कौन होगा, क्या जम्मू एंड कश्मीर को रिसिपिएंट कहेंगे या पंजाब को रिसिपिएंट कहेंगे? क्योंकि सप्लायर तो हमें पता लग गया कर्नाटका में, रिसिपिएंट कौन है, सामान किसने लिया, रिसीव तो किसी और को हो रहा है, पेमेंट किसी और को व्यक्ति कर रहा है, क्योंकि हो सकता है कि मेरे एजेंट के बिहाफ से मैं कह रहा हूँ कि जम्मू एंड कश्मीर में डिलीवर कर दो, है ना, तो पेमेंट मैं कर रहा हूँ, टैक्स इनवॉइस मेरे नाम पे बन रहा है ना, तो मैं हूँ यहाँ पर रिसिपिएंट, ठीक है, यानी कि पंजाब रिसिपिएंट हो जाएगा। अभी Supply चैप्टर के अंदर जब हम आएंगे तो इसको और डिटेल में पढ़ेंगे, बहुत डिटेल में समझाऊंगा अभी मैं आपको, ठीक है। चलो अब मैं जो अपना मेन सवाल है हमारा कि सर राज्य सरकारों को क्या मिला, इसके ऊपर आना चाहूंगा, जरा ध्यान से समझिएगा। मैं कुछ वर्ड लिख रहा हूं, लिखिए साथ साथ। इनवर्ड सप्लाईज का मतलब कौन बताएगा मेरे को? इनवर्ड सप्लाईज का मतलब कौन बताएगा मेरे को? आउटवर्ड सप्लाईज। ध्यान से समझिएगा। इनवर्ड सप्लाईज क्या होती हैं? जो मैंने अपने लिए करी, जो सप्लाईज रिसीव करी, ठीक। आउटवर्ड सप्लाईज जो मैं कर रहा हूं। इनवर्ड सप्लाईज पर मैं क्या करूंगा? टैक्स को पे करूंगा। आउटवर्ड सप्लाईज पर क्या करूंगा? टैक्स को कलेक्ट करूंगा। यही बात होती है। इनवर्ड सप्लाईज अपनी सप्लाईज है हमारी, है ना, जिसको यूज करके हम आगे सप्लाईज करेंगे। जैसे कि आपको पढ़ाने के लिए हमें इंटरनेट की सुविधा चाहिए तो हम इंटरनेट प्रोवाइडर से काम ले रहे हैं, है ना, तो वो हमें जो सर्विसेज दे रहा है वो मेरे लिए क्या है? इनवर्ड सप्लाईज। हम आपको पढ़ा रहे हैं, आपसे पैसा ले रहे हैं, हमारे लिए ये क्या है? Outward supplies. इंटरनेट वाला हमारे से टैक्स लेगा, हमारी इनवर्ड सप्लाईज पर लिया गया टैक्स, इसको क्या कहते हैं? इनवर्ड सप्लाईज पर लिए गए टैक्स को इनपुट टैक्स। अपने कस्टमर से मैं टैक्स लूंगा, इसको क्या कहते हैं? Output tax. इतना समझ में आता है? ऐसे मत लिखना एग्जाम में, बहुत मार पड़ेगी नहीं तो। और कैसे मारता है एग्जामिनर? नंबर काट के, ठीक है। इतना समझ में आता है सभी को? जल्दी से बताओ, इतना समझ में आता है? अगर ये चीज समझ में आ गई, बच्चों को कई बार होता ही है कि बैच खत्म हो जाता है और इनपुट आउटपुट टैक्स समझ में नहीं आता कि आउटपुट टैक्स क्या है, इनपुट टैक्स क्या है। तो ध्यान रखना, जो इनवर्ड सप्लाईज पर हम टैक्स पे कर रहे हैं वो इनपुट है, ठीक, जो टैक्स कलेक्ट कर रहे हैं वो आउटपुट है, ठीक है। क्यों? क्योंकि टैक्स जो मैंने कलेक्ट किया है इसी में से अपना इनपुट माइनस करके मैं आगे सरकार को पे करूंगा। सपोज मैंने यहां पर जो मैंने पीछे एग्जांपल लिया था आप लोगों के साथ, इसमें कितना टैक्स था मेरा? अठारह हजार था, और मैंने कहा मैंने अपने कस्टमर से कलेक्ट किया बीस हजार, तो मैं अल्टीमेटली पे कितना कर रहा हूं, गवर्नमेंट को कितना पे करूंगा? दो हजार। तो मैंने ये किसमें से पे करा? मैंने अपने आउटपुट टैक्स में से पे करा, मतलब जो मैंने कस्टमर से लिया था, ठीक है ना, जो मेरा आउटपुट था उस पर जो मैंने टैक्स कस्टमर से लिया वो मेरा आउटपुट टैक्स है, और ये दो हजार मेरी टैक्स लाइबिलिटी कहलाती है, ठीक है। हाँ, एक नया एग्जांपल ले लेते हैं, चलो। अच्छा, अब आपको समझ में आ गया, समझ में आ गया कि इनपुट आउटपुट क्या है। अभी सवाल मन में बनाए रखना, जो सवाल मैंने आपसे कहा था वो सवाल का जवाब नहीं दिया मैंने आपको, ठीक है, वो सवाल बना हुआ है हमारे मन के अंदर, ठीक है ना। चलो हाँ, अब मैं आपको लेके चलता हूं एक नए एग्जाम्पल की तरफ, जरा ध्यान से देखिएगा। <clears throat> मिस्टर ए यूपी के अंदर है, ठीक, मिस्टर ए यूपी के अंदर है। मैं बहुत बेसिक एग्जांपल ले रहा हूं। मिस्टर बी, चलो मान लेते हैं पंजाब में है, ठीक। अब मिस्टर ए कुछ सप्लाईजेस सिर्फ यूपी में ही करते हैं, कुछ गुड्स की सप्लाईजेस ये उत्तर प्रदेश में कर रहे हैं, ठीक है जी, और कुछ ये अपने स्टेट से निकलकर यहां पर भी करते हैं, पंजाब में कर देते हैं, मध्य प्रदेश में कर देते हैं, अलग अलग स्टेट में कर देते हैं, ठीक है, जैसे कि एमपी में कर दिया, महाराष्ट्र में कर दिया, ठीक जी, इस तरीके से करते हैं। यहां पर क्या कलेक्ट करेंगे? सीजीएसटी प्लस एसजीएसटी। यहां पर क्या कलेक्ट करेंगे? आईजीएसटी। इतनी बात समझ में आती है? इतनी बात समझ में आती है? चलो, हो सकता है, हो सकता है, जरा ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान लगाइएगा, बहुत आसानी समझ में आने वाला है, कॉन्सेप्ट बहुत मजेदार है ये। मिस्टर ए जो कि खुद उत्तर प्रदेश में है, क्या सर ऐसा हो सकता है कि ये अपनी कुछ इनवर्ड इनवर्ड सप्लाईजेस, भाई जो ये काम कर रहे हैं, ये इन्हें लेने के लिए हरियाणा से मंगवाना पड़ता हो सामान, क्या ऐसा हो सकता है? क्या ऐसा हो सकता है? कुछ इन्हें हो सकता है दिल्ली से मंगवाना पड़ता हो, क्या ऐसा हो सकता है? कुछ उत्तर प्रदेश से ही ले लेते हो, हो सकता है सर, बिल्कुल हो सकता है, है ना। अब जरा ध्यान से समझना मैंने आपको क्या कहा था। मैंने कहा कि जो मैं सप्लाईजेस पर टैक्स पे करूंगा वो मेरा इनपुट टैक्स क्रेडिट होता है, है ना। तो अगर मैंने सप्लाईजेस किसी दूसरे स्टेट से ली तो मेरा इनपुट टैक्स किस चीज का होगा, जरा ये बताओ। अब आप, आप लोग बताओ, मैं नहीं बताऊंगा। मेरा क्रेडिट भी जो मेरे सप्लायर्स हैं, मिस्टर ए के जो सप्लायर्स हैं वो इंटरस्टेट हैं, तो वो उनसे आईजीएसटी कलेक्ट करेंगे सर, तो मेरा क्रेडिट किसका होगा फिर? आईजीएसटी का होगा सर, है ना। और अगर जो मेरे इंट्रास्टेट सप्लायर है मिस्टर ए के, वो क्या कलेक्ट करेंगे उनसे? वो सीजीएसटी और एसजीएसटी लेंगे। तो उस केस में मिस्टर ए के पास सीजीएसटी और एसजीएसटी का क्रेडिट होगा, होगा कि नहीं होगा? मानते हो इस बात को? कुछ गलत तो नहीं बोल रहा मैं, सही बोल रहा हूं ना? ऐसा ही होगा, क्योंकि भाई, और ये तो हो गई मेरी इनवर्ड इनपुट टैक्स क्रेडिट, ये हो गया मेरा इनपुट टैक्स क्रेडिट। हाँ, क्रेडिट भी अलग अलग होता है, यही तो बताना चाह रहा हूं, यही तो बताना चाह रहा हूं, कॉन्सेप्ट यही है मैंने यहां पर जो मैं आपको बिल्ड करना चाह रहा हूं, ठीक है ना, कि अगर मेरी इंटर स्टेट सप्लाईज हैं, ठीक है ना, तो मैं अपने कस्टमर से आईजीएसटी ले रहा हूं, इंट्रा स्टेट है तो सीजीएसटी एसजीएसटी ले रहा हूं। इसी तरीके से जो मेरी इनवर्ड सप्लाईज हैं वहां पर मैं रिसिपेंट बन गया, कोई और सप्लायर बन गया, तो वो मेरे से भी ऐसे ही कलेक्ट करेगा। अब ध्यान से समझना, ये मेरी आउट आउटवर्ड सप्लाईज, ये या मिस्टर ए की आउटवर्ड, यहां पर मिस्टर ए ने भी कुछ आईजीएसटी लिया होगा अपने कस्टमर से, कुछ सीजीएसटी कलेक्ट किया होगा, कुछ एसजीएसटी कलेक्ट किया होगा। किया होगा कि नहीं किया होगा बताओ जरा, किया होगा कि नहीं किया होगा? आईजीएसटी जाता है मोदी जी के पास, याद रखिएगा, ठीक है ना, और ये जो भी राज्य सरकार है उसके पास चला जाएगा, ठीक। अब ध्यान से समझना, अब जरा ध्यान से समझना, आईजीएसटी में सपोज जो टैक्स मिस्टर ए ने पे किया वो है पच्चीस हजार रुपए, ठीक, और यहां पर जो इन्होंने पे करा टोटल वो है, मान लेते हैं बीस हजार, ठीक है, और क्योंकि ये फिफ्टी फिफ्टी परसेंट होता है तो मैं अज्यूम कर रहा हूं कि दस हजार है, बेसिक एग्जांपल ले रहा हूं, इसमें मत पड़ जाना कि सर जरूरी है क्या बराबरी होगा, कुछ केसेस में अलग भी हो सकता है, आईटीसी चैप्टर कराऊंगा तो उसमें देखेंगे, ठीक। एग्जाम्पल है ये बेसिक, सिर्फ कॉन्सेप्ट अंडरस्टैंडिंग के लिए। और सवाल क्या है यहाँ पर कि स्टेट गवर्नमेंट को क्या मिल रहा है, उन्हें तो कुछ मिल ही नहीं रहा। सवाल हमारा क्या था, सवाल याद है कि सर इंटरस्टेट सप्लाईज में सारा का सारा टैक्स लेके चली गई केंद्र सरकार, राज्य सरकार को क्या मिला? उसका जवाब मैं आपको दे रहा हूं यहाँ पर कि राज्य सरकार को क्या मिला, ध्यान से समझना।
यहां पर यहां पर मेरी टैक्स लाइबिलिटी थी सपोज दस हजार, मतलब जो मैंने अपनी आउटवर्ड Supply जो इंटरेस्टेड थी उन पे जो टैक्स कलेक्ट किया वो दस हजार था, ठीक। और जो मेरी सीजीएसटी की और एसजीएसटी की Supply थी, इस पर जो मैंने टैक्स कलेक्ट किया अपने कस्टमर से वो था सपोज तीस हजार। यहां तक सभी को समझ में आता है, बहुत ध्यान से समझना है। पर मैं क्या बात बताने जा रहा हूं, बहुत सिंपल सी बात है, एक मिनट में क्लियर हो जाएगी अभी, अगर एक बारी में बोल दो तो। अब मैंने आपको जो बताया था पीछे होता क्या है, हमें पता लग गया कि सर जो क्रेडिट है वो भी इन तीन जगहों पर है। कौन कौन सी तीन जगह? CGST, SGST, IGST. Tax liability भी तीन जगह पर है, सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी। समझ में आती है इतनी बात? अब गवर्नमेंट ने यहां पर एक बात कही। अब मैं मिस्टर ए का एग्जांपल ले रहा हूं, ये पूरा एग्जांपल मिस्टर ए पर है, जरा ध्यान रखिएगा। कुछ मिस्टर ए की टैक्स लाइबिलिटी कितनी है आईजीएसटी में? दस हजार। कलर चेंज करो पेन का जरा। मिस्टर ए की टैक्स लाइबिलिटी कितनी है? दस हजार। क्रेडिट कितना है? पच्चीस हजार। क्या क्रेडिट ज्यादा है? हाँ। टैक्स लाइबिलिटी कम है, क्रेडिट पूरा का पूरा यूज हो जाएगा, टैक्स लाइबिलिटी खत्म हो जाएगी, उसके बाद भी पैसा बच जाएगा। कितना पैसा बच जाएगा क्रेडिट दस हजार माइनस करने के बाद सर? आजकल पच्चीस में से दस चला जाए तो कितना बचता है? पंद्रह हजार बचता है। यही बचता है, बता दो, इतना ही बचता है ना? बचता है नहीं बचता? हाँ। अब गवर्नमेंट ने यहां पर कहा, अब गवर्नमेंट ने यहां पर कहा, गवर्नमेंट ने कहा, ध्यान से समझना, गवर्नमेंट ने कहा आपके पास आईजीएसटी का जो ये बचा हुआ क्रेडिट है इसका यूज करो अपनी सीजीएसटी और एसजीएसटी की लायबिलिटी को पे करने के लिए। मतलब, और ये रूल है आईटीसी चैप्टर में, मैं आपको डिटेल में पढ़ाऊंगा भी, कि अगर आप सीजीएसटी और एसजीएसटी का क्रेडिट यूज करना चाहते हो तो सबसे पहले आईजीएसटी के क्रेडिट को जीरो करना होगा। बस इतनी सी बात समझ लो अभी, ठीक है। तो ये तीस हजार रुपए की लायबिलिटी मिस्टर ए को पे करनी है और इसके लिए ये सबसे पहले किसका यूज करेंगे? आईजीएसटी का यूज करेंगे। आईजीएसटी किसको गया है? केंद्र सरकार को। केंद्र सरकार को जो टैक्स दिया है उसका यूज मैं सीजीएसटी और एसजीएसटी के लिए करूंगा। तो इस तीस हजार में से, अब ये किसी भी प्रपोर्शन किसी भी रेशियो में हो सकता है, ठीक है, मैं बेसिक ले रहा हूं कि हमने टोटल पंद्रह हजार माइनस कर दिया, तो यहां बचा कितना? पंद्रह हजार। अब ध्यान से समझना, स्टेट गवर्नमेंट ने हल्ला हल्ला बोल दिया केंद्र सरकार पर। उन्होंने कहा सर एक तो तीस हजार रुपए मुझे मिलने वाले थे, आपने अपना क्रेडिट यहाँ पे सेट ऑफ करवा दिया, अब मिस्टर ए कुछ पे नहीं करेंगे, वो बोलेंगे मेरे पास सीजीएसटी आईजीएसटी का क्रेडिट था, मैंने वो यहाँ पर पे कर दिया, अब मैं क्यों टैक्स पे करूं, मुझे तो सरकार ने। तो यहाँ पर राज्य केंद्र सरकार क्या करती है? केंद्र सरकार कहती है कि कितना क्रेडिट हमारा यूज किया, पंद्रह हजार, ये पंद्रह हजार हम आपके खाते में जमा करा देंगे।
क्या कर देंगे, आपको पैसा ये दे देंगे। तो राज्य सरकार के पास केंद्र सरकार से पैसा आ जाता। हाँ, ये पॉइंट आराम से रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से समझना। मैंने क्या कहा सर, पंद्रह हजार रुपए जो है मैंने आईजीएसटी का यूज किया अपनी स्टेट गवर्नमेंट की लाइबिलिटी, क्योंकि इस तीस में देखो, इस तीस में कुछ पोर्शन सीजीएसटी का था, कुछ एसजीएसटी का था, है ना। जो सीजीएसटी का है वो तो ऑलरेडी केंद्र सरकार का ही है और केंद्र सरकार का क्रेडिट ले रहे हैं, तो वो तो कहानी खत्म हो गई, ठीक ना। लेकिन जो स्टेट गवर्नमेंट का है वहां पर तो बात खड़ी हो गई ना कि केंद्र सरकार के क्रेडिट से राज्य सरकार का टैक्स लाइबिलिटी कम कर दिया गया, राज्य सरकार को टैक्स नहीं मिला, है ना, राज्य सरकार को टैक्स नहीं मिला। और ये किसमें से है, ये आईजीएसटी में से है। मैं कह रहा था कि इंटरस्टेट सप्लाईज पर कैसे टैक्स जा रहा है राज्य सरकार के पास, तो ऐसे जा रहा है। गवर्नमेंट ने कहा ये अब पंद्रह हजार हम आपको ट्रांसफर कर देंगे। समझ में आई बात? आईजीएसटी का क्रेडिट निकलकर स्टेट गवर्नमेंट के अकाउंट में आ गया, मतलब उतना पैसा आ गया। और जितनी भी इंट्रास्टेट सप्लाईज हैं उस पर तो सीजीएसटी और एसजीएसटी अपना अपना है ही, तो वहां पर वो हो गई। और एक छोटी सी चीज आप और यहाँ पर लिख लो, याद कर लो, हो सकता है कोई आपको बता दे तो कहे ये बात क्लास में क्यों नहीं बताई गई। वैसे आईटीसी में कराऊंगा तो वहां और डिटेल में कराऊंगा कि सीजीएसटी और एसजीएसटी का आपस में कभी भी यूटिलाइजेशन नहीं होता, नो यूटिलाइजेशन ऑफ क्रेडिट। चलो, तो ये बेसिक सा एक टॉपिक हमारा, ठीक, कि किस तरीके से यहां पर टैक्स होता है और कंजम्पशन बेस्ड आपका जो है ये एक टैक्स है, ठीक है जी। समझ में आती है बात इतनी? अब एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और है इसके अंदर हमारा, कॉम्पनसेशन सेस। ये क्या होता है भाई? जीएसटी जब हमारा इंट्रोड्यूस हुआ तो उससे पहले हम वैट में थे, सर्विस टैक्स में थे, है ना, बाकी चीजों में थे। अब इतना बड़ा देश, आज की डेट में 140 करोड़ के ऊपर की आबादी है, उस टाइम पे मेरे ख्याल से 120-30 करोड़ रही होगी आबादी, ठीक है। अब इतने बड़े देश के अंदर एक नया टैक्स रिजिम लेकर आना, उसको इंट्रोड्यूस करना, इतने सारे पर्सन्स हैं, इतने सारे बिजनेसमैन हैं, लोग हैं, इन सबको इसके बारे में बताना, और जब आप एक टैक्स सिस्टम से निकलकर दूसरे में जा रहे हो तो रिवेन्यू का लॉस भी होता है, होता है कि नहीं होता भाई? इससे निकलकर व्यक्ति उसमें आएगा, हो सकता है बहुत सारे ना आए आए तो गवर्नमेंट को टैक्स का लॉस भी होगा, होगा कि नहीं होगा? चलो <clears throat> वापस आ जाओ, वापस आ जाओ, घबराओ मत, थोड़ा सा ठंडा पानी पी लो। देखो मैं आपके लोगों के लिए कोल्ड ड्रिंक लेकर आया हूँ, ठीक है ना, पीनी नहीं चाहिए, बहुत ज्यादा शुगर होती है, लेकिन फिर भी है ना, कुछ अच्छी अच्छी चीजें हैं इसमें, कुछ खराब चीजें भी हैं, उसको मत ध्यान देना, ठीक है।
अब देखो, अब क्योंकि मैंने आपसे क्या कहा अभी कि सर जीएसटी जब इंट्रोड्यूस किया गया, अब मैं आपसे क्या कह रहा हूं कि सर हम अभी अभी वैट से जीएसटी में आ रहे हैं, सर्विस टैक्स से जीएसटी में आ रहे हैं, एक टैक्स को छोड़कर, एक सिस्टम को, टैक्स के सिस्टम को छोड़कर नए सिस्टम में आ रहे हैं, सारे पर्सन्स इसमें आएंगे जितने भी हमारे बिजनेसमैन है, ठीक है ना। तो उन जब ये ट्रांजिशन हो रही है तो गवर्नमेंट को लॉस तो होगा रिवेन्यू का, है ना, क्योंकि यहां से निकलेंगे वहां हो सकता है ना आए, उस बीच में कुछ टैक्स इवेजन हो जाए बीच में, समझ रहे हो इस बात को। तो गवर्नमेंट ने इस चीज से बचने के लिए, या आप कह सकते हो कि इसको सपोर्ट करने के लिए कि हमें जो टैक्स का नुकसान होगा, क्योंकि गवर्नमेंट की मेन सोर्स ऑफ इनकम क्या है, टैक्स है, है ना, तो इसको गवर्नमेंट ने कॉम्पनसेट करने के लिए गवर्नमेंट ने एक सेस लगा दिया। सेस क्या होता है? टैक्स पे लगने वाला टैक्स। आपने हेल्थ एंड एजुकेशन सेस देखा है, कृषि कल्याण सेस देखा है, सरचार्ज देखा है, वो क्या है? टैक्स पे लगने वाला टैक्स, है ना। तो इसी तरीके से गवर्नमेंट ने जीएसटी में भी सेस इंट्रोड्यूस किया, जिसका नाम दिया सरकार ने क्या? कॉम्पनसेशन सेस। और किस चीज से कॉम्पनसेशन दिया जा रहा है यहाँ पर? सरकार अपने आप को यहाँ पर कॉम्पनसेट कर रही है रिवेन्यू के लॉस से बचने के लिए। अब गवर्नमेंट ने कहा यार ठीक है कॉम्पनसेशन सेस तो लगा देंगे, लेकिन अगर हमने टैक्स पे टैक्स लगा दिया तो वैसे ही पब्लिक परेशान होगी, क्योंकि नया टैक्स स्लैब आ रहा है, नई चीजें सिस्टम आ रहा है। तो गवर्नमेंट ने कहा सब पे नहीं लगाते हैं, ऐसा करते हैं यहां पर उन आइटम्स पे लगाते हैं जिन पे हर कोई मतलब नहीं जाता, जैसे कि लग्जीरियस आइटम, महंगी घड़ियां, महंगी गाड़ियां हर कोई नहीं खरीदता, है ना। और कुछ ऐसे आइटम्स पे जिनको हम डीमेरिट करना चाहते हैं, पान मसाला, टोबैको, एरिटेड वाटर्स, क्योंकि सेहत के लिए हानिकारक है, है ना। तो गवर्नमेंट ने कहा इन चीजों पर हम एक्स्ट्रा टैक्स लगाकर अपने आप को थोड़ा सा कॉम्पनसेट कर सकते हैं। समझ में आती है बात की नहीं आती है बताओ वहां पर। तो देखो अब जरा पढ़ लेते हैं, जरा डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, एग्जाम में पूछ सकते हैं, ठीक है ना, और क्या बोलते हैं आपका एमसीक्यू आ सकता है। A GST compensation cess at specified rate has been imposed, rate याद करने की जरूरत नहीं है, under the Goods and Service Tax Compensation to State Cess Act 2017 on the specified luxurious item or demerit goods. Luxurious item पर और demerit goods पर, demerit goods जिसको गवर्नमेंट प्रमोट नहीं करना चाहती, जैसे कि जुबा केसरी वाला, ये tobacco, aerated water, motor cars, etc., computed on a value of taxable supply. Compensation cess is levied on intrastate supplies and interstate supplies with a view to provide for compensation to the state for the loss of revenue arising on account of implementation of GST. हाँ जी, यहाँ तक क्लियर है सभी को? तो आ, सक्की जी, अल्कोहल पर जीएसटी नहीं लगता, ठीक है ना। चलो आगे चले, आगे चले। आपका देखो जो पहला चैप्टर है, अब इस चैप्टर को करने के बाद आप बुक में से एक बार देख लेना, मोटी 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 बातें आपको मिल जाएंगी, ठीक है ना। चलो अब मैं आपको जरा, अब हमारे पास देखो सर जो इंपोर्ट ड्यूटी या एक्सपोर्ट ड्यूटी पे करते हैं वो किसको मिलती है, वहां पर भी स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ही जाती है, ठीक है, वो आप एक्साइज में पढ़ोगे।
हाँ, गवर्नमेंट बंद क्यों नहीं करती? गवर्नमेंट को टैक्स मिलता है ना बहुत ज्यादा, बहुत सारे फार्मर्स टोबैको की खेती करते हैं, उनका लाइवलीहुड उस पर है, बहुत बड़ी इंडस्ट्री है ये, आसान काम नहीं है। जब पैसे आ रहे हो ना कहीं से, अचानक से उसको बंद करने की बात आ जाए तो कोई नहीं कर पाता, ठीक है ना, इसीलिए, ठीक है, क्योंकि गवर्नमेंट अगर टैक्स नहीं लेगी तो गवर्नमेंट क्या करेगी फिर, ठीक है ना। चलो अब दो छोटे छोटे दो तीन कॉन्सेप्ट रह गए हैं, पहला चैप्टर खत्म हो जाएगा, फिर मैं दूसरा चैप्टर स्टार्ट करूंगा Supply under GST, ठीक है, जो कि मेन चैप्टर होगा हमारा। ये बेसिक चल रहा है अभी तक, कोई टेक्निकल है नहीं इसमें। What is GSTN and its role in the GST regime. GSTN क्या है? Goods and service tax network इसका पूरा नाम है। सेक्शन 8 आपकी ये एक कंपनी है, ठीक है, non profit non government organisation, जिसका काम गवर्नमेंट को आईटी सपोर्ट प्रोवाइड करना है। क्या है? आईटी सपोर्ट, ठीक है ना। क्यों आईटी सपोर्ट प्रोवाइड करना है सर? भाई जितने भी सप्लायर्स हैं, जितने भी बिजनेसमैन हैं, वो अपने आप को रजिस्टर करेंगे जीएसटी पे। तो कहां करेंगे? एक पोर्टल बना दिया, वो पोर्टल कौन मैनेज करेगा? ये मैनेज करेगा। अब ये अपनी सर्विसेज इसको दे रहे हैं, जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, स्टेक होल्डर्स जब शब्द यूज करता हूं तो whosoever concern with that particular service, जैसे कि स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट, हम जैसे आम जैसे लोग जो बिजनेस में कर रहे हैं, ठीक है ना, जिन्हें भी गुड्स एंड सर्विस टैक्स की पेमेंट करनी है या कुछ क्रेडिट लेना है, कुछ भी काम करना है, तो उसे सपोर्ट की जरूरत है, है ना। तो जीएसटीएन देखिए वो सपोर्ट सिस्टम प्रोवाइड कर रहा है। क्लियर है बात? <coughs> क्लियर है बात? बताओ, जीएसटीएन का मतलब समझ में आ गया, ठीक है ना। तो भाई यही बातें लिखी हैं, बस मैं आपके साथ रीड करता हुआ और समझाता हुआ चलूंगा, ठीक है ना, ज्यादा नहीं है, कुछ थ्योरी है तो प्लीज थोड़ा सा बर्दाश्त कर लेना, ठीक है। तो ये पूरा नाम इसका, ठीक जी। अभी मैं आपको ना ऐसा करता हूँ, दिखा भी दूंगा कि ये दिखता कैसा है, तो थोड़ा सा और अच्छा लगेगा, है ना, गूगल पे जाके दिखा दूंगा, ठीक है। A special purpose vehicle, a company incorporated under section 8 of the Company Act 2013 called GSTN has been set up to cater the need of GST, ठीक जी। The GSTN provide the shared IT infrastructure and services. देखो शेयर्ड का मतलब क्या है कि इसे बहुत सारे लोग शेयर कर रहे हैं, है ना। कौन कौन शेयर कर रहा है? केंद्र सरकार, राज्य सरकार, जितने भी आपके टैक्स पेयर्स हैं और बाकी के अदर शेयर होल्डर्स, ठीक है ना। और ये गवर्नमेंट ने क्यों इंट्रोड्यूस किया था? क्योंकि गवर्नमेंट को भाई जीएसटी इंप्लीमेंट करना था। अब जो हमारा इस पे जीएसटी का कॉमन पोर्टल है उसका ये वेब एड्रेस है, ठीक है ना। इस पर जाकर आप registration, payment of tax, tax invoice की अपलोडेशन, अपलोड करना, रिटर्न फाइल करना, ई वे बिल जनरेट करना, ये सारे काम आप इस पे कर सकते हो, जीएसटी से रिलेटेड जितने काम है, ठीक है ना। अब वेबसाइट मैनेज बाय जीएसटीएन, देखो मैनेज कौन कर रहा है? GSTN has been set up by the government to establish a uniform interface for the tax payer and on a shared IT infrastructure between the centre and state. केंद्र सरकार भी शेयर करती है, राज्य सरकार भी शेयर करती है और बाकी की आम जनता भी शेयर करती है, ठीक है ना।
कैसे आप इसको एक्सेस कर सकते हो? इंटरनेट के थ्रू कर सकते हो, ठीक है ना। टैक्स पेयर जितने हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट, टैक्स एडवोकेट्स, भाई चार्टर्ड अकाउंटेंट क्यों करेंगे भाई, वही तो काम करेंगे। आप अभी मेरे साथ आने वाले कुछ समय में एक कॉन्सेप्ट पढ़ोगे जीएसटी प्रैक्टिशनर, वो कौन बन सकता है? चार्टर्ड अकाउंटेंट बन सकता है, आप भी बन सकते हो, कॉस्ट अकाउंटेंट बन सकता है, है ना। तो उन लोगों की भी जरूरत है, तो उनको भी देखो गवर्नमेंट यहाँ पर एक सपोर्ट सिस्टम प्रोवाइड कर रही है थ्रू जीएसटी। किसके थ्रू कर रही है गवर्नमेंट? गवर्नमेंट ने ये कंपनी बना दी और वो क्या कर रही है, वो ये मैनेज कर रही है सारा काम, ठीक है ना। And internet by tax official etcetera, भाई टैक्स डिपार्टमेंट के जो ऑफिशियल्स हैं, जो पर्सन हैं, ऑफिसर्स हैं, ठीक है जी। One single common portal for all GST related services. समझ में आती है बात इतनी? A common GST system provide linkage to all state, union territory, commercial tax department, central tax authorities, taxpayer, bank and other stakeholder. जितने भी आपके बैंक्स हैं वो भी यूज करते हैं। तो सबके लिए एक कॉमन एक प्लेटफॉर्म किसने बनाया? जीएसटी ने बनाया। जीएसटी को किसने बनाया? सरकार ने बनाया। तो जीएसटी सबको सर्विसेज दे रहा है कि नहीं दे रहा अपनी? तो primarily GST provide three front end services to the tax payer, namely registration, payment, return filing. जो तीन मुख्य काम है वहां पर, ये क्या है? एक आपका रजिस्ट्रेशन करना, ठीक जी, एक आपका टैक्स की पेमेंट करना और तीसरा रिटर्न भरना। रजिस्ट्रेशन करोगे अपने आप को एग्जिस्टेंस में ले आओगे, पेमेंट करोगे सरकार को टैक्स कलेक्ट होगा, रिटर्न भरोगे गवर्नमेंट को पता लगेगा कितनी सेल करी, कितनी परचेजेस करी, वो सारा डेटा रिटर्न के अंदर होता है, रिटर्न चैप्टर में पढ़ेंगे। तो समझ में आ गया जीएसटी क्या होता है। आगे चले <clears throat> आगे चले <clears throat> जीएसटी के फंक्शंस के ऊपर बात कर लें थोड़ी सी। देखो ये जो मैं आपको बता रहा हूं इस पर तीन से चार नंबर का और तक पूछ लेता है, कई बार दो से तीन नंबर का भी पूछ लेता है नोट, ठीक है। तो इसीलिए बता रहा हूं, तो बोर मत होना प्लीज कि सर क्या थ्योरी पढ़ाने लग गए हो। वैसे तो ज्यादातर चीजें थ्योरी है इसके अंदर हमारी, ठीक है, लेकिन प्रैक्टिकल भी आएंगे, ठीक है, प्रैक्टिकल भी आएंगे। हाँ ये आप ये आपकी परफेक्ट रिवीजन बुक के अंदर अवेलेबल है, ये मैंने आपके स्टडी मटेरियल से लिया है, वहां पर भी अवेलेबल है, ठीक है। और ये नोट्स मैं आपको अवेलेबल भी करा दूंगा, ठीक है जी। आपके स्टडी मटेरियल में एक एक बात लिखिए, आज चैप्टर वन उठाना और खोल के देख लेना, उसके अंदर कोई ऐसी बात दिखे जो नहीं पढ़ाई तो मुझे बताना आके, ठीक जी। सारी चीजें जो है वहां पर मेन आपके सिलेबस से रिलेटेड हमने कवर कर लिए हैं, ठीक जी। तो फंक्शंस क्या है? रजिस्ट्रेशन की फैसिलिटी प्रोवाइड करना, forwarding the return to the central state authority. आप रिटर्न फाइल करते हो तो सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट की अथॉरिटीज हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट की अथॉरिटी कौन है? हमने पढ़ा इनकम टैक्स में सीबीडीटी, यहां पर CBIC. Computation and settlement of IGST, मैंने आपको बताया था भी, एक एग्जांपल दिया कि कैसे आईजीएसटी की पेमेंट करी थी और उससे हमने सीजीएसटी और एसजीएसटी के अंदर पेमेंट करी, कैसे यूटिलाइजेशन हुआ। तो ये सब कहां से हो रहा है? इसी सिस्टम के थ्रू हो रहा है। Matching of tax payment details with banking network. आप पेमेंट करोगे टैक्स की तो पेमेंट करोगे कहां से करोगे? खाते से करोगे। खाता कहां होगा? बैंक में होगा। तो बैंकिंग का नेटवर्क और इसका नेटवर्क आपस में काम करे इंटीग्रेटेड होकर, ये कैसे होगा? CBI, central board of indirect taxes and custom, ठीक है जी। तो ये फैसिलिटी कौन दे रहा है? ये जीएसटी प्रोवाइड कर रहा है। तो जीएसटी के फंक्शन में, जीएसटी के फंक्शन में ये भी आ गया, ठीक है जी। वेरियस आपकी रिपोर्ट्स बनती हैं, कैसे बनती हैं ये इस पॉइंट को मैं भी आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूं कि कैसे एमआईएस रिपोर्ट वहां पर दिखाई जाती है, ठीक है ना, सेंट्रल की और स्टेट की, ठीक है ना। एनालिसिस प्रोवाइड होता है टैक्स पेयर के प्रोफाइल का, आप जब देखोगे वहां पर अपना प्रोफाइल तो आपको पता लग जाएगा कि कितना हर महीने, क्योंकि जीएसटी में जो रिटर्न है वो मंथली भी जाती है, ठीक है ना, तो मंथली कितना टैक्स पे करा, कितनी आउटवर्ड सप्लाईज है, कितनी इनवर्ड सप्लाईज है, कितना क्रेडिट है, इन सब चीजों की इंफॉर्मेशन आपको मंथली इंफॉर्मेशन शीट कह सकते हो आप इसे, ठीक है जी। MIS running the matching engine for matching reversal reclaim of input tax बताया तो monthly information system, monthly information sheet, बहुत सारी रिपोर्ट्स बनती है ना, तो वो शीट पर मंथली इंफॉर्मेशन आपके पास आती है, ठीक है, क्लियर है। इसके साथ साथ देखो मैचिंग इंजन का क्या मतलब है, कितना क्रेडिट किस में है, सीजीएसटी में है, एसजीएसटी में है, आईजीएसटी में है, यूटीजीएसटी में, इसके अगेंस्ट कितनी लाइबिलिटी है, इसका मैच लिखो, ठीक है जी। इसका मतलब क्या होता है लिख लो, क्लियर यहां तक, यहां तक क्लियर है, ठीक है। अब सेकंड पैराग्राफ में जो बात बताई गई उसके अंदर बहुत वाइड कॉन्सेप्ट है, कस्टम के अंदर ना बहुत आउटसाइड इंडिया से जो चीजें आ रही है उसको भी रखा गया हुआ है, ठीक है ना, ठीक है। मंथली इंफॉर्मेशन शीट, ठीक है जी, इसलिए उसे सबसम नहीं किया गया, ठीक है ना। तो इसके साथ साथ देखो, however it is important to note that common GST electronic portal and furnishing electronic way bill के लिए एक अलग से पोर्टल इलेक्ट्रॉनिक ई वे बिल होता है, जो आप टैक्स इनवॉइस चैप्टर में पढ़ोगे, जब गुड्स की मूवमेंट होती है एक जगह से दूसरी जगह पर, ठीक है ना, और जब गुड्स की वैल्यू पचास हजार से ज्यादा होती है तो एक आपको मूवमेंट के लिए एक इंफॉर्मेशन अपलोड करनी होती है वेबसाइट पर जाकर, और वहां से एक आपके पास डॉक्यूमेंट आता है, इसको ई वे बिल कहते हैं, ठीक है। रिवर्सल का क्या मतलब है, रिवर्सल आप आईटीसी चैप्टर में पढ़ोगे, रिवर्सल और रिक्लेम शब्द, ये दोनों जो शब्द है ना, रिवर्सल और रिक्लेम, ये आईटीसी चैप्टर में आप पढ़ोगे डिटेल में। क्रेडिट मेरे को मिल रहा है, जो मैंने अपनी इनवर्ड सप्लाई दी ली, उसमें मैंने टैक्स पे किया था, उसका मैं क्रेडिट लूंगा। तो कई बार जो मैंने क्रेडिट ले लिया है गवर्नमेंट वो वापस ले लेती है मेरे से, गवर्नमेंट कहती है अच्छा क्रेडिट ले लिया तुमने, वापस करो, तुमने गलत काम किया। ये अब वो क्या गलत काम किए या क्या ऐसा हुआ कि जिसकी वजह से वो रिवर्सल हो गया, वो हम आगे बढ़ेंगे। रिक्लेम, मैंने कुछ गलती करी थी जिसकी वजह से गवर्नमेंट ने जो मैंने क्रेडिट लिया था वो वापस ले लिया तो रिवर्स हो गया। अब मैंने वो गलती ठीक कर दी तो जो क्रेडिट गवर्नमेंट ने वापस ले लिया था मेरे को वापस दे रही है, उसे कहते हैं रिक्लेम कर लेना। तो ये आईटीसी चैप्टर में पढ़ेंगे अभी, ठीक है, कि रिवर्सल क्या होता है, रिक्लेम क्या होता है। ठीक जी, चलो अब मैं आपको जरा दिखा दूं जीएसटी पोर्टल आपको, अगर मन में हो आप लोगों के देखने की इच्छा कि सर होता क्या है, जरा दिखा दो, देखना चाहोगे? चलो सब देखना चाहते हैं। दिखाई दे रहा है सबको? दिखाई दे रहा है सबको? जल्दी से यस नो करो फटाफट। देखो बोर मत होना प्लीज, बोर तो नहीं हो रहे भाई, <clears throat> थक तो नहीं गए? यस सर बोर हो गया, मजा नहीं आ रहा बिल्कुल, बंद करो क्लास। देखो ये रहा आपका goods and service tax portal. हाँ ई फाइलिंग सिखा देना, बहुत चालू मत बनो, वो नहीं सिखाऊंगा। <laughs> देखो ये आपका होम पेज है, इसमें गवर्नमेंट ने सर्विसेज दी हैं, आप सर्विसेज पे करोगे। अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो तो रजिस्ट्रेशन पर आए, न्यू रजिस्ट्रेशन, आपकी एप्लीकेशन कहाँ पर है, किस तरीके से। अगर आप टैक्स की पेमेंट करना चाहते हो तो देखो चालान क्रिएट करते हो, ठीक है जी, फिर उसके थ्रू टैक्स की पेमेंट होती है। अदर सर्विसेज इसके अंदर एचएसएन कोड के बारे में जानना चाहते हो, ठीक है ना, ये सारी सर्विसेज आपकी जीएसटी लॉ के बारे में आप जानना चाहते हो, इसी पोर्टल से होता है सब कुछ, इसी पोर्टल से होता है, ठीक है ना। कुछ डाउनलोड करना है, ठीक है ना, ये देखो आपकी रिटर्न्स वगैरह के बारे में आता है। आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बन जाते हो, आप जीएसटी प्रैक्टिशनर बनना चाहते हो तो देखो यहाँ पर आके रजिस्टर करोगे अपने आप को, ठीक है। आप एक सप्लायर हो, आप चाहते हो कि कोई जीएसटी प्रैक्टिशनर आप अपॉइंट कर लो जो आपके बिहाफ पे काम करे, तो यहाँ पर आप फाइंड करोगे टैक्स पेयर को, ठीक है जी। ये आपकी जीएसटी फाइलिंग की डेट आ रही है, ये आपका जीएसटी पोर्टल है, ये जीएसटी का पोर्टल नहीं है, ये जीएसटी का पोर्टल है, ठीक है। ई इनवॉइसिंग करनी है आपको तो ई इनवॉइसिंग के लिए आपको इनवॉइस अपलोड करने होते हैं, तो वो यहाँ पर आके आप अपलोड कर सकते हो। समझ में आ गई बात? इस तरीके से ये ओपन होता है, ठीक है। ये देखो इस तरीके से ये ई इनवॉइसिंग का सिस्टम है, ठीक है ना। इस पर आप अपने इनवॉइस अपलोड करते हो तो वहां से एक इनवॉइस रेफरेंस नंबर उसके ऊपर आता है, फिर वो इनवॉइस आपका वैलिड बनता है, वरना इनवॉइस वैलिड नहीं रहता, ठीक जी। अब मैं आपको जीएसटीएन भी दिखा दूं, goods and service tax network, तो वो भी दिखा देता हूं। ये देखो, ये दिखाई दे रहा है सबको, ये है हमारा goods and service tax network जो अपनी सर्विसेज दे रहा है सबको, ठीक है ना। और इसी के थ्रू वो जीएसटी पोर्टल जो मैंने आपको अभी दिखाया था वो रन होता है। समझ में आ रहा है सबको? अब इसके अंदर ये देखो यहाँ पर गवर्नमेंट के क्या क्या प्रोजेक्ट हैं, जीएसटी का ई वे बिल मैंने आपको बताया, ई इनवॉइसिंग के लिए, और देखो 1.39 करोड़ रजिस्टर्ड टैक्स पेयर आज की डेट में है। टोटल रिटर्न अभी तक कितनी फाइल हुई है इस पीरियड में, देखो 31 मार्च तक तो बता दिया 107.95 करोड़। ई वे बिल कितने जनरेट हुए, 353.53 करोड़, ठीक है ना। Highest return transaction in a day कितनी गई है, एक दिन में कितनी रिटर्न फाइल करेगी सबसे ज्यादा, ठीक है ना। पेमेंट थ्रू पोर्टल कितनी पेमेंट हुई, सब ये देखो इन्फॉर्मेशन आ रही है। तो मैंने कहा ना कि गवर्नमेंट को देखो डेटा मिल रहा है, एमआईएस बन रही नहीं बन रही, अब इसके अंदर जाओगे आप तो पता लग जाएगा कि कहां पर कितनी चीजें, तो ये बात बताई गई। जब रजिस्ट्रेशन चैप्टर कराऊंगा थोड़ा सा और डिटेल में दिखा दूंगा, ठीक है। तो थ्योरी के साथ साथ मैंने दिखा भी दिया कि जीएसटी क्या है, जीएसटी पोर्टल क्या है, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि थोड़ा सा फ्रूटफुल रहा होगा ये। चलो।
तो हम्म ठीक है, तो देखो यहां तक ना हमारा पहला चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। यहां तक हमारा पहला चैप्टर जो बेसिक इंट्रोडक्शन वाला था वो खत्म हो जाता है। अब जो है वो मेन टॉपिक शुरू होगा। अभी तक तो आप मजे ले रहे थे बस, ठीक है ना। अब हमारा मेन चैप्टर शुरू होता है जहां से एग्जाम में क्वेश्चंस जो है वो मेन डिस्क्रिप्टिव उठकर आते हैं, और वो चैप्टर है हमारा Supply under GST, जो कि हमारा पहला चैप्टर है। Supply पहला चैप्टर, मेन चैप्टर, जहां से क्वेश्चन आपके एग्जाम में जो है डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में और प्रैक्टिकल फॉर्म में आते हैं, ठीक है। ये है हमारा चैप्टर पहला, supply under GST. Section seven आप इसके अंदर पढ़ने वाले हो मेन। इसके बाद सेक्शन नाइन है एक जो आप इसमें मेन पढ़ने वाले हो, ठीक है। अब इस चैप्टर में क्या क्या चीज है मैं बेसिक वो बता रहा हूँ, फिर हम चैप्टर की तरफ आगे प्रोसीड करेंगे, ठीक है। भाई Supply, Supply का क्या मतलब है, Supply के अंदर क्या क्या चीजें आती हैं, कब कहेंगे कि Supply हुई है, क्योंकि जब Supply होगी तभी जीएसटी अराइज होगा, अगर Supply ही नहीं है तो जीएसटी नहीं है। जैसे कि कैपिटल असेट गेन चैप्टर में हम क्या पढ़ते हैं कि अगर कोई असेट कैपिटल असेट ही नहीं है तो फिर वो कैपिटल गेन में टैक्सेबल ही नहीं होगी, है ना। तो ऐसे ही यहां पर अगर कोई ट्रांजेक्शन Supply ही नहीं है तो गवर्नमेंट कहती है उस पर जीएसटी भी नहीं लगेगा। कितने नंबर का क्वेश्चन आ सकता है Supply चैप्टर में से? तो यहां से ना चार से लेके पांच नंबर तक का आपसे वो इजीली पूछ सकता है डिस्क्रिप्टिव, ठीक। देखो एमसीक्यू तो वो कितना भी डाल सकता है, दो नंबर तीन नंबर का, डिस्क्रिप्टिव चार से पांच के बीच में आ सकता है, ठीक है। इससे ज्यादा भी पूछ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, छह नंबर का पूछ ले कहीं, ठीक है ना, सात नंबर तक मैक्सिमम जा सकता है, लेकिन अभी तक गया नहीं है। तो Supply under GST की बात कर रहे हैं। Supply आपके मैं बता रहा था कि इसमें क्या क्या हो सकता है सर, Supply गुड्स की भी हो सकती है, Supply सर्विसेज की भी हो सकती है, ठीक है। Supply कौन करता है? सप्लायर करता है। तो सप्लायर सप्लाइजेस करेगा, तो सप्लाइजेस का क्या मतलब है, तो एक एक करके हम सारी बातें डिटेल में समझते हैं। अच्छा, इसके अंदर आप ना मेरे साथ जो चीजें पढ़ने वाले हो उसमें <coughs> वन, टू और थ्री, ये तीन स्केड्यूल मेन पढ़ोगे। सेक्शन सेवन के अंदर डेफिनेशन पढ़ोगे, ठीक है। स्केड्यूल वन आपका बताता है कि कब बिना कंसिडरेशन के की गई एक्टिविटीज को Supply मानेंगे। स्केड्यूल टू बताता है कि किस एक्टिविटी को Supply ऑफ गुड्स मानना है, किसको Supply ऑफ सर्विस मानना है। स्केड्यूल थ्री बताता है कि कौन कौन सी ऐसे आइटम्स है जिन्हें Supply नहीं मानना, ठीक है, मेन है। इसके बाद हम कॉम्पोजिट Supply और मिक्स Supply भी पढ़ेंगे कि जीएसटी में जो Supply है उसको दो तरीके से बांटा जाता है कि एक होती है कॉम्पोजिट Supply, एक होती है मिक्स्ड Supply. क्या होती है, कैसे होती है, थोड़ी देर में आप मेरे साथ देखने वाले हैं, ठीक है। अच्छा भाई, ब्लॉकेज तो नहीं हो रही दिमाग में?
नहीं नहीं नहीं, देखो आप, हमारे पास दो बुकें हैं, एक है हमारी परफेक्ट रिवीजन बुक, एक है हमारी परफेक्ट प्रैक्टिस बुक, ठीक है जी। परफेक्ट रिवीजन बुक के अंदर ना कॉन्सेप्ट है कंसाइज वे में, ठीक जी, और परफेक्ट प्रैक्टिस बुक के अंदर हमारे क्वेश्चंस हैं सिर्फ, जीएसटी में क्वेश्चंस प्लस आंसर दोनों हैं, ठीक है। तो आपके पास I think perfect practice book होगी अगर सिर्फ उसमें क्वेश्चन है। चलो आ जाओ वापस जरा मेरे साथ। अब हम बात कर रहे हैं सर Supply का मतलब और उसके स्कोप के बारे में, उसका अर्थ क्या है और उसका एरिया क्या है, स्कोप ऑफ एरिया, ठीक। तो सेक्शन 7 है देखिए, जो कि Supply की डेफिनेशन देता है। और ध्यान रखना, जितनी बार भी मैं सेक्शन वर्ड यूज करूंगा यहां पर, मैं बात करूंगा सीजीएसटी एक्ट 2017 की, ठीक है। सेक्शन का मतलब सीजीएसटी एक्ट 2017 रहेगा। आप हमेशा अपने आंसर्स में इसी तरीके का लिखिएगा, as per the provisions of CGST act 2017, under the light of the provisions of CGST act 2017, under the purview of the provisions of CGST act 2017। Section याद करने हैं, कोशिश करो याद हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं याद होते तो इंटर पे माफी है, फाइनल में माफी नहीं है। वहां पे आपसे उम्मीद की जाती है कि आप सेक्शन लिखो, ठीक है, ठीक है। तो इंटर पे आप इतनी लिबर्टी ले सकते हो, लेकिन मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा पर्सनली, पर्सनली ये मत बोलना कि किसी और ने बोला था मत याद करो, ये मेरी ऐसी इच्छा है कि कोशिश करना कि कुछ कुछ सेक्शन याद हो जाए, और मैं कोशिश करूंगा कि हमारा सेशन खत्म होने तक दो चार सेक्शन आपको याद करा दूं, ठीक है ना। कुछ सेक्शन तो याद करा ही दूंगा, घबराओ मत। सेक्शन 7 Supply, देखो Supply कब कोई ट्रांजेक्शन Supply मानी जाएगी, तो कहा तीन बातें होनी चाहिए। अगर ये तीनों बातें होंगी तो हम कहेंगे कि ये ट्रांजैक्शन Supply की कैटेगरी में आती है, इसे Supply ट्रीट किया जाएगा, and if that will that consider as a supply then GST will be applicable on that. समझ में आती है बात? अब वो कौन सी तीन बातें हैं? नंबर एक, Supply जो है सर वस्तुओं की हो या सेवाओं की हो, it should be goods और services. Anything other than the goods and services will not attract GST, like money, securities, because monies will not be considered under the definition of goods. Securities will not covered under the definition of goods. Therefore, GST will not be applicable on that. It is outside the purview of GST. Is that clear or not? ठीक। सेकंड बात, पहली बात क्या थी सर? गुड्स और सर्विसेज होनी चाहिए। दूसरी बात, supply should be made for consideration. Then what is the meaning of consideration here? Consideration means something in return. You are paying fees, we are providing online education. So fees is consideration for ourselves and online classes is consideration for you guys. तो कंसिडरेशन का होना, जी हाँ बिल्कुल सही कहा आपने, क्विड प्रो क्यू इन फाउंडेशन से पढ़ते आ रहे हैं ना, तो there must be a consideration. अभी मैं कंसिडरेशन शब्द को और अच्छे से एक्सप्लेन भी करूंगा, ठीक है, ठीक है। थर्ड चीज and most important, last but not the least but most important, supply should be made in the course and for furtherance of business. आप जो Supply कर रहे हो यो बिजनेस में कर रहे हो या फर्दरेंस ऑफ बिजनेस में कर रहे हो। अब सवाल यहां पर यह उठा कि फर्दरेंस ऑफ बिजनेस का मतलब क्या है, उठा कि नहीं उठा?
फर्दरेंस शब्द का अर्थ क्या है? इसका अर्थ है बिजनेस को बढ़ाने के लिए कर रहे हो, बिजनेस में कर रहे हो, ठीक है ना, in the course of business या प्रोफेशन हो सकता है, या फिर फर्दरेंस ऑफ बिजनेस और प्रोफेशन हो सकता है। मतलब आप अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए कर रहे हो, बढ़ाने के लिए कर रहे हो, ताकि आपका बिजनेस आगे बढ़े। और तो तीन बातें अगर ये हैं तो आप कहोगे कि ये Supply है। तो Supply should be goods और सर्विसेज, थके नहीं है सर, अच्छी बात है। Supply should be made for a consideration and supply should be made in the course और furtherance of business. Simple, very simple. कोई दिक्कत यहां तक किसी को? आगे चलूं। अब इसके अंदर जो बातें आई है ना, तीन बातें आई हैं, गुड्स और सर्विसेज, कंसिडरेशन और बिजनेस। इन तीन बातों को हम समझते हैं, इन तीन बातों को समझते हैं। गुड्स का क्या मतलब है? Every kind of movable property, हर वो मूवेबल प्रॉपर्टी मतलब जो मूव कर सकती है, लेकिन इसमें मनी नहीं है, सिक्योरिटीज नहीं है। भाई मनी और सिक्योरिटी मूव कर सकती है, लेकिन स्पेसिफिकली मनी और सिक्योरिटी को हटा के रखा है, ठीक है। लेकिन एक्शनेबल क्लेम्स इसके अंदर आते हैं। ग्रोइंग क्रॉप्स, उगती हुई फसल, देखो जैसे मैंने फोटो लगाई एक अच्छी सी आप लोगों के लिए, जमीन पे देखो घास, things attach to और फॉर्मिंग पार्ट ऑफ लैंड, घास तक को नहीं छोड़ा गवर्नमेंट ने, जो भी चीज जमीन से अटैच है, which are agreed to be served before supply under a contract of supply. यहां पर सवाल ये उठा है एक्शनेबल क्लेम्स क्या होते हैं, ठीक है। पहले गुड्स की मतलब समझ लेते हैं, फिर एक्शनेबल क्लेम्स पर भी आते हैं। तो देखो हर मूवेबल आइटम, ठीक है, मनी और सिक्योरिटी को छोड़कर, इसके साथ साथ इसमें क्या क्या इंक्लूड किया गया, एक्शनेबल क्लेम्स, ग्रोइंग क्रॉप्स, उगती हुई फसल, घास, और जो थिंग्स अटैच हैं या forming part of land which are agreed, जो आप एग्री कर जाते हो कि आप Supply करोगे कॉन्ट्रैक्ट ऑफ Supply के अंदर, ठीक है। अब सवाल ये उठा कि सर एक्शनेबल क्लेम्स क्या होते हैं? हिंदी में अगर मैं इसको अनुवाद करूं तो इसका मतलब होता है दावा करने योग्य। सर दावा करने योग्य मतलब क्या? आपने बैंक से लोन लिया, आपने बैंक से लोन लिया तो क्या बैंक आपसे दावा कर सकता है कि लोन वापस करो? बताओ मुझे, कर सकता है कि नहीं कर सकता? आपने किसी को बिल्स ऑफ एक्सचेंज इशू करा, बीआरएस आपने करा, पढ़ा ही नहीं पढ़ा, तो वो आपसे कहेगा ना कि भाई पैसा दो, तो ये सब क्या है? ये एक्शनेबल क्लेम्स हैं, दावा कर सकते हो आप इनका। अनसिक्योर्ड लोन्स होते हैं जैसे कि आपके, है ना भाई, सिक्योर्ड लोन में तो पता है कि इसके अगेंस्ट में ये प्रॉपर्टी सिक्योर है, बेच के ले लूंगा, नहीं देगा तो गला पे चढ़ जाऊंगा इसके, मैं लूट लेंगे तो मैं दोगे नहीं तो, है ना, तुम्हारी जमीन बेच देंगे, गिरवी रखी है तुमने। अनसिक्योर्ड में मतलब सिक्योरिटी नहीं है, लेकिन अगर अनसिक्योर्ड है तो क्या इसका मतलब मैं दावा नहीं कर सकता कि मेरा लोन वापस कर दो आपने जो मेरे से लिया है? कर सकता हूं ना। तो वही बात यहां बताई गई। एक्शनेबल क्लेम्स आपके आते हैं।
ठीक है। नेक्स्ट, सर्विसेज का मतलब क्या है? हाँ जी, सर्विसेज का means anything other than goods, money and security, but includes activity relating to use of money or in con conversion by cash or any other mode from one form currency or denomination to another form currency or denomination for which a separate consideration is charged. Services का मतलब गुड्स के अलावा बाकी सभी चीजें आ गई, लेकिन सर जो नीचे इन्होंने बात लिखी है वो समझ में नहीं आई, है ना। यहाँ पे क्या कह रहे हैं, आपके पास रुपीज है, रुपीज को कन्वर्ट करवा रहे हो डॉलर में, डॉलर को कन्वर्ट करवा रहे हो रुपीज में, रूबल में, पाउंड में, दिनार में, दिरहम में, किसी में। तो ये जो काम कर रहा है व्यक्ति कन्वर्जन का, ये सेवाएं दे रहा है। करेंसी एक्सचेंज हो रही है उसको नहीं कह रहे गवर्नमेंट सर्विस, जो वो बदलने की सेवा दे रहा है वो सर्विस है। समझ में आता है? बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, गुड्स की डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है बस, ठीक है। चलो आगे चलें। हाँ, बहुत सिंपल सिंपल बातें हैं, मैं चाहूँ तो उसे बहुत जल्दी खत्म भी कर सकता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि एक बार बेस आपका डेवलप हो जाए अच्छे से। तो कंसिडरेशन, वैसे तो कंसिडरेशन में से वो पूछता नहीं है, लेकिन फिर भी एमसीक्यू में कहीं पूछ ले आपसे, ठीक है। तो यही बताया गया है कंसिडरेशन का मतलब क्या है। इस चार्ट की मदद से समझने की कोशिश करते हैं कंसिडरेशन, ठीक है। ऊपर इसी चार्ट को यहाँ पर लिखकर दिखाया गया, मैं पढ़ भी दूंगा आपके साथ, ठीक है। तो देखो, कंसिडरेशन पेमेंट इन मनी और अदरवाइज फॉर द Supply. आप मनी में पेमेंट कर रहे हो या अदरवाइज, अदरवाइज में क्या हो सकता है sir? Monetary value of any act, क्या मतलब है इसका? मिस्टर ए मिस्टर बी, या मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूँ। सपोज आपने मुझसे कहा सर जीएसटी की क्लासेस दो, मैंने कहा ठीक है देता हूँ। फीस देने की बारी आई, आपने कहा सर दिवाली आ रही है, हमारी पेंट की शॉप है, ऐसा करो सारा पेंट का सामान हमारी दुकान से ले लो और जितना भी पेंट होगा आपके घर में उसकी Supply हम कर देते हैं। तो आपने क्या करा, उस एक्ट की मॉनेटरी वैल्यू लिखी, जो मैंने सप्लाईज प्रोवाइड करी उसकी मॉनेटरी वैल्यू देखी गई कि कितनी है, और उस वैल्यू के आपने गुड्स दे दिए। तो जो गुड्स आपने मुझे दिए वो भी तो कंसिडरेशन ही है, है ना, है कि नहीं है? तो यही बात यहाँ बताई गई है। या फिर forbearance for the supply, इसका क्या मतलब होता है? काम ना करने के लिए। इसको भी डिटेल में समझेंगे, इसके ऊपर गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली क्लैरिफिकेशन दी है, बहुत डिटेल में मैं इसके ऊपर जाऊंगा अभी आगे, ठीक है ना। अगली क्लास में हो सकता है कि मैं पूरा ये क्लियर कर दूं, ठीक है। बाय रिसिपिएंट और एनी अदर पर्सन, रिसिपिएंट करे या कोई और पर्सन करे। अभी रामचंद्र जी ने एक एग्जाम्पल दिया था, क्या यार तुम्हारा नाम इतना अच्छा है ना, राम जी ने एग्जाम्पल दिया था, क्या एग्जाम्पल दिया था कि सर कर्नाटका में है, सप्लाईज हो रही है किसी दूसरे स्टेट में, जम्मू एंड कश्मीर में गुड्स जा रहे हैं, है ना। तो रिसिपिएंट जम्मू एंड कश्मीर वाला व्यक्ति था, लेकिन कर्नाटका से पेमेंट दिल्ली वाले ने करी कि जम्मू एंड कश्मीर में भेज दो, तो चाहे रिसिपिएंट पेमेंट करे या उसके बिहाफ पे कोई और करे, कंसिडरेशन की परिभाषा में उसे रखा गया, ठीक है। समझ में आती है बात भाई? दिल्ली, जे एंड के और कर्नाटका, है ना। तो पेमेंट किसने करी, कर्नाटका वाले ने। गुड्स किसने रिसीव करी, जे एंड के वाले ने। तो यहाँ पे ये नहीं कहोगे कि यार गुड्स तो इसने रिसीव नहीं करे तो ये जो पेमेंट कर रहा है ये कंसिडरेशन नहीं, नहीं कंसिडरेशन मानी जाएगी, ठीक है ना। या फिर आपने डिपॉजिट दिया, देखो deposit to be considered as a payment, advance वगैरह पेमेंट करते हो नहीं करते हो, डिपॉजिट दे दिया आपने, है ना, तो वो भी है। ओनली डिपॉजिट के केस में, लेकिन क्या बताया गया, only when the supplier applies such deposit as a consideration for the said supply. Supply अगर आपके पास डिपॉजिट आया और सप्लायर कहता है कि, मतलब सप्लायर इस बात को शो करता है अपनी किताबों में कि जो डिपॉजिट आया है, सपोज मिस्टर ए ने मिस्टर बी को सप्लाई करनी है एक लाख रुपए की, ठीक है, मिस्टर ए ने कहा कि सर दस हजार रुपए ये लोग रखो, डिपॉजिट पकड़ो और एडवांस पकड़ो और सप्लाई शुरू करो, ठीक। तो अगर मिस्टर जो सप्लायर है वो दिखाते हैं अपनी किताबों में कि हाँ ये जो डिपॉजिट आया है इस सप्लाई से, तभी से कंसिडरेशन माना जाएगा, क्योंकि उस केस में फिर गवर्नमेंट ने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन पावर दे दी कि अगर सप्लायर नहीं शो करता डिपॉजिट, हो सकता है कोई पुराना पेमेंट करी हो, है ना, तो गवर्नमेंट को कैसे पता होगा। तो गवर्नमेंट ने कहा सप्लायर अगर शो करता है कि डिपॉजिट है तो फिर वो कंसिडरेशन की परिभाषा में आएगा, ठीक है ना। लेकिन कंसिडरेशन के अंदर क्या नहीं आता, अगर आपको केंद्र सरकार या राज्य सरकार से किसी भी प्रकार की कोई सब्सिडी मिली है वो कंसिडरेशन में नहीं आती। इसके अलावा कहीं और से मिले सर, कंसिडरेशन में आती है, ठीक। मतलब वैल्यू ऑफ Supply में उसे ऐड कर दोगे। जब हम चैप्टर करेंगे वैल्यू ऑफ Supply, वहां पर एक सेक्शन आता है सेक्शन पंद्रह, जो बताता है कि सब्सिडी का क्या ट्रीटमेंट होगा, ठीक है। तो subsidy state government central government से मिले कंसिडरेशन का पार्ट नहीं होती, इसके अलावा कहीं और से मिले कंसिडरेशन का पार्ट होती है। बताओ यहां तक समझ में आई कि नहीं आई कहानी? यही बात सर यहाँ पर जरा शब्दों में पिरोई गई है। अब चाहो तो आप रीड कर सकते हो अपने आप, या कहो तो मैं रीड कर दूं। अब जो डेफिनेशन आपके सामने है ये वही जो इनकम टैक्स में आप जगह जगह पढ़ते हो, ठीक है ना, वही सेम है कि पर्सन का क्या मतलब है, पर्सन का क्या मतलब है। जीएसटी में जो भी अमेंडमेंट्स है वो सारी मैं आपको कवर करवाऊंगा, घबराओ मत, ठीक है ना, ठीक है ना। जो आपके एग्जाम के लिए एप्लीकेबल है वो मैं अभी कराता हुआ चलूंगा, नवंबर के लिए कुछ और आएंगी अगर तो वो आपको बता दी जाएंगी, ठीक है। फटाफट से थोड़ी बेसिक बेसिक बातें कर लेते हैं क्योंकि टाइम देखो खत्म हो गया है, ठीक है। तो देखो पर्सन में individual, HUF, company, firm, LLP, association of person, body of individual, whether incorporated or not in India or outside India, any corporation established under central, state, provincial, किसी भी एक्ट में बनी हो, कंपनी एक्ट में बनी हो, body of corporate, cooperative society registered under any law, cooperative society, local authority, central government, state government, trust या कोई भी आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन। हर जगह पढ़ते हुए आ रहे हो आप, ये इनकम टैक्स में पढ़ा, कंपनी एक्ट में पढ़ा, है ना। एनी ट्रेड, आप कोई भी ट्रेड करते हो, कॉमर्स करते हो, मैन्युफैक्चर करते हो, ठीक है ना, प्रोफेशन है आपका, वोकेशन है, एडवेंचर है, वेजर और any other similar activity, whether or not it is for a pecuniary benefit, मतलब आपको उससे कोई पिक्यूनरी बेनिफिट हो रहा है, मतलब मॉनेटरी टर्म्स में बेनिफिट हो रहा है या नहीं। कोई भी ट्रेड हो, कॉमर्स हो, मैन्युफैक्चर हो, प्रोफेशन हो, वेकेशन हो, गवर्नमेंट ने कहा ये सारे जो है वो बिजनेस की डेफिनेशन के अंदर आते हैं। अब जरा एक एग्जांपल देखो इसके ऊपर। ऋषभ बाय अ कार, आपकी स्टडी मैट से लिया, buy a car for his personal use and after a year sell it to a car dealer. Rishabh ने एक गाड़ी खरीदी अपने पर्सनल यूज के लिए और एक साल के बाद गाड़ी के डीलर को बेच दी। बताओ क्या ये बिजनेस है? बताओ क्या ये बिजनेस है? क्या कहेंगे कि ऋषभ ने गाड़ी Supply करी है? नहीं, नहीं। अगर ये बिजनेस के लिए ली होती, ऋषभ ने अपने बिजनेस में यूज कर रहा होता, प्रोफेशन में यूज कर रहा होता, तब क्या होता? तब बताओ आंसर। बिजनेस की एसेट थी, हम उसे बेच रहे थे, बन जाती, बिजनेस मान लिया जाता, Supply मान लिया जाता, ठीक है ना। हाँ, अभी इसको डिटेल में पढ़ेंगे। Sale of car by Rishabh to a car dealer is not a supply under GST Act because said supply is not made by Rishabh in the course or furtherance of business. Rishabh ने ये जो Supply करी है ये बिजनेस में या बिजनेस को फर्दरेंस में नहीं करी, ठीक है जी। एग्जाम्पल क्लियर है, आपके स्टडी मैट से लिया गया, ठीक। एनी एक्टिविटी और ट्रांजैक्शन इन कनेक्शन विद और इंसिडेंटल और एंसिलरी, कोई भी एक्टिविटी या ट्रांजैक्शन जो ऊपर बताई गई चीजें हैं उनसे इंसिडेंटल हो या एंसिलरी हो। इंसिडेंटल मतलब रिलेटेड हो, एंसिलरी मतलब सपोर्टिव हो, ठीक है ना। एनी एक्टिविटी और transaction in the nature whether or not there is a volume, frequency, continuity और रेगुलरिटी ऑफ सच ट्रांजैक्शन, बहुत इंपॉर्टेंट। देखो यहां पर जो थर्ड पॉइंट बताया गया बहुत इंपॉर्टेंट बात बताई गई, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। कह रहे हैं कि एनी एक्टिविटी और transaction in the nature above, जो ऊपर आपको ट्रांजैक्शन और एक्टिविटी बताई उस नेचर की हो, ठीक है ना। अब देखो उसके बाद क्या कहा, whether or not there is a volume, volume है या नहीं है कोई फर्क नहीं पड़ता, फ्रीक्वेंसी है या नहीं फर्क नहीं पड़ता, कॉन्टिन्यूटी है या फर्क नहीं पड़ता, रेगुलरिटी है पता नहीं, मतलब एक बार भी करी बिजनेस मान लेंगे, एक बार भी करी, कॉन्टिन्यूटी है नहीं है, फ्रीक्वेंसी है नहीं है, रेगुलरिटी है नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता सर, हम मानेंगे बिजनेस, और बिजनेस मानेंगे तो जीएसटी ले लेंगे आपसे, क्योंकि वो Supply की डेफिनेशन में आ जाएगा फिर। समझ में आती है बात की नहीं आती? एक बार करी मैंने, जीएसटी मान लेगी गवर्नमेंट, ठीक है। हाँ देखो देखो एग्जांपल देखो, Manikarnika sold her gold old sorry old gold bangles, मतलब पुरानी सोने की चूड़ियां एंड इयररिंग्स टू आभूषण ज्वेलर्स। अच्छा जी, sale of old gold jewellery by an individual to a jeweller will not constitute a supply, the same can not be said in the course or furtherance of business of the individual. अब आप देखो यहाँ पर आपने गोल्ड चेन ज्वेलरी बेची, उसे यहाँ पर गवर्नमेंट Supply नहीं मान रही। याद करो पर्सनल इफेक्ट की डेफिनेशन कहाँ पढ़ी थी आपने मेरे साथ, मतलब मेरे साथ नहीं पढ़ी थी, कहाँ पढ़ी थी आपने, कहाँ पढ़ी थी पर्सनल इफेक्ट की डेफिनेशन, कि कौन कौन से आइटम पर्सनल इफेक्ट में आते हैं कि नहीं आते?
कैपिटल गेन में। तो यहाँ तो कैपिटल गेन लग जाता है ना, तो गवर्नमेंट जीएसटी कैसे ले लेगी, दो, दो एक ही चीज पर दो टैक्स कैसे लगाएंगे, तो ये जीएसटी में आया था। तो आपने देखो यहाँ पर जो बेची है अपनी ज्वेलरी पुरानी, उस पर गवर्नमेंट कह रही है कि उसे हम Supply ट्रीट नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि ये फर्दरेंस ऑफ बिजनेस में नहीं है। Supply ऑफ गुड्स है, गुड्स आपकी ज्वेलरी है मान लिया, कंसिडरेशन है ये भी मान लिया, लेकिन क्या फर्दरेंस ऑफ बिजनेस है? हमने तीन बातें पढ़ी है सर। पहली गुड्स और सर्विस होनी चाहिए, सेकंड सर आपका कंसिडरेशन होना चाहिए, थर्ड सर आपका इन द कोर्स और इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस होना चाहिए। तो ऊपर की दो बातें तो हो गई, क्या फर्दरेंस ऑफ बिजनेस है यहाँ पर? नहीं। समझ में आई कि नहीं आई बात? अभी आपको ऊपर कहा कि वोकेशन भी आता है। वोकेशन का मतलब क्या होता है? कोई भी स्किल डेवलपमेंट वाला काम, जैसे कि कारपेंटर, ड्राइवर, इस तरीके के जो होते हैं ना, ठीक है। तो अब ध्यान से समझना, उस वाली बात को यहाँ पे एग्जांपल की मदद से बताया गया है। सिंस बिजनेस इंक्लूड वोकेशन, हमने ऊपर देखा था ना वोकेशन भी है, therefore sale of goods और services as a vocation is also supply. ये आपका वोकेशन है तो भी गवर्नमेंट कह रही है कि आपका Supply मान लिया जाएगा। एग्जाम्पल यहाँ पे लिया, सुंदरम आचार्य एक फेमस एक्टर हैं, ठीक है जी, इन्होंने पेंट करी एक पेंटिंग और इसको बेच दिया, एक पेंट करी पेंटिंग और इसको बेच दिया। सर क्या ऐसा सिचुएशन हो सकता है कि एक ट्रांजैक्शन पर इनकम टैक्स और जीएसटी दोनों लगेगा? ऐसा बहुत नहीं, ऐसा नहीं हो पाएगा, ऐसा नहीं हो पाता। इंटर में तो फिलहाल आपको ऐसा नहीं देखने को मिलेगा नहीं, ठीक है। हाँ, अभी यहाँ पर आ जाओ, कह रहे हैं कि एक व्यक्ति है, देखो सुंदर आचार्य एक फेमस एक्टर है, इन्होंने एक पेंटिंग बनाई और पेंटिंग बेच दी। Consideration from such sale is donated to a charitable trust kind human. अब ये ना मुझे ऐसा लग रहा है कि जिस व्यक्ति की अभी अभी मूवी आई है उसी के बारे में बात हो रही है कि इन्होंने ये जो पैसा आया था ये इन्होंने चैरिटेबल एक इंस्टीट्यूशन है इनकी, चैरिटेबल ट्रस्ट है, उसको दे दिया, उसका नाम काइंड ह्यूमन है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखो ये जो पेंटिंग सेल करी गई है, यहाँ पर जो पेंटिंग सेल की गई है इसे गवर्नमेंट कह रही है कि हम इसे मानेंगे Supply, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये वोकेशन है। चलो, Supply और <clears throat> Supply और acquisition of goods including capital asset and services in connection with commencement और क्लोजर ऑफ बिजनेस। अगर आप कैपिटल एसेट एक्वायर कर रहे हो या सेल कर रहे हो तो गवर्नमेंट ने कहा उसे हम Supply मानेंगे। कब? अगर आपने ये जो एक्विजिशन और सेल किया है ये कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस या क्लोजर ऑफ बिजनेस पे किया हो। मतलब बिजनेस शुरू कर रहा हूं मैं, इसके लिए कैपिटल एसेट परचेज करी मैंने, Supply. बिजनेस बंद कर रहा हूं, जितनी भी कैपिटल एसेट थी मैं सारी की सारी बेच रहा हूं, गवर्नमेंट ने क्या कहा ये बिजनेस है, ये Supply में आ जाएगा। समझ में आती है बात की नहीं आती? समझ में आती है बात की नहीं आती? The provision by a club, association, society और any such body of the facilitation और benefits to its member as the case may be. भाई एक क्लब है, क्लब मेंबरशिप फीस ले रहा है आपसे, क्यों? आप क्लब में आओगे, गेम्स खेलोगे, अपने आप को फिट रखोगे, स्विमिंग पूल है, जिम है, अलग अलग फैसिलिटीज प्रोवाइड कर रहा है, है ना, जैसे कि हॉल्स वगैरह भी देते हैं वो अपने फंक्शंस करने के लिए क्लब।
तो अपने मेंबर से जो फीस ले रहा है क्लब, गवर्नमेंट ने कहा कि यहाँ पर इसे बिजनेस के अंदर रखा गया है, ठीक है ना। देखो फॉर अ सब्सक्रिप्शन और एनी अदर कंसिडरेशन। समझ में आती है बात कि नहीं आती? Admission for a consideration of a person to any premises, किसी प्रीमाइसेस में एंटर करने के लिए आपसे कंसिडरेशन चार्ज किया जा रहा है। आप गए अम्यूजमेंट पार्क में घूमने के लिए, आपसे कंसिडरेशन लिया जाता है वहां पर, 28% से जीएसटी लगता है वहां पर, ठीक है, तो वो बिजनेस की डेफिनेशन में आ रहा है। क्लियर है? चलो मैं आपको डायरेक्ट एग्जांपल एग्जांपल चलो पहले पढ़ लेते हैं फिर एग्जांपल दिखाता हूँ। <clears throat> मैंने बोलोगे पढ़ाया नहीं, ठीक है जी। <clears throat> सब services supplied by a person as a holder of an office which has been accepted by him in the course और furtherance of his trade, profession और वोकेशन। आपने कोई ऑफिस होल्ड कर रखा है जिसके लिए आपको कंसिडरेशन पे किया जा रहा है, ठीक है ना, बिजनेस में या बिजनेस को प्रमोट करने के लिए, ठीक है ना, ट्रेड की हैसियत से, प्रोफेशन की हैसियत से, वोकेशन की, तो जो कंसिडरेशन मिल रहा है गवर्नमेंट ने कहा वो बिजनेस है, ठीक है ना। वोकेशन बताया तो वोकेशन का मतलब होता है पेशा। आपने एज ए डायरेक्टर होल्ड कर रखा है कोई पोजीशन, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हो आप, ठीक है ना, आप कोई व्यक्ति है, कोई रिटायर्ड जज है, उसने एक पोजीशन होल्ड कर रखी है किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ठीक है ना, कोई एनजीओ है, जैसे कि सपोज मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, डीएवी, आपने नाम सुना है? सरकार के बाद सबसे बड़ी संस्था है जो एजुकेशन प्रोवाइड करती है, ठीक है ना। अब इसकी जो मैनेजिंग कमेटी है उसके अंदर कई बार रिटायर्ड जजेस होते हैं, कई बार क्या अभी भी हैं वैसे देखोगे, ठीक है ना। तो वो जजेस उन्होंने ऑफिस होल्ड कर रखा है, है ना, ऑफिस बेयरर है वो वहां पर अपनी सर्विसेज दे रहे हैं, तो बिजनेस में गवर्नमेंट कह रही है कि वो है, ठीक है जी। इसके बाद activities of a race club including by way of totaliser और a licence to a bookmaker और activities of a licence bookmaker in such club. भाई जो हॉर्स रेस होते हैं, घोड़ों की रेस लगती है, उसके अंदर उसके ऊपर बीडिंग भी होती है, तो जिस यंत्र की मदद से वो कैलकुलेट करते हैं उसे ये टोटलाइजर बोलते हैं, ठीक है ना। तो ये जो रेस क्लब अपनी सर्विसेज दे रहा है, गवर्नमेंट ने कहा ये भी बिजनेस की डेफिनेशन में आता है, ठीक है। Any activity or transaction is undertaken by the central government, state government, any local authority in which they are engaged as a public authority, वो भी बिजनेस है। जैसे कि हमारा CBDT board, CBIC, SEBI, IRDAI, RBI, और कितने नाम बताऊं आपको, ये सब क्या है? यहाँ पर केंद्र सरकार या राज्य सरकारें, जैसे कि पीएसयूज हो गए आपके, है ना, पब्लिक अथॉरिटी की हैसियत से काम कर रही है सरकार, तो गवर्नमेंट ने कहा ये भी बिजनेस के अंदर आते हैं। अब जरा हम बाकी के एग्जांपल्स रीड कर लेते हैं तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखो, services provided by club association to its member for consideration is supply. आपने पढ़ा example, Resident Welfare Association provides the service of depositing electricity bills of the residents in lieu of the same uh, some nominal charges. Provision of service by a club or association of a society to its member is a treated as supply as this includes the definition of business. एक RWA है, अपने रहने वाले लोग जितने भी घर है वहां पर, उनसे कहती है कि आपका जो बिल है वो हम भर दिया करेंगे। तो गवर्नमेंट कह रही है कि यहाँ पर इसे सप्लाई माना जाएगा, बिजनेस माना जाएगा, बिजनेस माना जाएगा इसे, ठीक है ना। Admission of a person any premises consideration is also included in the business. मैंने आपको बताया था, आप किसी अम्यूजमेंट पार्क में गए, वहां पर आपको पैसे देकर उसमें एंट्री मिलती है, तो गवर्नमेंट ने कहा वो भी बिजनेस है। देखो service by way of admission to circus, cinema halls, अब सर्कस तो छोटे शहरों में फिर भी लग जाते हैं, है ना, <clears throat> सिनेमा हॉल्स हो गया, अम्यूजमेंट पार्क्स हो गए, theme parks, water parks considered as a supply. Reason being there is a service by way of admission of a person to any premises for a consideration. Is municipality services also attract GST or treat as supply? देखो अच्छा क्वेश्चन है ये। हम अभी यहाँ पर क्या पढ़ रहे हैं कि बिजनेस माना जाएगा या नहीं माना जाएगा। बिजनेस माना जाएगा तो Supply माना जाएगा, Supply माना जाएगा तो क्या जीएसटी लगेगा? हाँ, लेकिन सब्सिक्वेंटली गवर्नमेंट को लगता है कि यार यहाँ पर जो हम ये बिजनेस कर रहे हैं ये सोशल वेलफेयर का है, तो गवर्नमेंट क्या करती है उस केस में, वहां पर गवर्नमेंट एग्जेम्पशन प्रोवाइड कर देती है कि ये Supply भी है, बिजनेस भी है, सब कुछ है, लेकिन इस पे जीएसटी नहीं लगेगा, हम इस पे स्पेसिफिकली एग्जेम्पशन दे रहे हैं। ये होता है वहां पर। तो म्युनिसिपैलिटी की सर्विसेज पर भी गवर्नमेंट ऐसा ही करती है, ठीक है। अगला example, business include activity of a race club including by way of totalizer और a licence to bookmaker और activities of a licence bookmaker in such club. ये मैंने आपको ही बताया, कोई लाइसेंस होल्डर रेस क्लब है जो घोड़ों की रेस लगवाता है, ठीक है ना, तो वहां बिडिंग वगैरह भी होती है, तो वो जो सर्विस प्रोवाइड कर रहा है गवर्नमेंट ने कहा वो भी बिजनेस है, और बिजनेस है तो फिर जीएसटी के दायरे में आ जाता है, ठीक है ना। तो ये बात लिखी है। Royal Turf Race Club is engage in the facilitation of wagering, मतलब बैटिंग कहते हैं इसे, ठीक है ना, दांव लगाना जिसे बोलते हैं आप लोग, है ना जी। आपने मतलब बेट करा कि ये जीतेगा कि ये जीतेगा तो पैसा डबल या जो भी आता है, ठीक है ना। Transaction on horses placed through totalizer. Totalizer एक डिवाइस होती है जिसकी मदद से कैलकुलेशन वगैरह की जाती है कि किस घोड़े पे कितनी बोली लगी, क्या उस पे होगा अप डाउन, वो सब, ठीक है। For providing the services of a facilitation wagering transactions, wagering transaction मतलब जो ये बेटिंग हो रही है, ठीक है ना। तो Royal Turf Race Club gets commission which is deducted and retained by the club for the total bet value. Total bet value में से कुछ कमीशन वो रख लेंगे। Said service amount by supply as activity of a race club are included in the business. तो ये जो क्लब है, ये जो सर्विसेज दे रहा है, इस पर जो ये कमीशन चार्ज कर रहा है, गवर्नमेंट ने कहा ये जीएसटी के दायरे में आता है, इसे हम बिजनेस मानेंगे। अब आप मुझे बात बताइए, यहाँ तक सबको समझ में आया कि नहीं आया? अच्छी बात है, समझ में आ गया तो। अब देखो <clears throat> ध्यान से सुनो जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। भाई हमने गुड्स की डेफिनेशन पढ़ी थी, है ना, और यहाँ पर क्लियरली बता दिया था कि गुड्स के अलावा जितनी भी चीजें हैं वो आपकी सर्विस के अंदर आ रही हैं। एनीथिंग अदर देन गुड्स, देखो money, security, but includes activity relating to the use of money और its conversion by cash और by any other mode from one form currency और अदर डिनोमिनेशन। बताया था कि नहीं बताया था, है ना। जैसे कि आप हमसे क्या ले रहे हो, सेवाएं ले रहे हो, है ना। डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट में आप जाते हो, आपका क्या करते हैं वो लोग, मनी ऑर्डर कर देते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पर चिट्ठी पत्री भेजनी होती है, भेज देते हैं, है ना। पोस्ट ऑफिस में सेविंग अकाउंट खुलता है, बैंक में आपके अकाउंट खुलते हैं, ये सब क्या है, ये सब सेवाएं हैं, सर्विसेज हैं जो आपको दी जा रही हैं, ठीक है।
क्लियर है? और ध्यान रखना यहां से चीजें थोड़ी सी अब टेक्निकल होना शुरू होने वाली हैं, तो आप लोगों को ध्यान से समझना है, ठीक है जी। चलिए स्टार्ट करते हैं। बात करेंगे what is the meaning of supply. Supply की डेफिनेशन क्या है, परिभाषा क्या है, जो कि आपको सीजीएसटी एक्ट 2017 बताता है। तो सर सेक्शन 7 है इसके ऊपर जो बात करता है कि किस तरीके से किन किन चीजों को हम Supply की श्रेणी में रखेंगे, Supply कहेंगे। मतलब कोई एक्टिविटी हो रही है, कोई ट्रांजैक्शन हो रही है, तो हम कब कहेंगे कि ये Supply है कि नहीं है। जैसे आपने जब कैपिटल गेन चैप्टर पढ़ा तो वहां पर कैपिटल गुड्स की डेफिनेशन पढ़ी, और अगर कोई आइटम, कोई अगर एसेट कैपिटल एसेट नहीं होती, for example rural agricultural land capital asset नहीं होती, तो उस पर सेल परचेज पे कैपिटल गेन भी अराइज नहीं होता, है ना। तो वहां पर क्या था कि कैपिटल गेन निकालने के लिए कैपिटल एसेट का होना जरूरी है। यहां पर Supply अगर होगी तभी जीएसटी लगेगा, Supply नहीं होगी तो जीएसटी नहीं लगेगा। बेसिक समझ में आता है? जल्दी बताइए, बेसिक मीनिंग समझ में आता है? हाँ जी। तो अब हम बात करने वाले हैं Supply की डेफिनेशन के अंदर। सेक्शन 7 क्या कहता है, देखिए section 7 subsection 1 clause A, all form of supply of goods. सभी फॉर्म ऑफ Supply किसकी? गुड्स की, सर्विसेज की, या फिर गुड्स और सर्विसेज दोनों की। किसी भी नाम से आप उसे बुलाओ, चाहे सेल के नाम से बुलाओ, चाहे बार्टर ट्रांसफर के नाम से बुलाओ, चाहे बार्टर सिस्टम उसे बोलो, चाहे एक्सचेंज बोलो, चाहे लाइसेंस बोलो, चाहे रेंटल बोलो, चाहे लीज बोलो, चाहे डिस्पोजल बोलो, मतलब आप उसे डिस्पोज ऑफ कर रहे हो। तो गवर्नमेंट ने क्या कहा, हम उसे Supply मानेंगे। आपने करी, मेड और एग्री टू बी मेड, आप एग्री करते हो कि आप सेल करोगे, ट्रांसफर करोगे, बार्टर करोगे, एक्सचेंज करोगे, लीज पर दोगे, रेंट पे दोगे, है ना, लाइसेंस पे दोगे, या डिस्पोज ऑफ करोगे। ठीक है जी। किसके साथ साथ देखो, मेड और एग्री टू बी मेड किसके लिए? फॉर कंसीडरेशन। और तीसरी बात जो मैंने आपको कल बताई थी, इन दी कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। हमने क्या देखा था कि जब हमने कहा था कि कोई Supply है या नहीं, तो पहली तीन बातें निकल कर आई थी, गुड्स या सर्विसेज होनी चाहिए, कंसिडरेशन का इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए, और इन दी कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस होना चाहिए। तो वही तीन बातें देखिए यहां पर फिर से निकल कर आ रही हैं। आ रही है कि नहीं आ रही, जल्दी बताओ। चलो ये तो हुआ फर्स्ट पॉइंट कि Supply के अंदर ये ये चीजें आती हैं। All form of supply of goods और services in form of sale, exchange, transfer, barter, lease, rental, licence और डिस्पोजल। ठीक है जी, मेड इन और agree to be made for consideration in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। सिंपल सी बात है, खत्म जी, कोई दिक्कत यहां तक। चलो सेकंड पॉइंट में क्या बताया, importation of service. Importation of service का क्या मतलब है, देखो इमेज मैंने लगा दी, जैसे ये आपके लिए बार्टर है, ये एक्सचेंज कह सकते हो आप इसे, ठीक है ना। इंपोर्टेशन, जब भी वर्ड इंपोर्ट आ जाता है इसका मतलब है आउटसाइड दी टेरिटरी, और टेरिटरी शब्द किसके लिए इस्तेमाल कर रहा हूं मैं, हमारी भारतवर्ष की सीमाओं के लिए। तो जब भी आप देखिए आउटसाइड इंडिया से इंपोर्ट करते हो, क्या करते हो, इंपोर्ट सर्विसेज करते हो, ठीक है जी, जिसमें कंसीडरेशन इन्वॉल्व है। बहुत ध्यान से इसको हाईलाइट करिए, कंसीडरेशन के अगेंस्ट में।
ठीक है जी, आपने सर्विसेज इंपोर्ट करी जिसके लिए आपने कंसिडरेशन पे किया, whether or not in the course or furtherance of business, very very important, mark करो इसको, वेरी इंपॉर्टेंट। क्यों कह रहा हूं, एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं, एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं। मिस्टर ए अपना एक घर बना रहे हैं, बहुत पुराने जमाने का मैंने घर बना दिया, ठीक जी। अब इस घर में देखो बनाने के लिए इन्हें चाहिए कि इस घर का नक्शा वगैरह बना दिया जाए, इंटीरियर डेकोरेशन इसकी बढ़िया से हो, फर्स्ट क्लास से घर बनाना चाहते हैं। इन्होंने इन्होंने यूएस के किसी पर्सन से या किसी फर्म से कहा कि हमें ये सारे काम आप करके दीजिए। तो मिस्टर ए क्या कर रहे हैं सर, इंपोर्ट कर रहे हैं या क्या सर्विसेज? यूएस वाली जो फर्म है इनसे क्या लेगी, पेमेंट लेगी, ठीक है जी, किसी भी फॉर्म में हो सकता है, रुपीज में हो, डॉलर में हो, है ना। अब देखो यहां पर मिस्टर ए ने इंपोर्ट करी सर्विसेज, किस लिए करी, घर बनाने के लिए, मतलब बिजनेस में तो नहीं करी सर, है ना, बिजनेस में नहीं करी, तो भी क्योंकि यहां पर कंसिडरेशन है तो हम कहेंगे कि ये Supply की डेफिनेशन में आता है। समझ में आई बात कि नहीं आई? यहां पर जरूरी क्या है, कंसिडरेशन का होना। ध्यान रखिएगा, अगर इंपोर्ट की जाती है सर्विसेज और कंसिडरेशन है तो किसी भी पर्पस के लिए हो, whether or not in the course or furtherance of business, it shall be considered supply under section 7 CGST Act 2017। अभी इस चीज को मैं और डिटेल में लेने वाला हूं स्केड्यूल 1 के अंदर। हम स्केड्यूल 1 में ऐसी एक्टिविटीज के बारे में पढ़ने वाले हैं जहां पर कंसिडरेशन नहीं है, फिर भी गवर्नमेंट कह रही है कि इन्हें आप Supply मानिए। ठीक है जी, आगे चलते हैं। चलिए देखिए थर्ड क्लॉज में क्या बात बताई जा रही है। थर्ड क्लॉज में कह रहे हैं the activities specified in schedule 1 made or agreed to be made without consideration. Schedule 1 में बताई गई अगर एक्टिविटीज की जा रही हैं, ठीक है जी, तो उन्हें भी Supply मानेंगे। अब सर स्केड्यूल 1 क्या है, तो स्केड्यूल 1 हम अभी 2 मिनट में पढ़ने वाले हैं। ठीक है जी, समझ में आ गया बात। क्लॉज सी के अंदर क्या कहा कि स्केड्यूल 1 वाली जितनी भी एक्टिविटीज हैं उन्हें भी हम Supply ट्रीट करेंगे, और स्केड्यूल 1, स्केड्यूल 2, स्केड्यूल 3, ये तीन स्केड्यूल यहां पर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें से क्वेश्चन उठकर अक्सर आता है। ठीक है, चलो अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्लॉज पे। स्केड्यूल 1 क्या है, ये क्वेश्चन अपने मन में बनाए रखिएगा, अभी थोड़ी देर में इसको करते हैं। Second, where certain activities or transaction constitute a supply in accordance with the provision of subsection 1, they shall be treated either supply of goods or supply of service as referred to in schedule 2. अब सर यहाँ पे क्या बताया, कह रहे हैं कि स्केड्यूल 2 के अंदर जो ट्रांजैक्शन बताई गई हैं उनके अकॉर्डिंगली जो ट्रांजैक्शन स्केड्यूल 2 में बताई गई हैं वो भी Supply की डेफिनेशन में आती हैं। स्केड्यूल 1 वाली भी आती है सर, स्केड्यूल 2 वाली भी आती है। सबसे पहली चीज क्या बताई सेक्शन 7 ने क्लॉज 1 के अंदर, क्लॉज ए के अंदर सॉरी, कि भाई all form of supply, goods.
और सर्विसेज की आप कर रहे हो, एग्री टू बी कर रहे हो, एग्री करते हो करने के लिए, चाहे सेल के नाम से, ट्रांसफर के नाम से, लाइसेंस के नाम से, लीज के नाम से, रेंटल के नाम से, डिस्पोजल के नाम से, एक्सचेंज के नाम से, जिसके लिए कंसिडरेशन इन्वॉल्व है और इन the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस कर रहे हो। सेकंड बात बताई कि आप इंपोर्ट करते हो services without with consideration whether और not in the course of furtherance of business, supply मान लेंगे। थर्ड और फोर्थ बात क्या बताई कि स्केड्यूल वन और स्केड्यूल टू में जो ट्रांजेक्शन बताई गई हैं उन्हें भी हम Supply ट्रीट करने वाले। अब स्केड्यूल वन और स्केड्यूल टू के अंदर कौन कौन सी ट्रांजैक्शन है, ये एक सवाल बन रहा होगा आपका, तो ये मैं आपको अभी थोड़ी देर में कराने वाला हूं। ठीक है जी, ये एग्जैक्ट मैं आपको डेफिनेशन दिखा रहा हूं कि क्या क्या बातें बताई गई हैं। सब सेक्शन टू के अंदर क्या बताया, सब सेक्शन टू के अंदर गवर्नमेंट ने स्केड्यूल थ्री के बारे में बताया। गवर्नमेंट ने कहा कि स्केड्यूल थ्री के अंदर जो ट्रांजैक्शन बताई गई हैं उन्हें हम ना ही Supply ऑफ गुड्स ट्रीट करेंगे, ना ही Supply ऑफ सर्विस ट्रीट करेंगे। समझ में आ गई बात? इसके बाद हाँ जी बताइए, यहां तक क्लियर है? सबसेक्शन टू क्लियर है? सेक्शन वन वाली ट्रांजैक्शन आई, स्केड्यूल वन वाली ट्रांजैक्शन, स्केड्यूल टू वाली ट्रांजैक्शन Supply के अंदर आती है। सबसेक्शन टू में गवर्नमेंट ने कहा कि हमने स्केड्यूल थ्री बता दिया है और स्केड्यूल थ्री के अंदर जितनी भी ट्रांजैक्शंस आती हैं उन्हें हम Supply ऑफ गुड्स या Supply ऑफ सर्विस ट्रीट नहीं करेंगे। देखो मैं आपके सामने पढ़ देता हूं किस तरीके से लिखा जी, देखिए एक्टिविटीज और ट्रांजैक्शन स्पेसिफाइड इन स्केड्यूल थ्री, इसी को हम नेगेटिव लिस्ट भी कहते हैं, और सच एक्टिविटीज और transaction undertaken by the central government और स्टेट गवर्नमेंट और any local authority in which they are engaged as a public authority, schedule three वाली ट्रांजैक्शंस, या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या लोकल अथॉरिटी की वो ट्रांजैक्शंस जिसमें वो as a public authority involve है, ठीक है ना, as may be notified by the government on the recommendation of the council. इसका क्या मतलब है? वो ट्रांजैक्शंस जो गवर्नमेंट ने नोटिफाई कर दी है किसकी रिकमेंडेशन पे, काउंसिल की मदद से। और ये कौन सी ट्रांजैक्शंस होती हैं, इन्हें एग्जेम्पशन चैप्टर में पढ़ेंगे हम, क्योंकि इन्हें स्पेसिफिकली एग्जेम्प्ट कर दिया गया है, ठीक है ना। देखो council shall treated neither as a supply of goods nor supply of service. Schedule three वाली ट्रांजैक्शन, इसके साथ साथ वो ट्रांजैक्शन जिसमें central government, state government, local authority as a public authority involve है। जैसे कि for example public authority government कहां पर इन्वॉल्व है, कोई एग्जांपल दे सकता है आप में से कि कहां पर government as a public authority involve होती है? बताओ, कोई दिमाग में आ रही हो चीज आपकी ऐसी? Department of post, state transportation, है ना भाई, रेलवेज आपका, है ना। तो ये सब चीजें क्या है, government as a public authority involve है। और ये Supply तो मानी जाती है, गवर्नमेंट ने कहा इसे Supply मानेंगे, लेकिन इन्हें स्पेसिफिकली एग्जेम्पशन दे दी जाती है। एग्जेम्पशन दो तरह से दी जाती है, या तो सर्कुलर की मदद से या नोटिफिकेशन की मदद से। अभी एग्जेम्पशन चैप्टर करेंगे तो वहां देखेंगे। तो स्केड्यूल थ्री वाली ट्रांजैक्शन और जिन्हें स्पेसिफिकली गवर्नमेंट ने देखो नोटिफाई कर दिया है काउंसिल की रिकमेंडेशन की वजह से, काउंसिल रिकमेंड करती है कि भाई यहाँ पर आपको एग्जेम्पशन दे देनी चाहिए क्योंकि ये समाज कल्याण के लिए की जा रही है, है ना, तो उन्हें भी हम Supply ट्रीट नहीं करेंगे। उसके अंदर जितनी भी ट्रांजैक्शन आएंगी उन्हें ना ही Supply ऑफ गुड्स मानेंगे, ना ही Supply ऑफ सर्विस मानेंगे। अब कौन कौन सी ट्रांजैक्शन आएंगी, जब स्केड्यूल थ्री पढ़ेंगे, जब हम एग्जेम्पशन चैप्टर पढ़ेंगे तो डिटेल में समझेंगे। अभी हम ऊपर से एक व्यू ले रहे हैं, है ना, एक ओवरव्यू देख रहे हैं कि Supply में क्या क्या चीजें आ रही हैं, क्या क्या नहीं आ रही।
आगे चलें, आगे चलें, आगे चलें, चलो नेक्स्ट सब सेक्शन थर्ड में गवर्नमेंट ने अपने पास पावर होल्ड कर ली। गवर्नमेंट ने कहा कि काउंसिल आगे हमें रिकमेंड करती है तो इन फ्यूचर हम किसी ट्रांजैक्शन को Supply ट्रीट कर सकते हैं। पढ़ के देखो, द गवर्नमेंट में ऑन द रिकमेंडेशन, अब किसकी रिकमेंडेशन होगी, काउंसिल की होगी। काउंसिल जब भी मैं शब्द यहां इस्तेमाल कर रहा हूं इसका मतलब central board of indirect taxes and custom की काउंसिल है, ठीक है। जैसे इनकम टैक्स में सीबीडीटी है हमारी, central board of direct taxes, जैसे यहां पर ये, ठीक है। Specify by notification the transactions that are treated supply of goods and not supply of service, or a supply of service not supply of goods. हमारे पास पावर है कि किसी ट्रांजैक्शन को हम कह दें कि ये Supply ऑफ गुड्स नहीं Supply ऑफ सर्विस माना जाएगा, हम कह दें कि ये Supply ऑफ सर्विस नहीं Supply ऑफ गुड है, ठीक है। तो ये पावर गवर्नमेंट ने अपने पास होल्ड करके रख ली है। अब इतनी चीज पढ़ के ये थी Supply की डेफिनेशन। यहां तक समझने के बाद आपके मन में जो दो सवाल बड़े उठने चाहिए, तीन सवाल, वो ये कि सर स्केड्यूल वन के अंदर कौन सी ट्रांजैक्शन है, स्केड्यूल टू के अंदर कौन सी ट्रांजैक्शन है और स्केड्यूल थ्री के अंदर कौन सी ट्रांजैक्शन है। कितने लोगों के मन में ये सवाल उठ रहा है, जल्दी से बताओ कि हमें ये तो समझ में आ गया सर कि all form of supply goods और सर्विसेज, goods और सर्विसेज और both in form of sale, transfer, barter, lease, exchange, rental, disposal made और agreed to be made in the consideration और in course of furtherance of business, ठीक है जी। इंपोर्ट ऑफ सर्विस वाला भी समझ में आ गया। अब सवाल ये तीन उठते हैं कि स्केड्यूल वन, स्केड्यूल टू, स्केड्यूल थ्री बता दो तो हमें समझ में आ जाए कि Supply के अंदर कौन कौन सी चीजें आती हैं, कौन कौन सी नहीं आती। आता है बिल्कुल मन में सवाल, और आना भी चाहिए, और नहीं आ रहा तो इसका मतलब जागृत अवस्था में नहीं हो, सो मत, उठ जाओ फटाफट से, ठीक है। देर रात तक पढ़ाई करी है और नींद आ रही है, ऐसा तो नहीं हो रहा, ऐसा तो नहीं हो रहा आप लोगों के साथ? हम्म अभी इससे पहले हम स्केड्यूल वन, स्केड्यूल टू और स्केड्यूल थ्री को देखें, कुछ छोटी छोटी बातें हैं जिनमें समझ लेते हैं, जिसमें गवर्नमेंट ने बताया कि यहाँ पर किस तरीके से Supply माना जाएगा या नहीं माना जाएगा, ठीक है, ठीक है जी। चलो ध्यान से देखो एक एक चीज, बहुत आसान है, नोट्स ये सारे आपको मिल जाएंगे, ठीक है ना। एक आर्टिस्ट हैं मिस्टर ए, ठीक जी, ये आर्ट गैलरी में इन्होंने अपनी सपोज दस पेंटिंग भेज दी, दस पेंटिंग इन्होंने अपनी भेज दी आर्ट गैलरी में। क्यों भेजी? कि सर वहां पर एग्जीबिशन लगी हुई है, लोग आएंगे देखेंगे, पसंद आएगी तो खरीद लेंगे, नहीं आएगी तो मेरे पास वापस आ जाएंगे। तो जो भी ऑर्गेनाइजेशन इस एग्जीबिशन को कंडक्ट करवा रही है, क्या हम यहां पर यह कहें कि मिस्टर ए ने अपनी पेंटिंग्स उनको दे दी हैं और इसको Supply ट्रीट कर लिया जाए? आप लोग इसका जवाब दीजिए मुझे।
बताइए क्या यहां पर जो ये पेंटिंग्स मिस्टर ए के द्वारा दी गई हैं एग्जीबिशन करवाने वाली ऑर्गेनाइजेशन को, जो भी आर्ट गैलरी ये करवा रही है, हम ये कहें कि ये Supply है? नहीं, कंसीडरेशन नहीं है। बिल्कुल सही चीज। देखो आप लोग खुद समझने लग गए हो कि तीन चीजें देखनी है आपको। सबसे पहली चीज Supply ऑफ गुड्स और services, second in the consideration, third in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। मैंने आपसे कहा कि पेंटिंग सर दी गई है, क्या यहाँ पे जीएसटी लगेगा? नहीं लगेगा। रीजन भी बहुत साफ आप लोगों ने खुद बता दिया कि सर कंसिडरेशन का इन्वॉल्वमेंट यहाँ पर नहीं है। हाँ, लेकिन अगर कोई पेंटिंग बिक जाती है, कोई पेंटिंग बिक जाती है तो कहानी बदल जाएगी। क्यों? पेंटिंग बिकी, जिस ऑर्गेनाइजेशन ने बेची वो फिर आगे देगी, है ना। हाँ <clears throat> बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो देखो, artist given their work of art gallery where it is exhibited for supply, however no consideration flow from gallery to the artist when the artwork are sent to the gallery for exhibition and therefore the same is not a supply. उसे Supply नहीं माना जाएगा। Very very simple. ठीक है जी, ये वाला पॉइंट मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, कल मैंने इसके ऊपर आपको एक एग्जांपल भी दिया था कि एक फिल्म आर्टिस्ट है, वो वही एक पेंटिंग बनाई उसने और पेंटिंग वो बिक गई, तो हमने क्या कहा कि उसे जीएसटी माना जाएगा। तो एज अ वोकेशन, वोकेशन क्योंकि बिजनेस के अंदर आता है, तो वोकेशन के फॉर्म में अगर आपने सेल करी है गुड्स की या सर्विसेज की तो उसे भी Supply मानेंगे। और वोकेशन का मतलब क्या बताया गया था? पेशा। ठीक है जी, क्लियर है। ये वाला पॉइंट भी आपको मैं बता चुका हूं कि अगर कोई क्लब है, एसोसिएशन ऑफ मेंबर है, वो अपने मेंबर्स को कंसिडरेशन के अगेंस्ट में कुछ सर्विसेज प्रोवाइड करता है तो वहां पर जीएसटी लगेगा। जैसे आरडब्ल्यूए देखिए अपने कस्टमर्स के बिहाफ जितने रहने वाले हैं उनके लिए एक उन्होंने क्या कहा था कि भाई आपसे हम आरडब्ल्यूए के लोग कंट्रीब्यूट कर रहे हैं आरडब्ल्यूए में, ठीक है, और आरडब्ल्यूए वहां पर इलेक्ट्रिसिटी बिल पे कर रही है उनका कुछ हद तक, तो वहां पर गवर्नमेंट ने क्या कहा था कि भाई आरडब्ल्यूए अपने सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है अपने मेंबर को तो जीएसटी लगेगा, Supply मानी जाएगी। तो यही बात यहाँ पर बताई गई है। तो दोनों बातें आपको मैंने कल ही बता दी थी। ठीक है जी, समझ में आ गई इतनी बात? बताओ, इतनी चीज समझ में आ गई? इतनी चीज समझ में आ गई सभी लोगों को? कोई दिक्कत, कोई परेशानी, समझने में नहीं आ रहा, ब्लॉकेज लग रही है माइंड में, ऐसा तो कुछ नहीं हो रहा? देखो बिल्कुल भी जरा सी दिक्कत आए तो प्लीज मुझे वहीं पर होल्ड कर दीजिएगा, ठीक है। मैं नहीं चाहता कि हम आगे बढ़ जाएं और पीछे दिमाग में सवाल खड़े रहें, ठीक है। चलो अब जो सबसे जरूरी चीज है, Supply होगी सर, टैक्सेबिलिटी अराइज होगी, जीएसटी लगेगा, इसके लिए एक बहुत जरूरी चीज है क्या, कि जो पर्सन है वो टैक्सेबल पर्सन होना चाहिए, मतलब वो जीएसटी में एग्जिस्ट करता हो, मतलब रजिस्टर्ड हो पर्सन। अगर आप अपने पड़ोसी की सामान खरीद रहे हो, बेच रहे हो, ठीक है जी, तो दो पड़ोसी आपस में करते रहे, गवर्नमेंट को क्या पता लग रहा है? मानते हो नहीं मानते हो भाई? मिस्टर ए एक बड़ा सरल सा एग्जाम्पल, और मिस्टर बी, ये दोनों ही जीएसटी में रजिस्टर्ड नहीं है और आपस में सेल परचेस कर रहे हैं, तो करते रहो सर, है ना, जीएसटी नहीं लगेगा। जीएसटी नहीं लगेगा क्यों? क्योंकि Supply नहीं मानी जाएगी। तो इसका मतलब यहाँ पे सबसे जरूरी चीज क्या है, यहाँ पर पर्सन का टैक्सेबल पर्सन होना जरूरी है। देखो, a supply to attract GST should be made by a taxable person. जो सप्लाईज की जा रही है वो किसके द्वारा की जाए, एक टैक्सेबल पर्सन के द्वारा। मतलब सर जो सप्लाईज प्रोवाइड कर रहा है उसका टैक्सेबल पर्सन होना जरूरी होता है। रिसिपिएंट नहीं भी है अगर टैक्सेबल पर्सन तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। समझ में आती है इतनी बात? Hence, a supply between two non-taxable person does not constitute taxable supply under Goods and Service Tax Act. ठीक है जी, समझ में आती है बात इतनी? हाँ, जीएसटी में रजिस्ट्रेशन लेना मैंडेटरी नहीं होता, जीएसटी में रजिस्ट्रेशन लेना मैंडेटरी नहीं होता, लेकिन लेकिन सेक्शन 24 है आपका एक यहाँ पर जो कहता है कि ये ये पर्सन है जिनके लिए रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है, जिसमें आपका casual taxable person, non resident taxable person, online information service provide करने वाले आपके, ठीक है ना, OIDR, ठीक है, ये सब है कुछ मतलब पर्सन है जिनके लिए गवर्नमेंट ने कहा जीएसटी में रजिस्ट्रेशन लेना कंपलसरी है। The registration being a taxable person is only to the on the supplier, whereas the recipient can either be taxable और नॉन टैक्सेबल। रिसिपिएंट टैक्सेबल और नॉन टैक्सेबल दोनों तरीके का व्यक्ति हो सकता है, लेकिन सप्लायर जो है आपका टैक्सेबल पर्सन होना चाहिए। बेसिक क्लियर हो गया? बेसिक क्लियर हो गया? बताओ क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? यहां तक कोई दिक्कत? चलो वेरी सिंपल है ना। अब हम बात करने वाले हैं हमारे पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन क्या था कि सर स्केड्यूल वन क्या है। अब अपने दिमाग में एक बात बहुत अच्छे से बैठा लीजिएगा थ्रू आउट दिस स्केड्यूल कि हम उन ट्रांजैक्शंस के विषय में पढ़ने जा रहे हैं जिन्हें हम Supply मानेंगे और यहां पर कंसिडरेशन नहीं है। तीन बातें हमने बताई थी कि Supply के लिए जरूरी है। पहली चीज गुड्स और सर्विसेज होनी चाहिए, दूसरी चीज कंसिडरेशन होना चाहिए, तीसरी चीज इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस होना चाहिए। अब इसमें से एक चीज हम हटा रहे हैं वो है ये कि कंसिडरेशन अगर ना हो तब भी गवर्नमेंट कह रही है कि हम Supply मानेंगे। और इसमें से एक चीज आप मेरे साथ पीछे देख चुके हो वो है कि जब आपने इंपोर्ट करी है सर्विसेज, कंसिडरेशन वहां पर पे करा था, है ना। तो अगर विदाउट कंसिडरेशन है तो क्या होगा, ये सारी बातें अब यहाँ पर आने वाली है, जरा ध्यान से देखिएगा। पहली चीज, पहला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट, परमानेंट अगर आप अपनी बिजनेस की असेट्स को डिस्पोज ऑफ कर देते हो या ट्रांसफर कर देते हो, ठीक है, कौन सी बिजनेस असेट को, जिन पर आपने इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम किया था, तो गवर्नमेंट कह रही है कि अगर आपने बिना पैसों के भी किया है तो हम कहेंगे कि ये Supply है और आपसे हम इस पर टैक्स ले लेंगे। सर ये बात तो समझ में आ गई आपने बोली है, लेकिन लेकिन अगर एक इसका एग्जाम्पल मिल जाए तो जरा अच्छा हो, एग्जाम्पल की जरूरत पड़ेगी यहाँ पर समझने के लिए। तो ये रहा आपके लिए देखो एग्जाम्पल।
ध्रुव जी ने अपना लैपटॉप जो कि वो बिजनेस में यूज कर रहे थे फ्री में दे दिया अपने मित्र को। भाई मित्रता बड़ी गहरी थी, उन्होंने कहा ठीक है भाई आप आए हो, ये लो ले जाओ लैपटॉप। कहाँ यूज कर रहे थे लैपटॉप? बिजनेस में। बिजनेस की एसेट थी, बिजनेस की एसेट थी तो मैंने उस पर आईटीसी भी क्लेम किया होगा, है ना। आ, यहाँ पर जब ये ध्रुव जी ने लैपटॉप बिना पैसे लिए अपने मित्र को दे दिया तो गवर्नमेंट कहेगी कि ये क्वालिफाई करेगा Supply के लिए और हम आपसे इस पे जीएसटी ले लेंगे। This will qualify as supply provided कि आपने इनपुट टैक्स क्रेडिट उस लैपटॉप पर लिया हो और बिजनेस के लिए यूज आपने यूज कर रहे थे तो हम मान के चल रहे हैं कि आईटीसी आपने उस पर लिया होगा। समझ में आती है बात? बताओ पहला पॉइंट समझ में आता है या नहीं? कोई दिक्कत, कोई परेशानी यहां तक आप लोगों को? चलो एक छोटा सा एग्जांपल और ले लेता हूं, एक और एग्जांपल है। ये सारे एग्जांपल ना स्टडी मटेरियल्स हैं, घर से नहीं बना के लाया। देखो, a dealer of air conditioners permanently transfer the motor vehicle free of cost. एक डीलर है जो कि एयर कंडीशनर्स में डील करता है, ठीक है, उसने परमानेंटली ट्रांसफर कर दी मोटर व्हीकल, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट, और ITC on such motor vehicle is blocked. उस मोटर व्हीकल पर आईटीसी उसे नहीं मिला था, ठीक है ना। सेक्शन 17 है देखो हमारा एक, जो कि आप मेरे साथ पढ़ोगे आईटीसी चैप्टर के अंदर। इसके अंदर ना कुछ बातें बताई गई हैं, कुछ ट्रांजेक्शन्स बताई गई हैं, और उसमें कहा है कि यहाँ पर आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर यही बात बता रहे हैं कि जो डीलर है उसने जो मोटर व्हीकल ट्रांसफर करी है उस पर उसको आईटीसी नहीं मिला। क्यों नहीं मिला था? क्योंकि सेक्शन 17 ने मना किया था, ठीक है। तो क्या यह Supply माना जाएगा? आप बताइए, आप लोग बताइए। नहीं माना जाएगा, है ना। क्यों नहीं माना जाएगा सर? आईटीसी नहीं मिला। तो देख लो यही बात लिखी है, the transaction will not constitute as supply as the condition of the availment of ITC of the business that transferred is not fulfilled. तो दो बातें जरूरी हैं यहां पर कि सर आपने बिजनेस असेट परमानेंटली ट्रांसफर करी है, डिस्पोज ऑफ करी है, और आपने उसके ऊपर इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम किया है। समझ में आती है बात? <clears throat> समझ में आती है बात? आगे चले, चलो अगला पॉइंट। <clears throat> नेक्स्ट पॉइंट, कब हम बिना कंसिडरेशन के की गई ट्रांजैक्शन पे कहेंगे कि Supply है। अगर Supply की जाती है दो ऐसे पर्सन्स के बीच में जो कि रिलेटेड पर्सन है या फिर डिस्टिंक्ट पर्सन है, ठीक है। अगर Supply बिना कंसिडरेशन के की जा रही है ऐसे दो पर्सन के बीच में जो कि रिलेटेड पर्सन है या फिर डिस्टिंक्ट पर्सन है, <clears throat> क्यों की जा रही है? इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस में। देखो, Supply ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ बिटवीन रिलेटेड पर्सन और between distinct person as specified in section 25। Section 25 में बताया गया है कि रिलेटेड पर्सन कौन है और डिस्टिंक्ट पर्सन कौन है, अभी मैं उस पर आने वाला हूं। और आप ये जो Supply कर रहे हो ये इन दी कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस कर रहे हो।
अब सर यहां पर हमारे मन में ना सवाल फिर से खड़ा हो गया है। सवाल ये खड़ा हो गया सर कि आपने कहा कि रिलेटेड पर्सन और डिस्टिंक्ट पर्सन के बीच में बिना कंसिडरेशन के अगर बिजनेस में या in the furtherance of business में ट्रांजैक्शन की जाती है तो Supply मानेंगे। तो पहले ये बताओ कि ये रिलेटेड पर्सन और डिस्टिंक्ट पर्सन क्या होते हैं, किस किस के मन में ये सवाल उठा? तो देखो आप लोगों के लिए रिलेटेड पर्सन की परिभाषा क्या है। रिलेटेड पर्सन का मतलब है a person who is under influence of another person, एक व्यक्ति जो किसी दूसरे व्यक्ति के इन्फ्लुएंस में है, जैसे कि मैं अपने पिताजी के इन्फ्लुएंस में हूं, तो मेरे पिताजी और मैं क्या कहलाएंगे? रिलेटेड पर्सन कहलाएंगे। होल्डिंग कंपनी और subsidiary company, subsidiary company holding company के इन्फ्लुएंस में है कि नहीं है? डिसीजन मेकिंग होगी, ओआर पास करना है कि एसआर पास करना है, है ना, कर सकते हैं कि नहीं कर सकती? तो क्या कहलाएंगी वो दोनों कंपनियां? सर रिलेटेड पर्सन कहलाएंगी। एक व्यक्ति मिस्टर ए, आप बताइए, मिस्टर ए एक कंपनी में डायरेक्टर है, एक कंपनी में डायरेक्टर है और दूसरी कंपनी में मैनेजिंग डायरेक्टर है। अब बताओ क्या मिस्टर ए, अगर मैं कहूं कि ये कंपनी का नाम एक्स लिमिटेड है, ध्यान से सुनना यार प्लीज, और इस कंपनी का नाम वाई लिमिटेड, इन दोनों के इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, इन दोनों के डिसीजन मेकिंग को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, है ना? तो रिलेटेड पर्सन, ये दोनों कंपनियां आपस में भी रिलेटेड पर्सन कहलाएंगी, कहलाएंगी कि नहीं कहलाएंगी? अब जरा इसको एक एक करके जो डेफिनेशन दी है लीगल वो समझते हैं, फिर आप बताना कि समझ में आया कि नहीं आया। देखो, such person are officer director of one another's business. एक पर्सन एक दूसरे बिजनेस में, दोनों ही बिजनेसेस में वो या तो ऑफिसर है या डायरेक्टर है, जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल के लिए ऊपर बताया, बताया कि नहीं बताया? <clears throat> ठीक है जी। Next point, such person are legally recognised partner, legally recognised partner है, जैसे कि पार्टनरशिप फर्म एबीसी लिमिटेड और एक पीक्यूआर लिमिटेड, और मिस्टर पी एबीसी में ही पार्टनर है, पीक्यूआर में ही पार्टनर है, तो ये दोनों फर्म आपस में रिलेटेड पर्सन कहलाएंगी, क्योंकि इनके जो पार्टनर हैं वो कहीं ना कहीं एक ही व्यक्ति है, तो दोनों की डिसीजन मेकिंग को वो इन्फ्लुएंस कर सकता है, तो यानी कि एक दूसरे को भी इन्फ्लुएंस कर रही है कहीं ना कहीं, तो इसीलिए मैंने कहा ये भी हम रिलेटेड पर्सन में मान लेंगे। मतलब अगर यहां से सप्लाईज यहां जाती हैं या यहां से सप्लाईज यहां आती हैं, जैसे कि मैंने कहा एक्स लिमिटेड से सप्लाईज यहां गई या यहां से सप्लाईज यहां आई, तो क्योंकि ये रिलेटेड पर्सन है और अगर ये supplies in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस में की गई हैं और इसके ऊपर कंसिडरेशन इन्वॉल्व नहीं है, तो भी हम कहेंगे कि ये Supply है। बताओ समझ में आई कि नहीं आई बात? बताओ समझ में आई कि नहीं आई ये बात? हम पढ़ क्या रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं वो ट्रांजैक्शंस जो बिना कंसिडरेशन के की जाएं और उन्हें Supply माना जाए। ठीक है, चलो, such person are employer and employee. Sir एक बार सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट में मैंने ये कहा कि अगर दो पार्टनरशिप फर्म है और दोनों के अंदर जो पार्टनर है वो सेम है, तो दोनों पार्टनरशिप फर्म आपस में रिलेटेड पर्सन कहलाएंगी। बस इतनी सी बात है।
ठीक है, तो अगर एक पार्टनरशिप फर्म से दूसरी तरफ सप्लाईज जा रही हैं, दूसरी से पहले की तरफ आ रही हैं, तो हम उसे Supply के अंदर रखेंगे, चाहे कंसिडरेशन का इन्वॉल्वमेंट वहां पर ना हो, लेकिन वो बिजनेस में हो या बिजनेस को बढ़ाने के लिए की गई हो, इस बात का ध्यान रखिएगा। ठीक है, ये बात तो आप थ्रू आउट दिस पॉइंट रखना अपने दिमाग के अंदर कि इन the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस रिलेटेड पर्सन और डिस्टिंक्ट पर्सन के बीच में ट्रांजेक्शन हो रही है। ठीक है, नहीं without consideration. Third point, employer and employee. Employer और एम्प्लॉय भी क्या है? रिलेटेड पर्सन है। मतलब अगर एक एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को सर कुछ सप्लाईज प्रोवाइड करता है तो उसे Supply मान लिया जाएगा। जी हाँ, उसे Supply मान लिया जाएगा। ये बात यहाँ बता दी गई है। समझ में आई बात की नहीं आई? जल्दी बताओ, समझ में आई कि नहीं आई ये बात? अगर एक एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को कुछ सप्लाईज प्रोवाइड करता है तो गवर्नमेंट ने कहा Supply मान लेंगे। सर एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है सोनी, टीवी बना रही है, अपने एम्प्लॉयज को टीवी बांटने शुरू कर दिया दिवाली पर, तो क्या Supply मान लिया जाएगा इसे? गवर्नमेंट ने कहा हाँ Supply मान लिया जाएगा। लेकिन अगर, लेकिन यहां पर एक छोटा सा पॉइंट है, यहां पर एक छोटा सा पॉइंट है, छोटा सा पॉइंट क्या है? अरे आ रहा हूं एंथनी, घबरा क्यों रहे हो? हाँ आ रहा हूं, आ रहा हूं, आ रहा हूं, आ रहा हूं, घबराओ मत, घबराओ मत, एक एक चीज पे आ रहा हूं। इसमें देखो बात बताएगी, provided gift not exceeding fifty thousand rupees in value in a financial year by an employer to an employee shall not be treated as supply of goods और सर्विसेज और बोथ। अगर जो आप गिफ्ट दे रहे हो उसकी कीमत पचास हजार को एक्सीड नहीं करती तो गवर्नमेंट ने कहा कि हम उसे Supply ट्रीट नहीं करेंगे, लेकिन पचास हजार से ज्यादा है, एक लाख रुपए का टीवी दे दिया, Supply मान लिया जाएगा। ठीक है, चलो ऊपर जो आपको चीजें मैंने पढ़ाई उसका एक एग्जांपल नीचे दिया गया, वो ले लेते हैं। देखो मिस प्रिया होल्ड, अच्छा ये वाला भी आया नहीं है, नेक्स्ट पॉइंट है। चलो चलो देखो थर्ड फोर्थ पॉइंट पे आ जाओ। A third person control owns hold directly और indirectly equal to और more than 25% voting stock shares of both of them. मतलब क्या कह रहे हैं, एक पर्सन डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अगर किसी थर्ड पर्सन के अंदर, किसी कंपनी के अंदर 25% या इससे ज्यादा की होल्डिंग रखता है, जिसको हम सब्सटैंशियल इंटरेस्ट भी कहते हैं, ठीक है, तो हम कहेंगे कि वो दोनों ऑर्गेनाइजेशन आपस में क्या है, रिलेटेड पर्सन। जैसे कि Miss Priya hold 30% shares of ABC limited and 35% shares of XYZ limited. 30% एक जगह पे होल्ड कर रही है एक कंपनी में, 35% एक दूसरी कंपनी में होल्ड कर रही है, तो ये दोनों कंपनियां आपस में रिलेटेड कहलाएंगी। सर अगर एक एम्प्लॉयर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को कोई चीज पे करता है तो नहीं, उस पर नहीं लगेगा, नहीं लगेगा, नहीं जीएसटी नहीं लगेगा, ठीक है। डायरेक्टरशिप फीस पे की जा रही है तो वहां पर वो टीडीएस वाले प्रोविजंस आ जाते हैं, ठीक है, ठीक है। मैं मैं आपको बताया ना कि वहां पर हमें ये देखना पड़ता है क्वेश्चन के अंदर, ये फैक्ट क्वेश्चन केस का क्या है।
ठीक है, कि वो किस नेचर की ट्रांजेक्शन है उन दोनों के बीच में, ठीक है ना, प्रोफेशनल नेचर की है या किस तरीके की है वो देखना पड़ेगा और उसके बाद ही हम डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन आएगा तो देखेंगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा। अभी ये पॉइंट क्लियर हो गया जो मैंने आपको बताया वोटिंग पावर वाला, वोटिंग राइट वाला, ठीक है ना। इसके बाद one of them control directly indirectly to other, भाई एक दूसरे को अगर डायरेक्टली इनडायरेक्टली आप कंट्रोल कर पा रहे हो, है ना, या कोई थर्ड पर्सन आपको डायरेक्टली इनडायरेक्टली कंट्रोल कर रहा है, दो ऑर्गेनाइजेशन हैं, उन दोनों ऑर्गेनाइजेशन को कोई तीसरा व्यक्ति कंट्रोल कर रहा है, तो वो दोनों ऑर्गेनाइजेशन आपस में रिलेटेड पर्सन कहलाएंगी। भाई मेरी ही <clears throat> देखो, जैसे मैं हूं, मैंने क्या करा, मैंने दो कंपनियां बना ली, ठीक है जी, एक बनाई ए लिमिटेड, एक बनाई बी लिमिटेड, ठीक है जी। अब इन दोनों कंपनियों की शेयर होल्डिंग मेजोरिटी मेरे पास है, इन दोनों कंपनियों के डिसीजन मेकिंग में इन्फ्लुएंस कर रहा हूं, तो रिलेटेड है आपस में ये, ठीक है ना। देखो यही बात बताइए, such person together control directly indirectly a third person, such person are member of the same family, same family का मेंबर है, one of them is a sole agent और सोल डिस्ट्रीब्यूटर और सोल कंसेशनरी ऑफ अदर, ठीक है जी। तो जो एग्जाम में क्वेश्चन जिस पर आता है ज्यादातर वो आपका यहां तक पूछे जाते हैं, ठीक है ना, ठीक है। अब कुछ एग्जाम्पल मैं जो आपको इसमें बताना चाहता हूं वो हम देखते हैं। ये तो बात हुई रिलेटेड पर्सन की, ठीक है। आ, ये एग्जाम्पल आप लोग चाहो तो अभी रीड कर लेना या बाद में, चलो मैं कर देता हूँ, कोई बात नहीं। देखो, Q limited has a deciding role in corporate policy, operations management and quality control of R limited. Q limited का डिसाइडिंग रोल है देखो आर लिमिटेड की डिसीजन मेकिंग में, तो क्यू लिमिटेड और आर लिमिटेड क्या कहलाएंगी, रिलेटेड पर्सन। इतनी सी बात बताई गई है, क्लियर होगी बात। तो अब मुझे एक बात बताओ आप लोग, क्या रिलेटेड पर्सन का मतलब क्लियर हो गया? क्या सर रिलेटेड पर्सन का मतलब क्लियर हो गया सभी लोगों को? चलो अब बात करते हैं डिस्टिंक्ट पर्सन की। कि सर डिस्टिंक्ट पर्सन क्या होते हैं? हमने ऊपर पढ़ा कि supplies without consideration made in the course और furtherance of person, furtherance of business between related person shall be called, shall be treated as a supply under schedule 1। वहां पर तो डिस्टिंक्ट पर्सन भी शब्द था। प्लीज माइक ऑफ कर दो अपना, अगर कुछ नहीं बोलना तो। आप, मैं बंद कर देता हूँ सबके माइक, ठीक है जी। आपको मौका दूंगा बोलने का, घबराओ मत, ठीक है। तो रिलेटेड पर्सन आपने समझ लिया। अब बात कर रहे हैं हम डिस्टिंक्ट पर्सन की, कि डिस्टिंक्ट पर्सन क्या होता है। देखो, अब a person who has obtained oblique is required to obtain more than one registration. एक पर्सन जो कि एक या एक से ज्यादा रजिस्ट्रेशन लेने के लिए लायबल है, किसी एक स्टेट के अंदर ही या एक से ज्यादा स्टेट के अंदर ही। जीएसटी में जो रजिस्ट्रेशन होता है वो स्टेट वाइज होता है, मतलब अगर आप अलग-अलग स्टेट्स में काम कर रहे हो तो आपको हर स्टेट में रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। ठीक है जी, प्रोवाइडेड कि आपकी एग्रीगेट टर्नओवर प्रिस्क्राइब्ड लिमिट को एक्सीड कर जाए। और अगर किसी भी एक स्टेट में आपकी एग्रीगेट टर्नओवर एक्सीड कर जाती है तो हर स्टेट में आपको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ जाता है। रजिस्ट्रेशन चैप्टर में हम ये बात डिटेल में पढ़ने भी वाले हैं। ठीक जी, तो यही बात बताई गई है। देखिए, और एक ही स्टेट के अंदर आप चाहो तो अगर जैसे सपोज मैं कहूं कि मिस्टर ए हैं, ठीक जी, और ये हैं उत्तर प्रदेश के अंदर काम करते हैं, बहुत बड़ा राज्य है हमारे देश का, ठीक है, इनके चार प्लेस ऑफ बिजनेस है या तीन है मान लो, ए बी सी, एक और ले लो यार डी, ठीक। अब मिस्टर ए की अगर टर्नओवर सपोज 25 लाख रुपए हो जाती है, ठीक है, ये गुड्स और सर्विसेज दोनों प्रोवाइड करते हैं, तो इन्हें रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा उत्तर प्रदेश के अंदर। तो अब इनके पास, और ये सिर्फ उत्तर प्रदेश में ही काम करते हैं, तो इनके पास गवर्नमेंट ने एक ऑप्शन दिया है कि ये चाहें तो हर एक प्लेस ऑफ बिजनेस के लिए एक अलग रजिस्ट्रेशन ले ले, और चाहे तो एक ही रजिस्ट्रेशन ले ले, मतलब एक ही जीएसटी नंबर ले ले, और इसमें से किसी एक प्लेस ऑफ बिजनेस को अपना principal place of business declare कर दे और बाकी प्लेस ऑफ बिजनेस को additional place of business declare कर दे। आप एग्जाम में कभी ऐसे मत लिख के आना। समझ में आती है बात? समझ में आती है बात? मैं बता रहा हूं आपको कि मतलब क्या है डिस्टिंक्ट पर्सन का, थोड़ा सा वाइड है कॉन्सेप्ट, तो इसीलिए पकड़ के रखिएगा जरा ध्यान से, ठीक है, चीजों को। तो यहां पर ये जो ए बी सी डी है, ठीक है ना, देखो ध्यान से, वापस आओ डेफिनेशन पे। A person who has obtained or is required to obtain more than one registration, whether in one state or union territory or more than one state or union territory, shall in respect of each such registration be treated as a distinct person. हर एक रजिस्टर्ड प्लेस के लिए वो डिस्टिंक्ट पर्सन कहलाएगा। एक बड़ा ही सरल सा एग्जांपल इसके लिए नीचे दिया गया है। मोहन जो कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, इनका रजिस्टर्ड ऑफिस है दिल्ली के अंदर, और इन्होंने पश्चिम बंगाल में एक अपनी ब्रांच ओपन करी, ठीक, पश्चिम बंगाल में एक अपनी ब्रांच ओपन करी। देखो, Mohan chartered accountant has registered office in Delhi, he has obtained registration in the state of West Bengal in respect of his newly open branch office. Mohan ji यहां पर अपनी दोनों देखिए ट्रीटेड क्या है, distinct person in respect of West Bengal और दिल्ली रजिस्ट्रेशन के लिए। समझ में आती है बात? समझ में आती है बात? बताइए, डिस्टिंक्ट पर्सन समझ में आती है बात? हाँ जी। तो अगर एक प्लेस ऑफ बिजनेस से दूसरे प्लेस ऑफ बिजनेस पर गुड्स या सर्विसेज सप्लाई की जाएंगी बिना कंसिडरेशन के इन the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, तो गवर्नमेंट ने कहा हम उसे जीएसटी मान लेंगे सप्लाई। ठीक है, ये होगी बात डिस्टिंक्ट पर्सन की। ठीक है, समझ में आती है बात?
इसके साथ साथ देखो एक टर्म और आती है, establishment of distinct person. Establishment of distinct person, इसका क्या मतलब होता है, ध्यान से देखिए। Where a person who has obtained or is required to obtain registration in a state or in territory in respect of an establishment has an establishment in another state or in territory. ऊपर और यहां फर्क इतना है कि ऊपर आपकी जो एस्टैब्लिशमेंट थी वो एक ही स्टेट में भी हो सकती थी और दूसरे स्टेट में भी हो सकती थी। एस्टैब्लिशमेंट ऑफ डिस्टिंक्ट पर्सन में जो आपकी दूसरी एस्टैब्लिशमेंट है वो दूसरे स्टेट में होगी, ठीक है, चाहे वो रजिस्टर्ड हो चाहे अनरजिस्टर्ड हो। तो ये जो दोनों एस्टैब्लिशमेंट है आपकी, ये आपस में डिस्टिंक्ट पर्सन कहलाएंगी, एस्टैब्लिशमेंट ऑफ डिस्टिंक्ट पर्सन। ये बात यहां बताई गई है। ऊपर क्या बात बताई थी कि जो एक स्टेट में है, एक स्टेट में भी हो सकती है, दूसरे स्टेट में भी हो सकती है, ठीक है, यहां पर वो दूसरे स्टेट में होगी। एग्जाम्पल देखो इसका, एग्जाम्पल देखो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखो, Rishabh enterprises, a registered supplier, owns an air conditioned restaurant in Vivar, Maharashtra. Maharashtra में एक जगह है विवार, वहां पर उनका एक एयर कंडीशन्ड रेस्टोरेंट है। अब रेस्टोरेंट ओनर है तो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। कभी भी रेस्टोरेंट वाले आपको सर्विस प्रोवाइड करते हैं कि गुड्स प्रोवाइड करते हैं? वो हमें सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। ये मत बोलना कि खाना देते हैं सर तो वो तो गुड्स होगा, नहीं, सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। It has open a liquor shop in Raipur, Uttarakhand for trading of alcoholic liquor for human consumption, है ना। और आप अगर कोई ऐसा सामान बेच रहे हो जो जीएसटी में टैक्सेबल ही नहीं है, तो फिर आपको जीएसटी में रजिस्ट्रेशन लेने की भी रिक्वायरमेंट नहीं है। बात समझ में आ रही है? आपको जीएसटी में रजिस्ट्रेशन लेने की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक जी। आ, वैसे एग्जेम्प्ट और नॉन टैक्सेबल ये दो अलग अलग चीजें होती हैं। एग्जेम्प्टेड वो होता है जो जीएसटी के दायरे में आता है, लेकिन for the time being government ने उसे एग्जेम्प्ट कर रखा है। Outside the scope of GST ये है कि जो जीएसटी के दायरे से बाहर है, जिसपे गवर्नमेंट जीएसटी चार्ज नहीं कर सकती, ठीक है, ये फर्क है दोनों में। देखो, since supply of alcoholic liquor for human consumption in Uttarakhand is non taxable supply, Rishabh Enterprises is not required to obtain registration within the same in Uttarakhand. Uttarakhand में रजिस्ट्रेशन लेने की रिक्वायरमेंट नहीं है। In this air condition, in this case, air conditioned restaurant in Maharashtra and liquor shop जो कि उत्तराखंड में है, shall be treated as establishment of distinct person supply by Maharashtra Uttara, uh, restaurant to Uttarakhand shop in the course or furtherance of business even without consideration will qualify as supply. अगर रेस्टोरेंट में लिकर सप्लाई करना, लिकर सर्व करने के लिए वो अपनी उत्तराखंड वाली जो भी उनकी शॉप है वहां से लिकर मंगवा रहे हैं, चाहे बिना पैसे के, क्योंकि एक ही व्यक्ति का बिजनेस है, है ना, तो गवर्नमेंट कह रही है कि हम इसे क्या मानेंगे, सप्लाई मानेंगे, ठीक है। इसका मतलब सर जो अभी अभी बात रामचंद्र जी ने कही हमसे कि स्टॉक ट्रांसफर भी यानी कि सप्लाई हो जाएगा, ये तो बड़ी गलत बात हो गई, ये तो बड़ी गलत बात हो गई, हो गई कि नहीं हो गई? भाई ध्यान से समझना जरा, ध्यान से समझना। एक एग्जांपल ले रहा हूं आप लोगों के साथ में।
एक एग्जांपल ले रहा हूं, मिस्टर ए, मिस्टर ए वापस उत्तर उत्तर प्रदेश चलते हैं, ठीक है, यहीं पे लिया हुआ है देखो, इनका फैक्ट्री है लखनऊ के अंदर, इसी इमेज में समझ लेते हैं, ठीक है, और शोरूम है दिल्ली के अंदर, ठीक, फैक्ट्री है लखनऊ के अंदर, शोरूम है दिल्ली के अंदर, गारमेंट की फैक्ट्री है, ठीक है, गारमेंट्स मैन्युफैक्चर करते हैं, शर्ट्स बनाते हैं और ठीक है इस तरीके के काम करते हैं, ये कपड़े वगैरह बनाते हैं, और यहां से सामान बना, फैक्ट्री से चला और यहां पर आ गया। अब क्योंकि ये दोनों देखो, ये एक लखनऊ में एक दिल्ली में, डिस्टिंक्ट पर्सन, और है तो एक ही व्यक्ति की भाई, दुकान तो एक ही व्यक्ति की है भाई, वही बना रहा है वही बेच रहा है। अब उसने अपना सामान यहां से यहां भेजा, सपोज अगर उसने दस लाख रुपए का सामान भेजा तो गवर्नमेंट कहेगी दस लाख को हम Supply मान लेंगे और इस पे आपसे टैक्स ले लेंगे। तो क्या आपको लग रहा है कि ये कहीं ना कहीं ज्यादती हो रही है, कहीं ना कहीं ज्यादती है कि यार मैं ही तो बना के बेच रहा हूं और मेरी दुकान पर ही तो गया है वो, अभी क्यों टैक्स ले रहे हो, बिकने तो दो, मुझे पैसा आने तो दो, अभी तो आया ही नहीं है। बात की नहीं बात? तो गवर्नमेंट ने इसका जवाब दिया। मैंने क्या कहा था, जीएसटी कंजम्पशन बेस्ड टैक्स है। तो मैंने क्या कहा था, GST is consumption based tax, जिस स्टेट में कंजम्पशन हुई वहां पर हम जो है जीएसटी जो है वो देंगे। तो गवर्नमेंट ने देखो इसका जवाब ये दिया, इसका जवाब ये दिया कि अगर आपके जो दो प्लेस ऑफ बिजनेसेस हैं जहां से बनकर जहां इन पर आपने सिंगल रजिस्ट्रेशन ले रखा है, अगर आपने सिंगल रजिस्ट्रेशन ले रखा है तो हम जीएसटी नहीं चार्ज करेंगे, हम फिर उसे जीएसटी चार्ज नहीं। लेकिन अगर आपने दोनों के लिए अलग अलग रजिस्ट्रेशन ले रखा है तो जीएसटी आपको देना पड़ेगा। हाँ जी, तो मैं आपसे कह रहा था कि सर अगर अलग अलग रजिस्ट्रेशन ले रखा है तो गवर्नमेंट कह रही है कि हम उसे Supply मानेंगे और उस पर आपको जीएसटी पे करना पड़ेगा। उस केस में होता क्या है, देखो यहाँ से Supply दी गई यहाँ पर, तो इस दस लाख रुपए के ऊपर टैक्स बनेगा तो इसको आईटीसी मिल जाएगा, ठीक है ना, इनको आईटीसी मिल जाएगा और इन्होंने इनके आउटपुट टैक्स तो वो क्रेडिट में आप एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर सिंगल अलग अलग रजिस्ट्रेशन है तो आपको जीएसटी पे करना पड़ेगा, सिंगल रजिस्ट्रेशन है तो जीएसटी नहीं लगेगा। देखो, transfer between two units of a legal entity under a single registration apparently within the same state will not consider supply, this can be understood with the help of the following example. अगर आपने एक ही स्टेट के अंदर सिंगल रजिस्ट्रेशन में ये ट्रांसफर कर रहे हो तो हम उसे Supply नहीं मानेंगे स्टॉक ट्रांसफर को, ठीक है। लेकिन अगर आपने सेम स्टेट के अंदर अलग अलग रजिस्ट्रेशन ले रखा है या अलग स्टेट में हो, ठीक है ना, और अलग स्टेट में हो तो आपको स्टेट वाइज रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है, तो तुम्हारा रजिस्ट्रेशन लेना ही पड़ेगा, तो फिर हम उसे Supply ट्रीट करेंगे। ये बात गवर्नमेंट ने यहाँ पर बताई है, ठीक है जी, समझ में आती है बात। जो एग्जाम्पल मैंने आपको अभी बताया बोलकर वो यहाँ पर लिखा गया, देखिए रवूबी transfer fabric transfer 1000 shirts from his factory located in Lucknow to his retail showroom in Kanpur. अब देखो लखनऊ और कानपुर उत्तर प्रदेश के अंदर आते हैं, ठीक, एक ही स्टेट में है, है ना। So the same can be sold from there. अब अगर अगर इन्होंने लखनऊ और कानपुर के लिए अलग अलग रजिस्ट्रेशन ले रखा है तो हम इसे Supply मानेंगे और इसमें जीएसटी इनको पे करना पड़ेगा। लेकिन अगर सिंगल रजिस्ट्रेशन है तो जीएसटी नहीं लगेगा। देखो, so that the same can be sold from there, it can be taken one registration in the state of Uttar Pradesh declaring Lucknow as a principal place of business and Kanpur showroom as additional place of business. जो बात मैंने आपको बताई, अगर आप एक ही स्टेट के अंदर अलग अलग प्लेस ऑफ बिजनेस के लिए रजिस्ट्रेशन ले रहे हो सिंगल, तो एक प्लेस को प्रिंसिपल प्लेस डिक्लेयर करो और बाकियों को एडिशनल प्लेस डिक्लेयर कर दो। समझ में आती है बात? ठीक है। Since no consideration is charged supply goods from the retail showroom, same Uttar Pradesh under single registration do not constitute supply. हाँ, एक पर्सन कितने भी रजिस्ट्रेशन ले सकता है, कितने भी रजिस्ट्रेशन। आप अगर 50 बिजनेस कर रहे हो और आप चाहते हो कि पचासों बिजनेसेस के लिए अलग अलग रजिस्ट्रेशन हो तो ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। समझ में आती है बात? कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। तो स्टॉक ट्रांसफर, ध्यान क्या रखना है स्टॉक ट्रांसफर के केस में, अगर सिंगल रजिस्ट्रेशन Supply नहीं है, अलग अलग रजिस्ट्रेशन Supply माना जाएगा। समझ में आ गई बात? और Supply माना जाएगा तो जीएसटी भी जीएसटी भी लगेगा। शेड्यूल वन पूरा नहीं हुआ, अभी कुछ चीजें बाकी हैं, ठीक है। तो ये तो बात हुई कि पहले की पॉइंट में हमने क्या पढ़ा था, परमानेंट ट्रांसफर और disposal of business asset on which ITC has been taken. Second, supply of goods और services between related person और between distinct person made in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। जो मेन कॉन्सेप्ट है यहाँ पर वो ये पकड़ के रखो कि अगर रिलेटेड पर्सन और डिस्टिंक्ट पर्सन के बीच में गुड्स ट्रांसफर हो रही हैं without consideration in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, उसे Supply ट्रीट किया जाएगा। समझ में आती है बात? समझ में आती है बात? चलो अब चलते हैं एक और बहुत मजेदार पॉइंट पर। नेक्स्ट पॉइंट आपका है एजेंट और प्रिंसिपल के बीच में। सर एजेंट सप्लाईज दे रहा, प्रिंसिपल एजेंट को ट्रांसफर कर देता है, एजेंट आगे बेच देता है। तो एजेंट से प्रिंसिपल पर जो ये जा रहा है सामान, क्या इसको Supply मान लिया जाए या नहीं, इसके ऊपर हम बात करने वाले हैं। तो नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और बड़े ही आराम से समझते हैं, बड़े ही आराम से समझते हैं। उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोगों को समझ में आ रहा है। प्लीज बताते रहिएगा, जरा सा भी डाउट आए, दिक्कत आए, ठीक है, ध्यान से समझना। Supply of goods by a principal to his agent, goods की Supply की जाती है प्रिंसिपल से एजेंट को, जहां पर एजेंट ये अंडरटेकिंग देता है कि प्रिंसिपल के बिहाफ पर वो गुड्स को सेल करेगा, तो गवर्नमेंट ने कहा इसे Supply मान लिया जाएगा। या फिर एजेंट प्रिंसिपल के लिए गुड्स प्रोक्योर करता है। सर एग्जांपल लो, मजा नहीं आ रहा। हाँ एग्जांपल लेता हूं, ध्यान से देखो एक एग्जांपल। मिस्टर मिस्टर ए, ठीक है जी। मिस्टर पी मैंने इसलिए रखा क्योंकि आपको समझने में आसानी होगी, ये प्रिंसिपल है और ये एजेंट है, ठीक जी। समझ में आती है बात इतनी? अब यहां से यहां पर गुड्स जा रहे हैं, ठीक, तो गुड्स बिकेंगे, फिर क्या है जी आपका सामान जब बिकेगा तो पैसे आएंगे, तो ये इनको पेमेंट कर देंगे। तो गवर्नमेंट ने कहा कि अगर प्रिंसिपल गुड्स ट्रांसफर करता है एजेंट को, मिस्टर पी ट्रांसफर कर रहे हैं मिस्टर ए को, ताकि ये आगे यहां से फाइनल कंज्यूमर्स को बेचें, तो हम इसे Supply ट्रीट करेंगे, ठीक जी। या फिर एजेंट, ये मार्केट है, ये क्या है, मार्केट है। कौन सी मार्केट है? सपोज ये उत्तर प्रदेश की मार्केट है। ये कहां बैठे हैं? ये बैठे हैं हरियाणा में, ठीक जी। अब इन्होंने इनको कहा कि यार मुझे ना कुछ सर्टेन गुड्स चाहिए और आप अपनी मार्केट में पता करो और यहां से ये गुड्स मुझे मतलब अरेंज करवा के दे दो। इन्होंने कहा ठीक है, ये पहुंचे मार्केट में, इन्होंने गुड्स देके और यहां से गुड्स इनके पास ट्रांसफर करा दिए। तो इसे क्या कहते हैं? प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स, ठीक है जी। तो मिस्टर ए अब मिस्टर पी के लिए गुड्स अरेंज करवा रहे हैं, समझ में आ रही बात? तो क्या इसे Supply ट्रीट किया जाएगा? गवर्नमेंट ने कहा हाँ इसे Supply ट्रीट किया जाएगा, लेकिन यहां पर बस एक कंडीशन बताई गवर्नमेंट ने कि प्रिंसिपल से एजेंट पे जाएं या एजेंट से प्रिंसिपल पे जाएं। Supply तभी माने जाएगा जब यहां पर प्रिंसिपल और एजेंट का रिलेशनशिप एग्जिस्ट करे। अब ये प्रिंसिपल और एजेंट का रिलेशनशिप कैसे एग्जिस्ट करता है, इसको जरा ध्यान से समझ लीजिएगा। बहुत सिंपल सी बात बताई गवर्नमेंट ने। गवर्नमेंट ने कहा कि अगर एजेंट अपने बिहाफ पर इनवॉइस इशू कर सकता है तो वो एजेंट है, अदरवाइज नहीं है। मतलब सर अगर मैं कहूं कि मिस्टर पी ने यहां पर इनको एक हजार कैलकुलेटर दिए, ठीक है जी, एक हजार कैलकुलेटर अगर मिस्टर पी ने मिस्टर ए को दिए और कहा सेल करो, और मिस्टर ए जब इसकी सेल करते हैं तो इनवॉइस बनाते हैं वो मिस्टर पी के नाम पे बनाते हैं कि मिस्टर पी की मतलब नाम आता है, सप्लायर का नाम क्या आता है वहां पर, मिस्टर पी। तो यहां पर प्रिंसिपल और एजेंट का रिलेशनशिप एग्जिस्ट नहीं करता और ये जो पी से ए तक के हजार कैलकुलेटर आए हैं इन पर जीएसटी नहीं लगेगा। सपोज सात सौ रुपए का एक कैलकुलेटर है और सात लाख रुपए के आए हैं, ठीक जी, तो गवर्नमेंट कह रही है इस पे जीएसटी नहीं लगेगा। लेकिन अगर सेल करते वक्त मिस्टर ए अपना नाम देते हैं इनवॉइस पे सप्लायर की जगह पर कि मिस्टर ए सप्लाई कर रहे हैं, तो गवर्नमेंट ने कहा ये प्रिंसिपल और एजेंट का रिलेशनशिप है, और फिर यहां से मिस्टर पी से जब मिस्टर ए पे गुड्स गए, मतलब इस सात लाख रुपए पर आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। बताओ समझ में आई बात कि नहीं आई? बताइए समझ में आई कि नहीं आई? ठीक है जी। सेम वे अगर mister A as agent mister market से मिस्टर पी के लिए गुड्स अरेंज करवाते हैं और मिस्टर ए क्या बोलते हैं, जो भी मैं यहां पर एक और ले लेता हूं, आ रहा हूँ, रिपीट कर रहा हूँ, रिपीट कर रहा हूँ। यहाँ पर एक व्यक्ति और ले लेते हैं, मिस्टर एस। मिस्टर एस वो व्यक्ति हैं जो मिस्टर पी ने जो गुड्स मांगे हैं वो Supply करेंगे, और मिस्टर ए कहते हैं कि बिल मेरे नाम पर बनाओ, सामान वहां पहुंचा दो। बिल मेरे नाम पर बनाओ, सामान वहां पहुंचा दो। तो हम क्या कहेंगे कि एजेंट और प्रिंसिपल का रिलेशनशिप एग्जिस्ट करता है, और ये जो गुड्स ट्रांसफर हो रहे हैं इस पर Supply under GST माना जाएगा इसे, और टैक्स लगाया जाएगा। ठीक है, अगर मिस्टर ए कहते हैं कि सर बिल बनाओ मिस्टर पी के नाम पर और उनके नाम पर गुड्स वहां पे भेज दो, मुझे कुछ लेना देना नहीं है, मेरे नाम पे कुछ नहीं बनने वाला, ठीक, तो हम कहेंगे कि मिस्टर ए प्रोक्योरमेंट एजेंट है, एजेंट नहीं है, और फिर से Supply नहीं माना जाएगा। <clears throat> अब मैं वापस चलता हूं जरा लॉ पर, और फिर उसके बाद आपको एग्जाम्पल के साथ समझाता हूं। वापस देखो, वापस देखो, by an agent to his principal where agent undertakes to receive such goods on behalf of the principal. अगर एजेंट के लिए प्रिंसिपल गुड्स रिसीव करता है, ठीक है, कहीं से, और फिर उसे ट्रांसफर करवाता है, तो गवर्नमेंट कह रही है कि हम उसे जीएसटी जो है लेंगे। मतलब इसका क्या है कि एजेंट अपने नाम पर बिल बनवा रहा है, है ना। तो ध्यान आपको क्या रखना है कि बिल जो है वो एजेंट के नाम पर अगर बन रहा है तो रिलेशनशिप ऑफ प्रिंसिपल और एजेंट एग्जिस्ट करेगा, और प्रिंसिपल और एजेंट के बीच में जो भी सप्लाईज हो रही हैं उस पर जीएसटी लगेगा। लेकिन अगर एजेंट के नाम पर बिल नहीं बन रहा है तो वहां पर जीएसटी नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि प्रिंसिपल और एजेंट के बीच में जो ये ट्रांसफर हो रहा है, जो Supply हो रही है, इसे जीएसटी नहीं मानेंगे। समझ में आती है बात कि नहीं आती? बताओ, बताइए, समझ में आती है बात कि नहीं आती? फर्स्ट वाले में ए से प्रिंसिपल से एजेंट पे गई, एजेंट अपने नाम पर बिल इशू करके आगे बेच रहा है, प्रिंसिपल और एजेंट के बीच में जो Supply हुई टैक्सेबल। एजेंट अपने नाम पर बिल नहीं इशू करता, प्रिंसिपल के नाम पर इशू करता है, Supply नहीं मानोगे। ठीक है जी। और सबसे जरूरी चीज यहां पर सिर्फ गुड्स को शामिल किया गया है, सबसे जरूरी चीज यहां पर गुड्स को शामिल किया गया, सिर्फ Supply शब्द नहीं है। देखो, तो only supply of goods, not supply of service covered here. मतलब Supply ऑफ सर्विस के केस में, Supply ऑफ सर्विस के केस में हमेशा वो Supply मानी जाएगी। ठीक है, अब चलते हैं इसके एग्जाम्पल पर ताकि आपको ये और अच्छे से क्लियर हो जाए। एग्जाम्पल मैंने स्टडी मटेरियल से ही ली है अगेन, ताकि आप लोगों को अलग से कुछ ढूंढना ना पड़े किताबों में। ठीक, समझ में आया कि नहीं आया? बोर तो नहीं हो रहे हो? थक तो नहीं गए? ठीक है, चलो अब एग्जाम्पल ले लेते हैं ताकि ये चीज और अच्छे से दिमाग में हमारे बैठ जाए। देखो, Anmol appoint Bholu to procure certain goods from the market. Anmol ने किसको अपॉइंट किया? भोलू को। क्यों? ताकि वो उसके लिए मार्केट में कुछ प्रोक्योर कर सके goods. Bholu identify various suppliers who can provide the goods by as desired by Anmol and ask the supplier Golu to send the goods and to issue the invoice directly to Anmol.
क्या कहा? भोलू ने गोलू को आइडेंटिफाई किया जो कि सप्लायर बन सकता है, जैसे गुड्स मांगी है अनमोल ने, और भोलू ने गोलू को क्या कहा कि अनमोल के नाम पे इनवॉइस बनाओ सीधा, बस यही बात लिखी है, देख लो। In this scenario Bholu is only acting as a procurement agent and has and has in no way involved himself in the supply or receipt of the goods. Hence, in the accordance with the provision of this act, Bholu is not an agent of Anmol for the supply of goods in term of Schedule 1. और जब Schedule 1 में इसे एजेंट नहीं मान रहे तो Supply भी नहीं मान रहे, जब Supply नहीं मान रहे तो जीएसटी भी नहीं लोगे। समझ में आ गई बात? एक और एग्जांपल, एक और एग्जांपल, एक और एग्जांपल, <clears throat> एक और एग्जांपल देखो। Money Money Bank, a banking company appoints Mandar auctioneer to auction certain goods. Auctioneer कौन होता है? जो नीलामी लग, बोली लगवाएगा, नीलामी लगवाएगा ना गुड्स की। The auctioneer arrange the auction and identifies the potential bidder. Auctioneer ने ऑक्शन अरेंज करी और पोटेंशियल बिडर्स को आइडेंटिफाई किया। The highest bid is accepted and the goods are sold to the highest bidder. ऐसा ही होता है भाई, जो सबसे ज्यादा ऊंची बोली लगाता है उसको गुड्स मिल जाते हैं। By Money Money Bank Limited. The invoice for the supply of goods is issued by Money Money Bank to the successful bidder. ये जो uh, मंदार है ये एजेंट और प्रिंसिपल है या नहीं? Invoice for the supply of goods issued by Money Money Bank. बार बार मैं ये बात बोल रहा हूं, तो आंसर करने से पहले इस बात को पढ़ लेना, जिसने भी आंसर यस लिखा था वो नलायक आदमी, ध्यान से सुनो। तो देखो, auctioneer is merely providing auctioneering services with no role play with the supply of the goods. तो इसे Supply एजेंट ट्रीट नहीं किया जाएगा और फिर यहां पर इसे Supply भी नहीं माना जाएगा। ठीक है जी, कोई बात नहीं है ना, जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। एक और छोटा सा एग्जांपल, एक और छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं। Gautam an artist appoint Gambhir auctioneer to auction his painting. Gautam एक पेंटर है, गंभीर को अपॉइंट कर दिया। हमारे टाइम पे तो एक क्रिकेटर हुआ करता था, अभी भी है शायद, है ना, खेलते, अब तो शायद रिटायरमेंट ले ली। तो Gambhir arrange for the auction and identifies the potential bidder. Gambhir ji ने आइडेंटिफाई किया पोटेंशियल बिडर को। द हाईएस्ट बिड जो करेगा उसे पेंटिंग दे दी जाएगी। The invoice for the supply of the painting is issued by the Gambhir. ओ हो हो, इनवॉइस कौन इशू करेगा? गंभीर इशू करेगा सर। किसके बिहाफ पे कर रहा है काम? गौतम के बिहाफ पे कर रहा है, on the behalf of the Gautam, but in his own name, and the painting is delivered to the successful bidder. तो बताओ यहां पर क्या होगा? एजेंट और प्रिंसिपल का रिलेशनशिप एग्जिस्ट करता है, ये Supply है, गौतम ने जो पेंटिंग दी है गंभीर को, इस पे जीएसटी चार्ज किया जाएगा। यही बात लिखी है, ठीक है जी। This scenario is covered under para three of schedule one. Clear होगी बात? अगर क्वेश्चन आया एग्जाम में एजेंट और प्रिंसिपल के ऊपर, कर दोगे कि नहीं करोगे ये बताओ।
एग्जाम में क्वेश्चन आया कर लोगे? <clears throat> चलो अब एक छोटे सी चीज जो आपके दिसंबर 21 एग्जाम में मेरे ख्याल से पूछी गई थी, आपके स्टडी मटेरियल में दी गई है, और कुछ इसमें बताना नहीं है, मैं बस आपको दिखा रहा हूँ, रीड आप अपने आप करिएगा, ठीक है। ये आपके लिए होमवर्क है, ये आपके लिए गिफ्ट है मेरी तरफ से जो मैंने आज आपको दिया, ठीक है। छोटे छोटे गिफ्ट मैं ऐसे कोशिश करूंगा कि आने वाली क्लासेस में आपको देता रहा हूँ। मैं आपको बस समझा देता हूँ यहाँ पर क्या बात बताई गई है। डेल क्रेडी एजेंट होता है एक, ठीक है ना, ये भी आम एजेंट की तरह ही होता है, बस इस एजेंट का काम क्या होता है कि ये ना आपकी पेमेंट की गारंटी दे देता है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मिस्टर ए हैं, ठीक जी, इन्होंने मिस्टर बी को, जो कि एक डेल क्रेडी एजेंट है, ठीक है ना, अपॉइंट किया, और आगे इन्होंने सप्लाईज दी है मिस्टर ए ने किसको, मिस्टर सी को। तो यहां पर क्या होता है सर, मिस्टर ए सप्लाई कर रहे हैं थ्रू एजेंट, ठीक है ना। तो यहां पर सपोज अगर मैं कहूं कि 10 लाख की पेमेंट है, ठीक है, तो जो मिस्टर बी है ना, being a del credit agent, ये इंश्योर करते हैं कि मिस्टर ए का पैसा डूबेगा नहीं, ये अगर नहीं देंगे मिस्टर सी तो ये मिस्टर बी से, मिस्टर बी जो है अपनी जेब से पे करेंगे। तो इस सिचुएशन में जो कमीशन चार्ज की जाती है एजेंट के द्वारा वो भी हाई रहती है, क्योंकि रिस्क हाई है कमीशन का यहाँ पर, ठीक है। तो यही बात बताई गई है, क्या ये जो डीसीए है ये स्केड्यूल 1 के अंदर आता है, मतलब अगर मिस्टर ए ने विदाउट कंसिडरेशन मिस्टर बी को सप्लाईज प्रोवाइड करी है और मिस्टर बी इनके बिहाफ पर आगे सेल कर रहे हैं, तो क्या ये सप्लाई माना जाएगा स्केड्यूल 1 के अंदर या नहीं? तो यहां पर भी जो मैंने आपको ऊपर कॉन्सेप्ट बताया वही लगेगा। ऊपर मैंने क्या कॉन्सेप्ट बताया आप बताओ मेरे को, इनवॉइस वाली कहानी जो मैंने आपको बताई ना ऊपर कंसाइनमेंट में पढ़ाया था, चलो अच्छी बात है, तो वही बात यहाँ पर भी है, ठीक है ना। अगर वो आप अपना इनवॉइस अपने नाम पे इशू कर पा रहे हो, देखो by the DCA in his own name the DCA will fall under the ambit of agent, और अगर एजेंट बन जाएगा तो स्केड्यूल 1 लग जाएगा, और अगर एजेंट नहीं बनता तो नहीं लगेगा, ठीक है। यही बात यहाँ बताई गई है, ठीक है जी। सेकंड पैराग्राफ में क्या बताया गया जरा सेकंड पॉइंट में वो बताता हूँ। हाँ, invoice in the name of DCA then supply, otherwise not supply, ठीक है जी। सेकंड में ये बताया कि डीसीए जो है, सेकंड पॉइंट में क्या बताया, आप रीड प्लीज कर लेना, मैं थोड़ा सा इसको नहीं पढ़ा रहा हूँ, रीजन बीइंग मैं चाहता हूँ कि आप खुद करें, ठीक है ना, ये मैं जान के होमवर्क दे रहा हूँ। मिस्टर सी, ठीक है, मिस्टर डीसीए, इनका नाम डीसीए ही रख देते हैं, यहां से यहां, यहां से यहां, ठीक है। अब आप एक बात समझना जरा, यहाँ पे हुआ क्या रहा है सेकंड पैराग्राफ में। सेकंड पैराग्राफ में ये कह रहे हैं कि अगर DCA short term loan facility provide कर देता है, सपोज मिस्टर ए ने गुड्स यहां दी, इन्होंने यहां दी, और ये जो है देखिए इन्होंने कहा कि आपको हमें पेमेंट इसको हटाओ, चलो मैं आपको रीड ही करवा देता हूँ तो डायरेक्ट समझ में आसानी होगी। देखो, whether the temporary short-term transaction based on loan extended by the DCA to the recipient for which interest is charged by the DCA is to be included in the value of goods being supplied by the supplier where DCA is not uh, an agent under para 3 of schedule 1. क्या कह रहे हैं आप ना, एक सेक्शन पढ़ोगे सेक्शन 15 वैल्यू ऑफ Supply के अंदर, जिसमें ये बात बताई जाती है कि अगर डिले की जाती है पेमेंट और इसकी वजह से सप्लायर इंटरेस्ट वगैरह कुछ चार्ज करता है तो उसे वैल्यू ऑफ Supply में ऐड कर दिया जाता है ट्रांजेक्शन वैल्यू के अंदर, ठीक है। अब यहां पर ये कह रहे हैं कि अगर मिस्टर डीसीए ने short term loan facility provide कर दी रिसिपिएंट को, ठीक है, जिसके लिए डीसीए कुछ इंटरेस्ट चार्ज कर रहा है, सपोज यहां से गुड्स जो वैल्यू Supply की गई वो एक लाख रुपए की है, ठीक। अब ये पेमेंट जो है मिस्टर सी को करनी है, मिस्टर सी डीसीए को करेंगे, ये आगे ट्रांसफर कर देंगे। अब मिस्टर डीसीए क्या करते हैं, कहते हैं कि सर ठीक है, आपको दिक्कत आ रही पेमेंट करने में, मैं आपको एक महीने का क्रेडिट पीरियड दे देता हूं, मतलब आप एक महीने बाद पेमेंट कर देना। अब अगर मिस्टर डीसीए एक महीने का क्रेडिट पीरियड दे रहे हैं तो इंटरेस्ट भी चार्ज करेंगे। एक लाख रुपए की वैल्यू ऑफ Supply, सेक्शन पंद्रह कहता है कि अगर इंटरेस्ट चार्ज किया जाता है तो उसे वैल्यू ऑफ Supply में ऐड करो और फिर उस पर जीएसटी चार्ज करो। तो सवाल यहां पर यह खड़ा हुआ कि डीसीए ने जो ये short term loan facility provide करी मिस्टर सी को, क्या इसे इसके अंदर ऐड कर देना चाहिए? सपोज यहां पर इंटरेस्ट का अमाउंट बन जाता है एक हजार रुपए, ठीक, तो क्या इस एक हजार को एक लाख के अंदर ऐड कर देना चाहिए और पूरे एक लाख एक हजार पे टैक्स लगना चाहिए? ये सवाल है यहां पर, सवाल ये है, ठीक है, बताओ क्या इस पे लगना चाहिए? तो इसके लिए भी वही जवाब है, इसके लिए भी वही जवाब है। अगर डीसीए ने जो Supply करी है, अगर डीसीए ने जो Supply करी है, देखो यहां पर लिखा है where DCA is not an agent, अगर डीसीए एजेंट नहीं है, अगर डीसीए एजेंट नहीं है तो फिर ये जो इंटरेस्ट चार्ज कर रहा है ये भी वैल्यू ऑफ Supply में ऐड नहीं होगा। यही बात लगाई गई है, देखो क्लैरिफिकेशन की फॉर्म में। It is clarified that in case where the DCA is not an agent, the temporary short-term transaction based loan being provided by DCA to the buyer is a supply of service by DCA to the recipient. DCA ने और डीसीए ने रिसिपिएंट को Supply दी है, यहां पर मिस्टर ए ने मिस्टर सी को नहीं दी, जो क्रेडिट फैसिलिटी दी है मिस्टर ए ने नहीं दी, ये डीसीए ने मिस्टर सी को दी है, ये प्रिंसिपल टू प्रिंसिपल दी गई Supply है, प्रिंसिपल टू एजेंट नहीं है, तो इस पे जीएसटी भी नहीं लगेगा। ये बात बताइए। Therefore interest being charged by the DCA would not form part of the value of supply of goods supplied by the supplier. Clear है बात? और अगर डीसीए एजेंट है और एजेंट है और उस केस में आपने क्रेडिट फैसिलिटी दी है तो क्या होगा बता दो मुझे। ऊपर उन्होंने खुद ही बताया कि डीसीए एजेंट नहीं है तो नहीं होगा, और अगर डीसीए एजेंट है तो आप ऐड कर दोगे वैल्यू ऑफ Supply के अंदर। यही बात बताई गई देखो नीचे यहाँ पर लिखकर।
ये देखो यही बात बताई गई है। It is further clarified the value of interest charged by such credit would be required to be included in the value of supply if DCA is agent. अगर डीसीए एजेंट है तो देखो आप ये बताइए <clears throat> समझ में आ गया सभी लोगों को जितना मैंने बताई बात अभी बात है। चलो वापस आ जाओ जी, सुनिए ध्यान से। नेक्स्ट हमारा शेड्यूल वन में पॉइंट है सर, अगर आप इंपोर्ट ऑफ सर्विस करते हो तो हम उसे जीएसटी के अंदर रखेंगे। अब ये जो मैं ये जो बातें यहाँ पे तीन लिखी है ना, इन बातों को मैं एक सिंपल से चार्ट से समझा देता हूँ। बस अगर आपके पास परफेक्ट रिवीजन बुक है तो यहाँ पर डिस्टिंक्ट पर्सन लिखा हुआ है। चलो जी, इंपोर्ट ऑफ सर्विस, अगर आप इंपोर्ट ऑफ सर्विस कर रहे हो तो कब उसे Supply माना जाएगा, कब उसे Supply नहीं माना जाएगा। एक बड़े ही सरल से चार्ट से मैं आपके साथ इसको डिस्कस करने वाला हूं। अगर इंपोर्ट ऑफ सर्विस की जाती है, ध्यान से सुनिएगा और लिखिएगा, ये चार्ट प्लीज बना लीजिएगा। अगेंस्ट कंसीडरेशन, मतलब क्या है इसका कि कंसीडरेशन इन्वॉल्व है, ठीक है जी। तो क्या लिखोगे इसके नीचे, always treated as supply whether for business और पर्सनल। समझ में आती है बात? समझ में आती है बात इतनी? कोई दिक्कत यहां तक? सर अगर इंपोर्ट ऑफ सर्विस करी आपने, पीछे ही मैंने बताया था, किसी भी काम के लिए कंसिडरेशन पे किया है मैंने, Supply मानी जाएगी, चाहे पर्सनल हो, चाहे प्रोफेशनल हो, चाहे बिजनेस हो। अगर मैंने कंसिडरेशन पे किया है तो मुझे वहां पर जीएसटी जो है वो पे करना पड़ेगा, उसे Supply ट्रीट किया जाएगा। ठीक, समझ में आती है बात? विदाउट कंसिडरेशन है सर अगर इंपोर्ट ऑफ सर्विस और वो भी विदाउट कंसिडरेशन, तो हमारी सरकार कहती है कि आपको दो चीजें चेक करनी है, करनी है। रिसीव्ड, हाँ ध्यान रखो, फ्रॉम रिलेटेड पर्सन, क्या आपने रिलेटेड पर्सन से रिसीव करी है, प्लस मतलब दूसरी कंडीशन भी साथ में चेक करनी है, एंड लिख देता हूं मैं, and in the course और <coughs> furtherance of business. समझ में आती है बात? अगर आपने विदाउट कंसीडरेशन सर्विसेज इंपोर्ट की हैं तो दो चीजें चेक कर लो, क्या आपने रिलेटेड पर्सन से ली हैं, और अगर रिलेटेड पर्सन से ली हैं तो क्या आपने इन दी कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस में ली हैं। और अगर ये दोनों बातें सेटिस्फाई हो जाती हैं, दोनों बातें, कोई एक नहीं दोनों, जैसे कि हमने सेक्शन सिक्स पढ़ा है, जब हम आर ओ आर और एन ओ आर निकालते हैं तो हम क्या देखते हैं, कंडीशन देखते हैं ना, वैसे ही यहाँ पर अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती हैं तो आप कहोगे कि ये Supply है, और अगर दोनों कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती तो Supply नहीं है। ठीक है, तो ये बात अब लिख लेते हैं। और यहां पर if both the conditions, if both the conditions are satisfied, मैं बता दो क्या बात है, then consider as supply, otherwise no supply. Otherwise का मतलब अगर कंसिडरेशन इनमें से कोई भी एक कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती है तो Supply नहीं माना जाएगा। आगे चलूं, आगे चलूं। अब सर समझ तो आ गया, लेकिन एग्जांपल ले लेते तो ज्यादा बेहतर था, है ना। तो चलो एक एग्जांपल ले लेते हैं और फिर बात करते हैं, और आज ये चैप्टर खत्म कर देंगे और इसके बाद हाँ फिर क्वेश्चंस भी देखने हैं हमें, ठीक है ना। देखो ध्यान से देखो, Jumri sorry Jumru Associates receive a legal consultancy services from its head office located in Malaysia. चलो अब जो मैं एग्जांपल पढ़ा रहा हूं, अगर फिलहाल पर्सनल यूज के इंपोर्ट कर करके करें और बाद में कुछ साल बाद उसे बिजनेस में लाएं, तब पूछा। अच्छा आप कह रहे हो कि आपने सर्विसेज इंपोर्ट, तो आप ये बताओ आपने पैसा दिया था कि नहीं दिया था? पर्सनल आपने आज लिया और कुछ अभी पर्सनल यूज करते रहे करते रहे और कुछ सालों के बाद जैसे कि कोई सॉफ्टवेयर लिया आपने और अब उसे बिजनेस में यूज करने लग गए, आपने सॉफ्टवेयर लिया पांच साल यूज करा और उसके बाद आप उसे बिजनेस में यूज करने लग गए, यही आप एग्जांपल ले सकते हो ना। जैसे मैंने सॉफ्टवेयर लिया था, चार साल तक घर पे अपने पर्सनल काम में लेता रहा और अब बिजनेस में लेकर आ गया, तो वो फिर इंपोर्ट ऑफ सर्विस बिजनेस के पर्पज से कहाँ हुई? वो तो पांच साल पहले इंपोर्ट ऑफ सर्विस थी, अभी थोड़ी हुई इंपोर्ट ऑफ सर्विस, समझ रहे हो? देखो, Jumru Associates receive a legal consultancy services from its head office located in Malaysia. The head office has rendered such services free of cost to its branch. भाई हेड ऑफिस कहां पर है? मलेशिया में, जुमरी एसोसिएट्स का, और इनकी ब्रांच कहां पर है? इंडिया के अंदर है, ठीक है ना। फ्री ऑफ कॉस्ट इन्होंने सर्विसेज अवेल करी। जो जुमरी एसोसिएट्स जिनका ऑफिस यहाँ इंडिया में है, ठीक है ना, तो वो क्यों ले रहे हैं? क्योंकि इन the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस में है। समझ में आ गई बात?
समझ में आ गई बात? अगला एग्जांपल पढ़ूं फटाफट, यस नो करते रहो यार, तभी तो मैं आगे बढ़ पाऊंगा, वरना फिर मैं अटका रहूंगा कि आपको समझ में नहीं आया। हाँ, अगला पॉइंट, सभी लोग प्लीज, सभी लोग रिक्वेस्ट है मेरी, यस नो करते रहो। चंपा का proprietor registered in Delhi has sought architect services from his son located in US. अपने सन से जो कि यूएस में लोकेटेड है, मतलब काम करते हैं, ठीक है, with respect to newly constructed house in Delhi, और इन्होंने अपना घर कंस्ट्रक्ट किया है दिल्ली के अंदर, इसके लिए अपने सन से कुछ सर्विसेज दी हैं। All the services have been received by Champak without consideration from his son, a related person. अब चंपक जी ने अपने सन से सर्विसेज ली हैं, ठीक है, और विदाउट कंसिडरेशन ली है, तो क्या यहाँ पर इसे Supply माना जाएगा? Since the same has not been received in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, ठीक है। हम्म, विदाउट कंसिडरेशन में मैंने क्या कहा, दो बातें देखो, रिलेटेड पर्सन और इन the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। रिलेटेड तो है सन, लेकिन क्या बिजनेस के लिए ली? नहीं सर, घर बना रहा है अपना, तो घर बना रहा है तो बिजनेस थोड़ी कर रहा है भाई। क्लियर होगी बात? एक क्वेश्चन है इसके ऊपर, श्रीनीति वाला मेरे ख्याल से आपके स्टडी मैट में, और सॉरी प्रेफर प्रैक्टिस बुक के अंदर, और एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, तो वो क्वेश्चन देखना जरूर, ठीक है। हाँ, यहाँ पर सिर्फ एक ही कंडीशन फुलफिल हुई, दोनों कंडीशन देखनी है हमें, रिलेटेड पर्सन भी होना चाहिए और दूसरी बात इन the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस भी होना चाहिए। यहाँ तक किसी को कोई डाउट, कोई परेशानी, कोई? अच्छा, अब गवर्नमेंट ने ना कुछ दो क्लैरिफिकेशन दिए हैं, उन क्लैरिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। क्लैरिफिकेशन ये दिए, अगर फ्री सैंपल बांटे जाते हैं, अगर फ्री सैंपल बांटे जाते हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, तो क्या उसे आप विदाउट कंसिडरेशन है, ठीक, Supply मानोगे? तो अगर फ्री सैंपल बांटे जाते हैं विदाउट कंसिडरेशन है क्योंकि, तो आप इसे Supply नहीं मानते। लेकिन अगर, हाँ ध्यान से सुनो मेरी पूरी बात, लेकिन अगर शेड्यूल वन वाली कैटेगरी में ये आ जाते हैं तो फिर आप इसे Supply मानोगे। सर शेड्यूल वन वाली कैटेगरी में आ जाते हैं, ये समझ में नहीं आई बात, ये समझ में नहीं आई बात कि शेड्यूल वन में आ जाते हैं क्यों? भाई मिस्टर ए हैं, मिस्टर ए हैं, ठीक, इन्होंने साबुन बनाने की फैक्ट्री शुरू करी, ठीक जी, साबुन बनाए, दस हजार साबुन बना दिए, टेन थाउजेंड यूनिट्स बनाए, ठीक, जिसमें से दो हजार मार्केट में बिके। इतना वाहियात साबुन था कि आठ हजार लोगों ने नहीं खरीदे, नहीं खरीदे। अब ये क्या करेंगे, क्या करेंगे इन आठ हजार को? या तो डंप कर दे या बांट दे फ्री में, है ना, और बिजनेस अपना बंद कर रहे हैं। अब ये बिजनेस अपना बंद कर रहे हैं, तो बिजनेस की जितनी भी एसेट्स है वो सारी डिस्पोज ऑफ कर देते हैं। तो शेड्यूल वन में आ गया, बिना पैसे लिए आप अपनी इन्वेंट्री खत्म कर रहे हो, business asset without consideration permanently dispose of कर रहे हो, गवर्नमेंट ने कहा इसे Supply ऑफ गुड्स मानेंगे, ठीक है। तो अगर शेड्यूल वन वाली किसी बात में आ जाता है तब तो आप उसे मानोगे Supply, अदरवाइज नहीं मानोगे, ठीक है।
सिंपल सी कहानी ये है। फ्री सैंपल्स अगर दिए जाते हैं Supply नहीं माना जाएगा, लेकिन अगर शेड्यूल वन में किसी कैटेगरी में आ जाते हैं तो Supply मान लिया जाएगा, ठीक है। इसी के साथ एक और इसमें आता है buy one get one offer. आप गए, आपने पांच किलो सर्फ खरीदा और एक बाल्टी फ्री मिल गई, ऐसा होता है कि नहीं होता? होता है कि नहीं होता? Along with newspaper we receive small tube of Fair and Lovely cream. हाँ देखो वो फ्री सैंपल, हाँ ये अच्छा सवाल है। इन्होंने कहा कि इनके घर में न्यूज़पेपर आता है देखो, और उसके साथ फेयर एंड लवली की छोटी ट्यूब भी आ रही है निकल के। पता नहीं, मैंने बहुत टाइम से न्यूज़पेपर पढ़ा नहीं, क्योंकि न्यूज़पेपर में कुछ होता नहीं है काम का, कूड़ा भरा रहता है आजकल, है ना। तो कह रहे हैं कि उन्हें साथ में फेयर एंड लवली मिली। अब आप मुझे बताओ कि यहाँ पर ये जो कंपनी फ्री सैंपल्स बांट रही है, कंपनी फ्री सैंपल्स बांट रही है, हाँ जी बताइए इसे क्या ट्रीट किया जाना चाहिए? मैं आपके साथ जरा वापस चलता हूं, जरा वापस चलता हूं। हाँ ये तो एजेंट प्रिंसिपल हो गया। यहां पर आओ, शेड्यूल वन यहां से शुरू हुआ था हमारा। क्या ये जो फ्री सैंपल बांटे जा रहे हैं, जरा ध्यान से समझिएगा, एक अच्छा सवाल उठा है, अच्छा केस स्टडी बनी हमारे सामने ये, कि जो जो फ्री सैंपल बांटे जा रहे हैं ये परमानेंट ट्रांसफर है disposal of a business asset का? नहीं, ये वाली कैटेगरी नहीं है। Supply of goods और सर्विसेज बोथ बिटवीन रिलेटेड पर्सन और डिस्टिंक्ट पर्सन है क्या ये? नहीं, ये नहीं है। Supply of goods by principal और एजेंट वाली कहानी है? नहीं है। और इंपोर्ट ऑफ सर्विस तो वैसे भी नहीं है, है ना, इंपोर्ट ऑफ सर्विस तो वैसे भी नहीं है। ठीक जी, आ जाओ बाय वन गेट वन, इसमें क्या होता है सर? इसमें क्या होता है भाई? It may appear at first glance that in case offer like buy one get one free, one item is being supplied free of cost. जब आप बाय वन गेट वन खरीदते हो तो आपको ऐसा क्या लगता है, आपने तो ये सामान खरीदा था, आपने फाइव के जी वॉशिंग पाउडर खरीदा था, आपको एक बकेट फ्री में मिल गई, तो आपने तो सिर्फ इसके लिए कंसिडरेशन पे करा, इसके लिए प्राइस पे करा, ये तो फ्री है, ऐसा ही लगता है हमें और ऐसा ही दिखाया जाता है। लेकिन लॉ मेकर्स क्या कह रहे हैं? लॉ मेकर कह रहे हैं नहीं, ऐसा नहीं है, यहां पर इन दोनों के लिए एक सिंगल कंसिडरेशन चार्ज किया जा रहा है, और कंपनी ये बात जानती है कि पांच किलो का जो हमारा ये पैकेट बिकेगा फाइव के जी का, इसमें हम इस बकेट की कॉस्ट इंक्लूड करके निकाल लेंगे।
तो यही बात लॉ मेकर्स ने कही है। देखिए यहाँ पर, in fact it is not an individual supply of free goods, individual supply नहीं है, but a case of two or more individual supplies is where a single price is being charged for the entire supply. ये क्या Supply मानी जाएगी कि एक पूरी ये एक कंसोलिडेटेड Supply है जिसके लिए एक सिंगल प्राइस चार्ज किया जा रहा है। It can be best treated as supplying of two goods for a price of one. हम इसे क्या मानेंगे कि आपने दो गुड्स दी हैं और इनके लिए सिंगल प्राइस चार्ज किया है। ठीक, तो बाय वन गेट वन में जो सामान फ्री में मिल रहा है उसे भी Supply की श्रेणी में रखा गया है। समझ में आती है बात की नहीं आती? अब सर इस पर टैक्सेबिलिटी कैसे अराइज होगी, तो इसके लिए गवर्नमेंट ने बताया कि आप ये चेक करो कि जो Supply है ये क्या कॉम्पोजिट Supply है क्या ये मिक्स Supply है, और कॉम्पोजिट Supply और मिक्स Supply में टैक्स कैसे लगता है ये आने वाले पांच मिनट में आपको पता लगने वाला है। उसके लिए मुझे आपको बताना पड़ेगा कि कॉम्पोजिट और मिक्स Supply क्या होती है। तो पहले ये बताओ, क्या ये समझ में आ गया आपको क्लैरिफिकेशन? चलो, इंपोर्ट ऑफ सर्विस और ये फ्री गुड्स सैंपल ये सब समझ में आ चुके हैं, ठीक है। हाँ, अब हमारा यहां तक जो आप लोगों ने मेरे साथ पढ़ा, देखो शेड्यूल वन पूरा हो जाता है। शेड्यूल वन में वो ट्रांजेक्शन थी जिन्हें हम Supply ऑफ Supply ट्रीट करेंगे, भले ही वो बिना कंसिडरेशन के की गई हो। समझ आती है बात? शेड्यूल वन समझ में आ गया? आप अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा इसको तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब हम चलते हैं शेड्यूल टू की तरफ। शेड्यूल टू में हमने क्या देखा था? शेड्यूल टू में हमने देखा था कि गवर्नमेंट कह रही थी कि किन ट्रांजेक्शन्स को, किन एक्टिविटीज को हम Supply ऑफ गुड्स मानेंगे, किन को Supply ऑफ सर्विस, ये हम बताएंगे। और जो हम यहाँ बता रहे हैं वो Supply के अंदर आएंगी, और Supply के अंदर आएंगी तो फिर जीएसटी भी लगेगा, ठीक है। तो वन बाय वन हम सभी को समझते हैं, बहुत आसान सा है। पहली चीज, पहली चीज देखिए ट्रांसफर, ऊपर जो मैंने आपको बात बताई वही लिखी है यहाँ पर कि शेड्यूल टू के अंदर वो ट्रांजेक्शन बताई गई है, ठीक है। देखो, any transfer of title in goods, अगर आप गुड्स का टाइटल ट्रांसफर कर देते हो, और any transfer of title in goods under an agreement which stipulates that property shall pass at a future date. Hire purchase के केस में क्या होता है सर, आप ये एग्रीमेंट कर लेते हो कि अगर आप ये इंस्टॉलमेंट्स पे कर दोगे तो लास्ट इंस्टॉलमेंट के पे करते ही ये गुड आपका हो जाएगा, टाइटल इसका आपके नाम पर ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो आप वहां पर एग्रीमेंट करते हो कि हम ये फ्यूचर में ट्रांसफर कर देंगे, या फिर आप अभी ट्रांसफर कर देते हो, जैसे कि आपने गए पैसे दिए सामान खरीदा। तो इसे क्या ट्रीट किया जा रहा है, जब आप किसी गुड का टाइटल दे रहे हो तो आप इसे क्या कहोगे, क्या ये Supply ऑफ गुड है या Supply ऑफ सर्विस है? कुछ नहीं है सर, Supply ऑफ गुड है केस है, यही बात बताई है गवर्नमेंट ने।
कि अगर ट्रांसफर किया जाता है टाइटल किसी गुड्स का, या आप एग्रीमेंट कर लेते हो कि इन फ्यूचर आप गुड का टाइटल ट्रांसफर करोगे, तो गवर्नमेंट कह रही है कि हम इसे सप्लाई ऑफ गुड्स कहेंगे, सप्लाई ऑफ सर्विस नहीं मानेंगे, ठीक है ना। आप ये नहीं कहोगे कि सर फ्यूचर में सप्लाई किया, जो गुड्स है वो आपके नाम पर आएंगे, जब सारी इंस्टॉलमेंट पे कर दोगे तो हम इसे सप्लाई ऑफ सर्विस मानेंगे, नहीं, सप्लाई ऑफ गुड। समझ में आती है बात इतनी? हायर परचेज के केस में ऐसा होता है, होता है कि नहीं होता? ये समझ में आ गया आपको? अगर आपने गुड्स का टाइटल ट्रांसफर किया या इन फ्यूचर ट्रांसफर करने के लिए आपने एग्रीमेंट कर लिया है, ठीक है ना, कि सारी पेमेंट करते ही आपको दी जाएंगी, तो उसे हम सप्लाई ऑफ गुड्स मानेंगे, ठीक है। Any transfer of right in goods, अब आप देखो गुड्स का राइट ट्रांसफर कर रहे हो, ध्यान से समझना, any transfer of right in goods, undivided share in goods without the transfer of title. आपने गुड्स का टाइटल नहीं ट्रांसफर किया, गुड्स की ओनरशिप आपके पास है, आपने राइट दे दिया है बस कि ठीक है राइट टू यूज है आपके पास। अब जैसे कि लीज में होता है, टेनेंसी में होता है, ईजमेंट में होता है। ईजमेंट भी देखो इमूवेबल प्रॉपर्टी को जो आप देते हो रेंट पे उसको कहते हैं। लाइसेंस टू ऑक्यूपाई लैंड, इसको क्या बोलोगे? इसको सप्लाई ऑफ सर्विस कहा जाएगा, ठीक है। वेरी सिंपल, इसमें कुछ टेक्निकल तो है ही नहीं, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट आपका है point land and building. Any lease, tenancy, easement, license to occupy land or any lease or letting out of building including commercial, industrial or residential complex for business or commerce, wholly or partly will be supply service, ठीक है ना। आप लीज पे दे रहे हो, टेनेंसी पे दे रहे हो, ईजमेंट दे रहे हो, तो वो सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा, ठीक है। ट्रीटमेंट और प्रोसेस, इसका क्या मतलब है? एक एग्जांपल लेता हूं, मिस्टर ए, नीचे देखो एग्जांपल दिया है, इसी को रीड कर लेते हैं। AB houses dyes the clothes given by Shivani Textile Limited on a job work basis. भाई जॉब वर्क के लिए एबी हाउस ने कपड़ों पे रंग करने के लिए शिवानी टेक्सटाइल को दे दिया, शिवानी टेक्सटाइल उन पे काम करेंगे और वापस भेज देंगे। तो यहाँ पर ये जो ट्रीटमेंट किया गया, ये प्रोसेस किया गया, इसको हम क्या बोलेंगे? इसको हम सप्लाई ऑफ सर्विस कहेंगे। समझ में आती है बात? क्लियर है यहां तक? यहां तक क्लियर है? Next point, transfer of business asset. अगर आप बिजनेस की असेट ट्रांसफर करते हो, देखो goods forming part of business asset transfer or dispose of under directions of a person carrying on the business so far no longer form part of the asset is supply of goods. आप बिजनेस की असेट्स को डिस्पोज ऑफ कर रहे हो, ट्रांसफर कर रहे हो, किसके डायरेक्शन में? जिसका व्यक्ति का बिजनेस है। तो गवर्नमेंट ने कहा इसे सप्लाई ऑफ गुड्स माना जाएगा, क्योंकि आप इसे क्या कहोगे? हम कहेंगे कि आपने गुड्स ये सप्लाई कर दी है, सेल कर दी है, ठीक है।
सिंपल, कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत? बहुत सिंपल है, देखो इसमें कुछ भी नहीं है, बस रीड करते रहना है आपको और ये समझ में आता रहेगा। आपकी गुड्स थी, बिजनेस असेट का पार्ट थी, अब आप उन्हें हटा रहे हो, डिस्पोज ऑफ कर रहे हो, तो गवर्नमेंट ने कहा कि हम उसे सप्लाई ऑफ गुड्स मानेंगे। ठीक है जी। गुड्स आपके पास बिजनेस में थी, ठीक है ना, देखो goods held used business are put to private use और made available to any person for use of any purpose other than business by or under directions of a person carrying on the business will be supply of service. अब यहां पर देखो आपने क्या करा, आपने यहां पर गुड्स दिए हैं लेकिन यूज करने के लिए दिए हैं। <clears throat> ठीक है, जैसे कि एग्जांपल दिया गया है कि एक पर्सन है अरुण, एक सोल प्रोपराइटर है, इनके पास अपना लैपटॉप था, इन्होंने लैपटॉप ऑफिस में यूज करते थे, अपने ये लैपटॉप अपने बेटे को दे दिया कि आप इसको जो है अपनी स्कूल की प्रेजेंटेशन वगैरह बना लो। ठीक, तो गवर्नमेंट ने कहा हम इसको सप्लाई ऑफ सर्विस ट्रीट करेंगे। चलो आ जाओ, goods forming part of asset, देखो part of asset of any business carried on by person who ceases to be a taxable person. क्या हाँ कर लेंगे, क्या कह रहे हैं कि भाई मिस्टर ए हैं, ध्यान से समझिएगा, मिस्टर ए हैं, मिस्टर ए हैं, देखिए मिस्टर ए हैं, ये बिजनेस कैरी कर रहे थे और अब ये टैक्सेबल पर्सन नहीं रहेंगे, मतलब जीएसटी में अपना रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर रहे हैं, सरेंडर करवा रहे हैं, या हो सकता है कि अपना बिजनेस बंद कर रहे हैं। ठीक है, तो आप बिजनेस बंद कर रहे हो और बिजनेस की असेट्स को आप ट्रांसफर कर रहे हो। तो गवर्नमेंट ने कहा अगर कि ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि कोई पर्सन जो कि टैक्सेबल पर्सन था और अब वो टैक्सेबल पर्सन नहीं रहने वाला और अपने बिजनेस की असेट्स को वो डिस्पोज ऑफ कर रहा है, सेल कर रहा है, तो हम इसे सप्लाई ऑफ गुड्स ट्रीट करेंगे। ठीक है, अब आप इसको पढ़ के देखिए, goods forming part of asset any business carried on by a person who ceases to be a taxable person. अब वो पर्सन टैक्सेबल पर्सन नहीं रहने वाला, तो इसे आप क्या मानोगे, shall be shall be deemed to be supplied by him in the course or furtherance of business immediately before he ceases to a taxable person. तो आप इसे सप्लाई ऑफ गुड्स मानोगे। जैसे कि अमित एक ट्रेडर है, वाइंड अप कर रहे हैं अपना बिजनेस, तो जितने भी गुड्स उनके स्टॉक में पड़े थे वो सारे के सारे अब सप्लाई कर दे रहे हैं। जो उनके पास रॉ मटेरियल था, डब्ल्यूआईपी था, फिनिश गुड्स था, सब बेच दे रहे हैं। तो गवर्नमेंट ने क्या कहा कि इसे हम सप्लाई ऑफ गुड्स ट्रीट करेंगे। क्या ट्रीट करेंगे? आगे चलें इस पॉइंट की, लेकिन एक छोटी सी एक्सेप्शन है। सपोज आप अपना पूरा का पूरा business as a going concern दे, मतलब आप बिजनेस बंद नहीं कर रहे हो, तो देखो आईटीसी अवेल ना करने का मतलब क्या होता है, जरा ध्यान से समझना। इस पॉइंट के पीछे चलो मैं आपको लेके चलता हूं। मिस्टर ए, इन्होंने मैकबुक परचेस करी, दो लाख रुपए की, ठीक। इस पे टैक्स सपोज इन्होंने पे करा था चौबीस हजार रुपए का, ठीक। इन्होंने खरीदी कितने की, दो लाख, मतलब इनकी जेब से कितना पैसा गया, दो लाख चालीस हजार, सॉरी चौबीस हजार, ठीक। अब अगर इन्होंने इसे बिजनेस में यूज किया होगा, अगर इन्होंने इसे बिजनेस में यूज किया होगा तो इस चौबीस हजार पे क्या किया होगा इन्होंने, आईटीसी क्लेम किया होगा, आईटीसी क्लेम किया होगा, तो इनको कीमत कितनी पड़ी होगी इसकी, दो लाख रुपए की, ठीक, दो लाख रुपए की पड़ी होगी। तो गवर्नमेंट को तो यहां पर इस पर टैक्स नहीं मिला क्योंकि उन्होंने आईटीसी क्लेम कर लिया था। और अब आप इसे परमानेंटली डिस्पोज ऑफ कर रहे हो, तो गवर्नमेंट कह रही है कि अगर आपने परमानेंटली डिस्पोज ऑफ किया ऐसी एसेट जिसपे आईटीसी क्लेम किया था तो हम मान लेंगे, ठीक। क्योंकि अगर मैंने आईटीसी नहीं लिया, अगर मैंने आईटीसी नहीं लिया इसका मतलब मैंने पर्सनल यूज के लिए ली होगी, और पर्सनल यूज के लिए ली होगी तो, तो मेरी पर्सनल एसेट हो गई, ठीक है ना। अब पर्सनल एसेट पे थोड़ी जीएसटी लगाती रहेगी सरकार। आपने भाई कोई सामान खरीदा अपने पर्सनल यूज के लिए और अब आप उसे बेच के नया खरीदना चाहते हो तो उस पर जीएसटी क्यों लेगी गवर्नमेंट, ठीक है ना। समझ में आ गई बात? आगे चले, आगे चले। तो एक्सेप्शन क्या है, अगर आप गोइंग कंसर्न में अपना पूरा का पूरा बिजनेस ट्रांसफर कर देते हो तो फिर गवर्नमेंट ने कहा कि वहां पर नहीं लगेगा। देखो, business is transferred as a going concern to another person और business is carried on by personal representative who is deemed to be a taxable person. आपने पूरा का पूरा बिजनेस ही ट्रांसफर कर दिया और वो व्यक्ति उस बिजनेस को चलाने वाला है। एज अ गोइंग कंसर्न का क्या मतलब है कि बिजनेस बंद नहीं हुआ, बस यहां पर ओनरशिप बदल गई। अगर बिजनेस बंद हो जा रहा है तो फिर Supply मान लोगे, बिजनेस कंटिन्यू रहने वाला है Supply नहीं मानोगे। ऊपर दी गई बात की ये एक्सेप्शन है। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात? रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी, अगर आप रेंट पे दे रहे हो इमूवेबल प्रॉपर्टी तो गवर्नमेंट ने कहा कि हम इसे Supply ऑफ सर्विस ट्रीट करेंगे। जैसे कि renting of commercial complex, renting of precincts of a religious place, मतलब रिलीजियस प्लेस के आसपास का जो एरिया होता है, है ना, जैसे कि दुकानें हुई, धर्मशाला हुई, कोई कम्युनिटी हॉल है, कोई उनके पास पार्क है रिलीजियस प्लेस पे, तो वो अगर किराए पे दिया जा रहा है तो गवर्नमेंट कह रही है कि उसे Supply ऑफ सर्विस माना जाएगा और उस पर जीएसटी लगेगा। Renting of property to an educational institution, educational institution को आपने रेंट पे दिया प्रॉपर्टी, ठीक है ना, तो उसे Supply ऑफ सर्विस माना जाएगा। Permitting use of immovable property for placing vending dispensing machines, भाई आपने मेट्रोज में देखा होगा, मेट्रो स्टेशन पे वेंडिंग मशीन्स लगी होती है इस तरीके की, है ना, यहाँ से पैसे डालो और यहाँ पर कोड लिखे होते हैं, जौन सा आइटम आपको चाहिए, जो भी आइटम उसके ऊपर का लिखा हुआ कोड प्रेस करो, आपके पास वो आइटम आ जाता है, है ना। तो वहां पर फिर वो कह रहे हैं कि ये जो प्लेस दिया जा रहा है ये जीएसटी में आएगा, Supply ऑफ सर्विस मानेंगे। सेक्शन पंद्रह है आपका।
वैल्यू ऑफ Supply के अंदर आता है, जिसमें बात बताई गई है कि अगर आप इस तरीके से कर रहे हो जिसमें कंसिडरेशन जो है वो नॉन मॉनेटरी फॉर्म में है, तो किस तरीके से वैल्यूएशन होती है वो सेक्शन 15 में बताई गई है। ठीक है, नॉन मॉनेटरी कंसिडरेशन की वैल्यूएशन किस तरीके से होती है सेक्शन 15 बताता है। CA Inter का पार्ट नहीं है, सीए फाइनल में सीखोगे वो। ठीक है, क्लियर है सीए फाइनल। आगे चलें, आगे चलें शेड्यूल 2 के अंदर, शेड्यूल 2 के अंदर चलें जी, शेड्यूल 2 के अंदर नेक्स्ट पॉइंट, अगर कंस्ट्रक्शन की जा रही है कॉम्प्लेक्स की, देखो कंस्ट्रक्शन सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही हैं, तो गवर्नमेंट ने कहा उसे सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा। अगर कंस्ट्रक्ट करते हो कॉम्प्लेक्स बिल्डिंग, कोई सिविल स्ट्रक्चर, ठीक है नहीं, तो और आपको जो कंसिडरेशन मिल रहा है, आपको जो कंसिडरेशन मिल रहा है, जैसे कि आपने बिल्डिंग बनाई, फ्लैट्स बनाकर आप बेचने वाले हो, और बिल्डिंग कंप्लीट होने से पहले, सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन मिलने से पहले आपको कंसिडरेशन अगर रिसीव हो रहा है तो उसे सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा। लेकिन अगर कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिलने के बाद आपको कंसिडरेशन मिलता है तो उसे Supply ट्रीट नहीं किया जाएगा। क्यों? क्योंकि वो sale purchase of immovable property होगा, जो कि रेवेन्यू होता है स्टेट गवर्नमेंट का, और उस पे हम स्टैंप ड्यूटी चार्ज करेंगे। जीएसटी में टैक्सेबिलिटी अराइज नहीं करेंगे। जीएसटी में टैक्सेबिलिटी अराइज हो रही है वर्क कॉन्ट्रैक्ट पर, कंस्ट्रक्शन सर्विसेज पर। तो कंस्ट्रक्शन सर्विसेज के केस में क्या बात बताई गई है जो आपके सामने मैंने रखी, एक एग्जांपल देता हूं। देखो, Rahi builder has constructed individual residential unit for an agreed consideration of rupees 1.2 crore per unit. भाई एक करोड़ बीस लाख रुपए की एक यूनिट ये बेचने वाले हैं, 90 लाख रुपए इन्हें एक, देखो 90 lakh per unit was received before issuance of completion certificate by the competent authority, जो कि म्युनिसिपैलिटी होती है, और बैलेंस बाद में मिलेगा। तो यहाँ पर राही बिल्डर्स जो सर्विसेज दे रहे हैं, देखिए ये कंस्ट्रक्शन की सर्विसेज मानी जाएंगी और इस पे जीएसटी लगेगा। लेकिन अगर ये जो सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन मिलने के बाद इन रेजिडेंशियल यूनिट को बेचते हैं तो इस पे जीएसटी नहीं लगेगा। समझ में आ गई बात? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको मार्क करो, मार्क करो, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मार्क करिए। चलो, अगर आप ट्रांसफर करते हो राइट टू यूज, देखो temporary transfer of permitting to use और enjoyment of any intellectual property, आपने कॉपीराइट दे दिया, आपने कोई फॉर्मूला पेटेंट यूज करने के लिए दे दिया, तो आप बताओ उसे सप्लाई ऑफ गुड्स मानोगे या सप्लाई ऑफ सर्विस मानोगे? आप बताइए उसे क्या मानोगे? सप्लाई ऑफ सर्विस मानेंगे। हाँ जी, सप्लाई ऑफ सर्विस, ठीक है। इसी तरीके से development, design, programming, customization, adaptation, upgradation, enhancement, implementation of IT software, तो ये क्या माना जाएगा सब? आप अपग्रेड कर रहे हो किसी के सॉफ्टवेयर को, उसमें कुछ अपडेशन कर रहे हो, कस्टमाइजेशन कर रहे हो वेबसाइट के ऊपर, ठीक है ना, तो आईटी सपोर्ट दे रहे हो सॉफ्टवेयर का, तो ये सब क्या है? सप्लाई ऑफ सर्विस के श्रेणी में आता है, है ना, वेरी सिंपल। अच्छा, ये वाला पॉइंट एक बहुत इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, क्योंकि इसके अंदर गवर्नमेंट ने आपको देखिए क्लैरिफिकेशंस दी हैं, ठीक है, क्लैरिफिकेशंस दी हैं। ये पॉइंट मैं आपको एंड में कराऊंगा, अभी इसको हम नहीं करेंगे, ठीक है। इसके ऊपर रिसेंट अमेंडमेंट आई है आपके मई तेईस एग्जाम के लिए, तो ये पॉइंट हम बाद में करेंगे, ठीक है। इसको मार्क कर लीजिएगा, करेंगे जरूर, लेकिन क्योंकि मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि इसमें ना तीन बातें हैं, नंबर वन, नंबर टू और नंबर थ्री, ये तीन बातें बताई हैं गवर्नमेंट ने, और इन तीन बातों को ना इतने अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि हो सकता है कि इस बार मई तेईस में और नवंबर तेईस में एग्जाम में क्वेश्चन पूछे ही पूछे। तो ये क्या बातें बताई हैं, ये हो सकता है कि मैं आपको आज नहीं कल की क्लास में बताऊं, आज मैं शेड्यूल टू पूरा कराऊंगा और इस पॉइंट को छोड़ूंगा, क्योंकि इसके अंदर मैं चाहता हूं कि आप फ्रेश माइंड से पढ़ो, बहुत डिटेल में गवर्नमेंट ने इसके अंदर क्लैरिफिकेशन दी है, ठीक है। तो इसको मार्क करिएगा कि ये हम अभी करेंगे, ठीक है, बहुत मजा आएगा आपको ये पढ़ने में। नेक्स्ट है transfer of right to use any goods for any purpose will be supply of service. आपने ट्रांसफर कर दिया right to use, supply of service ही माना जाएगा, सीधी सीधी बात है। Supply ऑफ गुड तो आप उसे मानोगे नहीं, ठीक है जी, क्लियर है। इसके बाद मैंने देखो ऑलरेडी आपको बता दिया कि वर्क कॉन्ट्रैक्ट की जो सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं उसे हम Supply ऑफ सर्विस मानते हैं। और वर्क कॉन्ट्रैक्ट का क्या मतलब है, कॉन्ट्रैक्ट देखिए बिल्डिंग बनाने का, कंस्ट्रक्शन का, फैब्रिकेशन का, कंप्लीशन का, इरेक्शन का, इंस्टॉलेशन का, फिटिंग आउट का, improvement, modification, repair, maintenance, renovation, alteration, commissioning of any immovable property wherein transfer of property in goods is involve in the execution of such contract. मतलब ये कॉन्ट्रैक्ट पूरा होने के बाद जो प्रॉपर्टी है वो ट्रांसफर कर दी जाएगी। तो जो व्यक्ति ये सारे काम कर रहा है वो क्या कर रहा है, वो Supply ऑफ सर्विस प्रोवाइड कर रहा है। ये बात बताई गई है। समझ में आ गई कि नहीं आ गई? <clears throat> बताइए, क्लियर है यहां तक? अगली चीज, supply by way of और as a part of service in any man other manner whatsoever of goods being food or any other article for human consumption or any drink will be supply of service. Restaurant services, restaurant में आप खाना खाने जाते हैं तो वो आपको वहां पर खाना सर्व करते हैं, फूड के साथ साथ ड्रिंक सर्व करते हैं, है ना। तो गवर्नमेंट कह रही है कि वहां पर वो Supply ऑफ गुड नहीं कर रहे हैं, वो Supply ऑफ सर्विस कर रहे हैं, ठीक है। तो जो भी देखिए आपको सर्व किया जा रहा है उसे कह रहे हैं कि वो Supply ऑफ सर्विस माना जाएगा। लेकिन यहां पर देखो ड्रिंक भी लिखा हुआ है, इसमें other than alcoholic liquor for human consumption है, क्योंकि इसके ऊपर अभी भी वैट लगता है, मैंने आपको कहा था जीएसटी नहीं लगता। तो alcoholic liquor for human consumption अगर Supply की जाती है तो उस पर जो है वो वैट लग जाता है, जीएसटी नहीं लगता, ठीक है। हाँ, फूड्स गुड, आप कभी भी जाना देखो रेस्टोरेंट में खाना खाने, तो वो आपसे ना जब पहले भी वो सर्विस चार्ज चार्ज करते हैं आपसे। कभी आपने देखा कि वो खाने के ऊपर नहीं, वो सर्विस जो प्रोवाइड कर रहे हैं रेस्टोरेंट वाले कभी भी आपको Supply ऑफ गुड्स नहीं देते, वो आपको Supply ऑफ सर्विस करते हैं। किस चीज की सर्विस? आप आइए बैठिए, वो आपको खाना सर्व करेंगे, एक व्यक्ति खाना देगा, ये सर्विस है, है ना। हाँ जी, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ये सप्लाई ऑफ गुड्स नहीं है, सप्लाई ऑफ सर्विस है। गवर्नमेंट ने क्लैरिफाई किया शेड्यूल 2 की मदद से। हम क्या पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं शेड्यूल 2। चलिए फिर <clears throat> वाइंड अप करते हैं आज की class. Thank you so much. Okay guys, thank you.